Hello dear students, welcome to Apni Kaksha. और आज से बेटा हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने 11th एनसीईआरटी की लास्ट लास्ट यूनिट का, जो है ह्यूमन की फिजियोलॉजी। यस, हम इसे एनिमल या ह्यूमन फिजियोलॉजी बोल दें बिकॉज एनिमल्स में जिस एनिमल की स्टडी हम इस यूनिट में कर रहे होंगे वो हम खुद हैं, मतलब ह्यूमन। एंड आई गेस कि आप लोग भी अपने आप को ह्यूमन मानते होगे, मानते हो ना यार? तो ह्यूमन की फिजियोलॉजी पढ़ने जा रहे हैं एंड ये पार्ट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है बिकॉज यहाँ पे हम खुद के बारे में पढ़ते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर कैसे हो रहा है डाइजेशन, कैसे हम सांस ले रहे हैं तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज कैसे हो रहा है, कैसे हमारी बॉडी के अंदर ये गैसेस ट्रांसपोर्ट हो रही हैं और बॉडी के वेस्ट हमारा ब्लड कलेक्ट करके ले आके किडनी के पास फिल्टर करके हमारे बॉडी से वेस्ट पार्ट निकाल रहा है, रिमूव कर रहा है। ये सारी कहानियां, कैसे हम अपनी सारी एक्टिविटीज को कंट्रोल करते हैं, क्या काम है मस्कुलर सिस्टम का, स्केलेटल सिस्टम का, और कैसे होता है टोटल सभी फंक्शंस का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ये हमें इस यूनिट में पढ़ना है। अगर आपको समझ में आया तो मैंने इस ह्यूमन फिजियोलॉजी के जितने भी चैप्टर्स थे सबके बारे में सबका नाम ले लिया है एक तरीके से। बिफोर इस यूनिट बेटा, ये पांचवी यूनिट पढ़ने के पहले हम लोग ऑलरेडी चार यूनिट बहुत अच्छे से कर चुके हैं, जहाँ पे हमने डील किया यूनिट नंबर वन में डाइवर्सिटी इन, यूनिट नंबर टू में हमने बात की मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी की, जहां यूनिट नंबर टू थी structural organisation of plants and animals. Unit number three थी हमारी जहां पे हम सेल्स के बारे में बात कर रहे थे, सेल के डिवीजन के बारे में बात कर रहे थे और बायोमोलिक्यूल के बारे में बात कर रहे थे, cellular structures and function. And unit number चार थी जहां पे हमने photosynthesis, respiration, plant growth regulator, mineral nutrition जैसे बढ़िया से चैप्टर पढ़े, दैट वाज प्लांट फिजियोलॉजी। तो ये चार यूनिट हम कर चुके हैं और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं पांचवा यूनिट पढ़ने के लिए, राइट बच्चों? तो आपको मैंने पहले ये चार यूनिट करा दिए हैं, तो आप लोग वहां से भी जो लोग बीच में इन बिटवीन आ रहे हैं, जहां पे जिस चैप्टर में डाउट हो, एनसीईआरटी समझ नहीं आ रही हो, वो उन चार यूनिट्स के भी चैप्टर्स को जरूर देखें, आपको डेफिनेटली वो बहुत हेल्पफुल होने वाले। फिलहाल हम लोग बात करते हैं अपने इस पांचवें यूनिट की। क्लियर बच्चे? तो इस यूनिट में हमें टोटल सात चैप्टर्स डील करने हैं और इन सात चैप्टर्स के अलावा अगर मैं बात करूं आपके दो चैप्टर्स जो ट्वेल्थ एनसीईआरटी में गिवन है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन और reproductive health. Human reproduction is also a part of ह्यूमन फिजियोलॉजी, यस और नो? ह्यूमन के लाइफ प्रोसेस में रिप्रोडक्शन भी आता है। और यहाँ पे हम जब लाइफ प्रोसेस डील कर रहे हैं तो लाइफ प्रोसेस वर्ड से आपको याद आया होगा, आपने टेंथ क्लास में भी लाइफ प्रोसेसेस चैप्टर डील किया है, पढ़ा है, और लाइफ प्रोसेस का बेसिक इंफॉर्मेशन आप टेंथ से लेके तब जाके इलेवेंथ में आए हो। यहाँ इलेवेंथ क्लास में जो फिजियोलॉजी हम लोग इस लास्ट यूनिट में डील कर रहे हैं, ये उसी का एलाबोरेटेड फॉर्म है, उसी का थोड़ा सा ब्रॉड स्केल पे नॉलेज आपको देना है। क्लियर है बच्चे? NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट होती है और बच्चों को दो चीजें होती हैं, बच्चों को ये यूनिट पढ़ने में इंटरेस्ट बहुत ज्यादा होता है। रीजन क्या है? क्योंकि सर हम पढ़ रहे हैं NEET के लिए, हमें डॉक्टर बनना है, वी आर future doctors, और हमें बाद में इन चीजों का यूटिलाइजेशन करना है। पहली बात। दूसरी बात कि ये कुछ बच्चे इस यूनिट से डरते बहुत हैं बिकॉज एग्जाम में वेटेज बहुत है। वेटेज की बात करें, अगर इस पूरे यूनिट की बात करूं मैं, सेवन चैप्टर्स यहां एलेवेंथ में और दो चैप्टर अगर मैं रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ को इंक्लूड कर दूं तो आप देखेंगे कि इस पूरे यूनिट से, जहां पे नाइन चैप्टर्स की यूनिट में बोल रहा हूं ह्यूमन फिजियोलॉजी के लिए एक तरीके से, इन पूरे यूनिट से आपको लॉट्स ऑफ क्वेश्चन NEET में पूछे जाते हैं। एवरेज एवरेज ले लूं बेटा तो ये नौ चैप्टर से आपको 20 से 22 सवाल मिलने वाले हैं। तो यहां से इस वजह से इसका वेटेज बहुत बढ़ जाता है, है ना। अगर आपको मैं बेसिकली सीधी सीधी सी बात बताऊं, आप प्लांट फिजियो ले लो, आप एनिमल फिजियो ले लो, पूरी plant physio, animal physio, reproduction, तो आपके ये तीन यूनिट्स जो है ना, टोटल दस यूनिट है, इन तीन यूनिट से लगभग लगभग थर्टी फाइव क्वेश्चंस आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं, चौथी, पांचवी और छठवीं यूनिट आपकी। और ये जो तीन यूनिट्स हैं ये कम से कम आपको तीस सवाल देख के जाते हैं। तो वेटेज वाइज बहुत ज्यादा हो जाता है और यहां से जो क्वेश्चंस बनते हैं वो क्वेश्चंस भी अच्छे माने जाते हैं, है ना। इसके बाद आप जाएंगे, हम एक प्रॉपर एक डिस्कशन कर लेंगे प्रीवियस ईयर को लेके कि एग्जाम के वाइज वेटेज क्या है पूरे चैप्टर्स का, वो भी मैं सिखाऊंगा आपको अलग से एक बार हम लोग करेंगे। इलेवेंथ खत्म कर लें, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बीच में एक वीडियो हम लोग उसके लिए भी बनाएंगे, ताकि आप जैसे मैं ट्वेल्थ स्टार्ट करूंगा मैं इलेवेंथ रिवीजन भी स्टार्ट करूंगा। गॉट द पॉइंट? ऐसा नहीं है कि आपका इलेवेंथ करवा दिया फिर आप सो गए, सिर्फ ट्वेल्थ कर रहे हो ना। ट्वेल्थ के साथ साथ हम इलेवेंथ को रिवाइज करना भी शुरू करेंगे। इलेवेंथ का रिवीजन हम proper with the help of DPPs, previous year मैंने आपको करवा दिए हैं, कुछ एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस की डीपीपीज आपको प्रोवाइड करूंगा मैं, और वो डीपीपीज हम लोग सॉल्व करेंगे बैठ के घर पे, है ना, ईमानदारी से। और उन डीपीपीज के बेस पे हम ये देखेंगे कि हमारी प्रिपरेशन कितनी है। मैं हर चैप्टर का ब्रेकआउट दूंगा कि कौन से चैप्टर में आपको क्या चीज़ पढ़ना है एंड उसकी डीपी।
राइट। तो प्रिपरेशन की जिम्मेदारी बायोलॉजी की, मेरी खुद की, एंड मैं आप लोगों को प्रॉमिस करता हूं कि आपके NEET तक जाते जाते मैं आपको इतना लोड कर दूंगा, इतना लोड कर दूंगा कि 360 आउट ऑफ 360 आपके रीच से बिल्कुल दूर नहीं होगा। आप देखोगे and you will be smiling like यार ये क्वेश्चन तो मेरे लिए ही था। ठीक है बच्चों, तो बिना टेंशन के फॉलो करते रहिए सीरीज। जितने भी बच्चे ईमानदारी से पढ़ रहे हैं, आप लोग अपने मार्क्स खुद ही देखना बायोलॉजी के साथ कि आप लोग कितने मार्क्स लेके आए हो अपने 2023 के NEET में। All the very best and best wishes कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म करें। एंड अगर आपने सीरीज फॉलो किया है, एनसीईआरटी को थॉरोली स्टडी किया है जैसा मैंने बोला है, लेक्चर देखा एनसीईआरटी किया, लेक्चर देखा एनसीईआरटी किया, तो एनसीईआरटी की हर लाइन हर वर्ड आपको समझ में आ रही है। और अगर आपने ये कर लिया है तो NEET आपका। ठीक है बच्चों, तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं अपना चैप्टर Digestion & Absorption. जब मैं बात करता हूं डाइजेशन की, तो सवाल ये उठता है कि सर पहले रेस्पिरेशन पढ़ा लेते, डाइजेशन पहले क्यों पढ़ाया? मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपकी जो एनसीईआरटी की बुक है ये बहुत बड़े-बड़े रिसर्च स्कॉलर्स ने लिखा है और ये एक बड़े ही यूनिक पैटर्न पे इन सब चीजों को अरेंज किया गया है। इनका एक ऑर्डर है कि कैसे कौन सा कब चैप्टर देना है, क्योंकि हर चैप्टर लिंकिंग है ना, एक दूसरे से क्या है, लिंकिंग चैप्टर्स हैं। आप जब ए पढ़ लोगे तभी आप बी समझ पाओगे, है ना। ऐसा नहीं कि आप बच्चे को स्टार्टिंग में पढ़ाते हो अल्फाबेट्स तो आप डायरेक्ट बोलते हो कि बेटा A B C D E छोड़ दे, एफ से पढ़ना शुरू करें, ऐसा तो नहीं करते ना। या क ख ग घ छोड़ दो, यहाँ से सीधे त थ द ध से स्टार्ट करो, ऐसा नहीं करते। तो ये इसी पैटर्न में हमारी एनसीईआरटी लिखी गई है। तो आप एनसीईआरटी के जो पैटर्न है उनको फॉलो करें। कहीं-कहीं पे ऐसा होता है, ऐसा होता है कि आपको कुछ चैप्टर्स को इधर-उधर करना पड़ता है बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए, तो वो हम लोग इतना लिंक करके पढ़ रहे हैं कि अगर हम एनसीईआरटी के ऑर्डर को प्रॉपरली फॉलो कर रहे हैं, कहीं पे लिंक करना है तो वो मैं करवा दूंगा कि उस चैप्टर में वहां पे ऐसा है वैसा पढ़ा है आपको, जैसा हम इस चैप्टर में भी देखेंगे कुछ। बिकॉज जब हम एनिमल फिजियोलॉजी पढ़ने जा रहे हैं, हम ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ने जा रहे हैं, तो हमें फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ना क्या है? Digestion, respiration, circulation, locomotion and movement, then हमारा आपका एक्सक्रीटरी, नर्वस, एंडोक्राइन। तो इनके बारे में हम शायद थोड़ी बात एनिमल किंगडम में कर चुके हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम, मतलब वहां पे बात की थी हमने, कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट डाइजेशन, याद आ रहा है? मैंने पढ़ाया है, हमने बात किया है। डाइजेशन भी दो प्रकार का है, एक है इंट्रासेलुलर, एक है एक्स्ट्रा सेलुलर।
Got the point? हमने वहां पे बात किया था कि सर्कुलेशन की बात करूं ना सर, तो सर्कुलेशन ओपन भी है, क्लोज भी है। तो कुछ बेसिक बेसिक बातें हम लोग ऑलरेडी पहले कर चुके हैं। उन्हीं चीजों को लिंक करते हुए इस चैप्टर को क्या करना है, हमें अपग्रेड करना है और अपने भेजे में प्रॉपरली भेजना है, राइट। तो इसी स्टेप में पहला पहला कदम उठाने जा रहे हैं हम फिजियोलॉजी के पहले चैप्टर से, जहां पे हम बात कर रहे हैं डाइजेशन। और डाइजेशन की बात करते ही हमारे दिमाग में आता है कि हम खा रहे हैं, खा रहे हैं, वो जो खा रहे हैं वो जा रहा है हमारे अंदर पेट में, है ना, पेट में जा रहा है, हमारे आंतों से निकल रहा है, इंटेस्टाइन से निकल रहा है, और जो भी डाइजेस्टेड पार्ट है वो हमारा ब्लड सोक कर लेता है, वहां से सोख लेता है, अब्जॉर्ब कर लेता है, और जो अनडाइजेस्टेड पार्ट है हमारे फूड का, जो in form of solid waste हमारे बॉडी से रिमूव कर दिया जाता है। क्लियर है? तो डाइजेशन प्रॉपरली अगर मैं बात करूं तो प्रोसेस है क्या, आप लोगों को पता है। फिर से वही, हमेशा स्टार्टिंग लिंकिंग, पहला चैप्टर मेटाबॉलिज्म वो आ रहा है। मतलब हमारे ऑफलाइन क्लास में बच्चे, अगर जिस दिन मैं क्लास में मेटाबॉलिज्म का नाम नहीं लेता हूं, एंड they were like sir आज का लेक्चर कंप्लीट नहीं हुआ। I will why why और सर आपने आज मेटाबॉलिज्म का नाम ही नहीं लिया, बिकॉज मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था बेटा ये एक ऐसा प्रोसेस है ना जिससे आप पूरी बायोलॉजी एक्सप्लेन कर सकते हैं। एंड आप देखो हमें खाने की जरूरत क्यों है, हम वाई वी ईट, सवाल ये है हम खाते क्यों हैं। बहुत से बच्चे आंसर देंगे सर एनर्जी के लिए। गलत बात है, हम एनर्जी के लिए नहीं खाते, क्योंकि हमें खाने से डायरेक्ट एनर्जी कभी नहीं मिलती। हम खाना खाते हैं न्यूट्रिएंट्स के लिए। हम जो खाना खाते हैं उससे हमें एनर्जी नहीं मिलती, उन्हें उनसे हमें न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। और उन न्यूट्रिएंट्स को ऑक्सीडाइज करने के बाद, जब आप उन न्यूट्रिएंट्स को ऑक्सीडाइज करोगे ना, तो after the oxidization of that nutrients जो आपने खाने में लिए हैं, तब जाके आपको एटीपी मिलता है। और अगर ऑक्सीडेशन की बात कर रहा हूं तो मैं बात कर रहा हूं रेस्पिरेशन की। You got the point? तो रेस्पिरेशन प्रोसेस जो है, जहां पे सेलुलर रेस्पिरेशन हो रहा है, वो हमें एनर्जी दे रही है। कैसे मिलता है? रेस्पिरेशन में पढ़ा चुका हूं प्लांट फिजियो में, याद करो बोला था ये कॉमन पाथवे है एनर्जी निकालने का। याद आ रहा है? ये कॉमन पाथवे है एनर्जी निकालने का, वो रेस्पिरेशन में डील कर चुके हैं हम लोग। हम यहाँ पे खाना देखेंगे, खाना खा रहे हैं। सबसे पहले बच्चों अपने दिमाग से इस एक चीज को आउट करो कि हम खाना खाते हैं एनर्जी के लिए। नहीं, आपकी बात सही है, बट क्या खाने से हमें डायरेक्ट एनर्जी मिलती है? नहीं मिलती। खाने से हमें मिलते हैं हमारे न्यूट्रिएंट्स।
राइट? एनर्जी नहीं मिलती, एनर्जी के लिए हमें रेस्पिरेशन करना पड़ता है और उन न्यूट्रिएंट्स के ऑक्सीडेशन से जब आप रेस्पिरेशन करते हो तब जाके एनर्जी मिलती है। तो इनडायरेक्ट रोल है एनर्जी में, लेकिन डायरेक्टली फूड का इंटेक हम करते हैं फॉर द न्यूट्रिएंट। पहले दिमाग में ये सेव हुई बात, ये सेव हुई बात। अब सुनिए, डाइजेशन क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि आप जो भी फूड का इंटेक कर रहे हो, जो भी खा रहे हो, वो आप हमेशा खाते हो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में। Whatever you are eating, यार प्लांट के अंदर ना, याद करो फिजियोलॉजी में सिखा रखा है प्लांट फिजियो में कि फोटोसिंथेसिस का जो प्रोडक्ट बनता था दैट प्रोडक्ट वाज ग्लूकोज, लेकिन ग्लूकोज बनने के बाद ट्रांसपोर्टेशन में वो ग्लूकोज के फॉर्म में नहीं जाता था, इफ यू रिमेंबर, वो जाता था इन फॉर्म ऑफ सुक्रोज। और जब भी जहां भी प्लांट के अंदर ये ग्लूकोज का स्टोरेज हो रहा है, क्योंकि स्टोरेज पार्ट से ही हम ले पा रहे हैं वो प्लांट का बना हुआ ग्लूकोज, तो वो स्टोर होता है हमेशा स्टार्च के फॉर्म में, and starch is a polymeric substance not monomeric. Yes और नो? यानी स्टार्च एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है। ऐ-, ऐसे ही हम जो भी खा रहे हैं, हम कोई प्रोटीन सोर्स से प्रोटीन ले रहे हैं तो हम सिंपल फॉर्म में नहीं ले रहे, हम मोनोमरिक फॉर्म में नहीं ले रहे, हम हमेशा प्रोटीन ले रहे हैं, ग्लूकोज ले रहे हैं, व्हाट एवर, हम फैट ले रहे हैं, ऑयल ले रहे हैं, हमारे खाने में वो सब कुछ हम एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म में ले रहे हैं। क्योंकि हम खाने में खाते क्या हैं, व्हाट वी आर ईटिंग, हम दाल खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं, सब्जी खा रहे हैं, चिकन खा रहे हैं, मटन खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, दूध खा रहे हैं, दही खा रहे हैं, घी खा रहे हैं, ऑयल खा रहे हैं, यही तो खा रहे हैं। तो जो हमारे खाने की चीजें हैं ना, उन खाने की चीजों में जितने भी आप जो भी चीज खा रहे हो, आप हमेशा लेते हो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में। सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा बात मैं क्या बोल रहा हूं। और ये जो कॉम्प्लेक्स फूड आप इंटेक करते हो, वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में हमारी बॉडी की सेल्स कभी रिसीव ही नहीं कर सकती। हमारी बॉडी की सेल्स उस कॉम्प्लेक्स फॉर्म को रिसीव ही नहीं कर सकती, इतनी औकात ही नहीं है हमारे शरीर की कोशिकाओं की, हमारे बॉडी की सेल्स की। इसलिए यहां पे एक प्रोसेस चलता है, दैट प्रोसेस इज डाइजेशन, जो ऐसे कॉम्प्लेक्स फूड को, जो ऐसे मैक्रोमोलिक्यूल्स को कन्वर्ट करता है माइक्रोमोलिक्यूल्स में, सो दैट कि वो हमारी सेल्स तक डिफ्यूज होके जा सके। क्योंकि डिफ्यूजन प्रोसेस भी सिखाया आपको प्लांट फिजियो में भी, वहां पे बोला था साइज ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करते हैं। अगर आप मैक्रोमोलिक्यूल्स ले रहे हो तो उनको अब्सॉर्ब करने की जो टेंडेंसी होती है बॉडी सेल्स की, वो कम हो जाती है या नहीं होती, वो इतने बड़े हैं कि वो सेल के आर पार जा ही नहीं सकते। तो हम क्या करते हैं, उनका साइज छोटा कर देते हैं, और यही जो मैक्रोमोलिक्यूल है उनको माइक्रोमोलिक्यूल में कन्वर्ट करने का जो कंप्लीट प्रोसेस है, दैट प्रोसेस इज डाइजेशन. Clear? पहले ये दिमाग में सेट हुआ कि हम कर क्या रहे हैं। हम जब भी फूड लेते हैं हम कॉम्प्लेक्स चीजें खाते हैं।
के अंदर एक प्रोसेस चल रहा है दैट इज कॉल्ड, जो इस, इस कॉम्प्लेक्स को माइक्रोमोलिक्यूलर फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है, जो हमारे सेल्स के लिए डिफ्यूजिबल है, जो हमारे सेल्स में डायरेक्टली जा सकता है। सेट हुआ दिमाग में कि क्या होता है डाइजेशन का प्रोसेस? आइए मैं लिख के बताता हूं। स्टार्ट करते हैं बेटा। यहां पे क्या लिखा है चैप्टर का नाम? Digestion and Absorption. क्या बोल रहा हूं मैं, मैंने क्या बोला कि जो हमारा फूड है ना, ध्यान दें, जो हमारा फूड है, जो भी हम खाते हैं, ये फूड होता है हमेशा अपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म में, अपने कॉम्प्लेक्स या आप बोल सकते हैं पॉलीमरिक फॉर्म में। और जब ये फूड कॉम्प्लेक्स या पॉलीमरिक फॉर्म में होता है तो ये food, this complex food is non diffusible या अनएब्जॉर्बेबल फॉर बॉडी सेल्स। ये बॉडी सेल्स के लिए ये नॉन डिफ्यूजिबल है या अनअब्जॉर्बेबल है। हमारी बॉडी की सेल्स इस फूड को, इस पॉलीमरिक फॉर्म को ले ही नहीं पाती। And that's why we need the process. इसको हमें इस फूड को लेने के लिए क्या करना पड़ता है? डाइजेस्ट करना पड़ता है। इस फूड को क्या करना पड़ता है? डाइजेस्ट करना पड़ता है। और इस डाइजेशन के प्रोसेस में हम क्या करते हैं, इस कॉम्प्लेक्स फूड को by the process of digestion, इस कॉम्प्लेक्स फूड को by the process of digestion हम कन्वर्ट करते हैं कॉम्प्लेक्स को सिंपल, कॉम्प्लेक्स को सिंपल या मोनोमरिक फॉर्म्स में। इसमें कन्वर्ट करते हैं बच्चे, सिंपल या मोनोमरिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। और पता है ये जो सिंपल और मोनोमरिक फॉर्म है, ये हमारी बॉडी के लिए, ये हमारी बॉडी सेल्स के लिए डिफ्यूजिबल भी है, ये हमारी बॉडी सेल्स के लिए डिफ्यूजिबल भी है, हमारे बॉडी सेल्स के अंदर ये डिफ्यूज सकती है, और ये हमारी बॉडी सेल्स के लिए अब्जॉर्बेबल भी है। हमारी बॉडी की सेल्स इसको प्रॉपरली अब्जॉर्ब भी कर रही थी, अब्सॉर्ब।
अब्जॉर्बेबल। यहाँ पे भी मैं अनअब्सॉर्ब कंप्लीट करके क्या कर दिया हमने, डिफ्यूजिबल और एब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे क्या था, नॉन डिफ्यूजिबल और unabsorbable. This process is called as digestion. इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, डाइजेशन। जरा शुरू करते हैं, सोचते हैं एक बार, दिमाग में क्राइटेरिया सेट करते हैं कि ये कैसे होता होगा, ये कैसे होता होगा। तो आप सोचिए कि आप कुछ खा रहे हो और आपसे मैं पूछूं कि बेटा आप खाना खाना शुरू करते हो तो कैसे करते हो? आप रोटी, चावल, सब्जी, मतलब जो भी आप सोर्स ले रहे हो, आप जब लेते हो तो यू स्टार्ट च्यूइंग फर्स्ट। आप उसको मैस्टिकेट करते हो, उसको च्यू करते हो, चबाते हो। याद करो, कुछ भी खाते हो तो पहले क्या करते हो? खाने का मतलब क्या, एक होता है पीना और एक होता है खाना। अगर आप खा रहे हो तो खाने को आप क्या करते हो, सबसे पहले च्यूइंग स्टार्ट करते हो, है ना। सुनते रहना, बहुत अच्छे समझ में आएगा। आप च्यू करते हो, च्यू क्यों करते हो पता है? ताकि आप जो फूड पार्टिकल ले रहे हो, जैसे रोटी ले रहे हो, चावल ले रहे हो, तो आप एक बोलस लेते हो, एक बड़ा सा ऐसा बाइट लेते हो, बोलस लेते हो, उसको बोलते हैं बोलस, जो मुंह के अंदर आता है। उस बोलस को आप च्यू करते हो, चबाते हो, चबाते हो, चबाते हो अपने दांतों के हेल्प से, क्योंकि वो एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, एक पॉलीमरिक फॉर्म है। आप उसको छोटे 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 टुकड़ों में तोड़ रहे होते हो। आप क्या करते हो, by the process of chewing आप उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हो, और जब वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है तो आपको अभी समझ में आएगा आगे कि आपका जो डाइजेशन प्रोसेस है ना, वो आपके माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। आपका डाइजेशन पार्ट आपके माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। मैंने बोला स्टार्ट होता है, शुरू हो जाता है, ऐसा नहीं बोला कि यही मुंह में ही सब पच जाएगा, नहीं, यहां से स्टार्टिंग हो जाती है डाइजेशन प्रोसेस। और वो जो थोड़ा सा डाइजेस्ट किया अपने माउथ के अंदर, उसको आप भेजते हो अपने आगे के हिस्से में, जो आपका पूरा ह्यूमन बॉडी के अंदर एक डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। एंड जब भी हम बात करते हैं एक ऑर्गन की, एक एक ऑर्गन की बात करें जैसे डाइजेस्टिव ऑर्गन, तो आपको पता है ऑर्गन कैसे बना है, बहुत सारे बहुत सारे टिश्यूज से मिलके। यानी आपके बॉडी में जो डाइजेस्टिव सिस्टम बना हुआ है, यहाँ पे कई छोटे-छोटे पार्ट्स हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस कर रहे हैं। अभी पूरा पाथवे भी बताऊंगा, बट आपको पता है आप जब खाना खा रहे हो, चबा रहे हो और खाने को आपने एक बार धक्का दे दिया, जैसे वो नीचे गया खाना, वो खाना नीचे चलता जाता है, नीचे चलता जाता है, आता है पेट में। यस और नो? क्या कभी सोचा है कि ये खाना नीचे कैसे जा रहा है? आपने तो यहां से धक्का दे दिया, ऐसा तो नहीं कोई लकड़ी से इसको धक्का मार के अंदर डालता है। एक बार आपने चबाने के बाद जब वो थोड़े छोटे-छोटे पार्टिकल्स हो जाते हैं जो अब उस पाइप के अंदर जा सकते हैं, आप क्या करते हो, उसको धक्का दे देते हो और your food starts going downward to your stomach. आपके पेट के तरफ, के स्टमक के तरफ वो फूड जाना शुरू हो जाता है। ये कैसे होता है? हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में मस्कुलर लेयर पाई जाती है जो यहाँ पे ऐसा मूवमेंट कॉज करती है कि वो खाना एक बार आपके गले के नीचे आ गया तो आपके कंट्रोल में नहीं है, वो खाना सीधा नीचे जाएगा। यस और नो? वो खाना क्या होगा? सीधा नीचे जाएगा, जाता है वो खाना नीचे। तो यहाँ पे जो मसल्स है ना, वो मसल्स एक ऐसा प्रोसेस रन कर रही हैं, एक ऐसा प्रोसेस रन कर रही हैं कि आपका फूड अपने आप ही नीचे जा रहा है। This muscular movement is called as peristaltic movement. इस प्रोसेस को बोलते हैं peristalsis and this muscular movement is called peristaltic movement. मतलब आपने खाना चबाया, आपने खाना चबाया, चबाने के बाद जैसे आपने उसको डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में आगे भेजा, with the help of peristaltic movement वो खाना आगे बढ़ना शुरू हो जाता है आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। और आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में मैंने बताया डिफरेंट डिफरेंट सेल्स की ग्रुप्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट सेल्स की ग्रुप्स हैं जो कुछ सिक्रीट करती हैं। Those secretion are called as chemical enzymes, digestive enzymes. वो कुछ केमिकल निकाल रहे हैं जो क्या है एक्चुअली में डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं। और आपके फूड पाइप के अंदर खाना by the process of peristaltic movement आगे बढ़ता रहता है और जहां पे भी वो जिस पार्ट में जाता है वहां पे अगर कहीं पे डाइजेस्टिव जूस निकल रहा है, कहीं पे डाइजेस्टिव सिक्रीशन निकल रहा है, तो वो सिक्रीशन उस फूड को, उस फूड के अंदर प्रेजेंट कंपोनेंट्स को डाइजेस्ट करता रहता है। और पूरे पाइप में जो डाइजेशन स्टार्ट हुआ था माउथ से, वो पूरे पाइप में कहीं पे कुछ डाइजेस्ट हो रहा है, कहीं पे कुछ डाइजेस्ट हो रहा है, कहीं पे कुछ डाइजेस्ट हो रहा है, करते करते पहुंच जाता है पाइप के आखिरी छोर पे। कहां पहुंच जाता है? पाइप के आखिरी छोर पे। रास्ते में जो डाइजेस्टेड फूड था वो हमारे बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में, स्पेसिफिकली हमारे इंटेस्टाइन के अंदर, वहां पे जो अब्जॉर्ब डाइजेशन से जो सिंपल और एब्जॉर्बेबल फॉर्म बने हैं वो अब्जॉर्ब कर लेती है हमारी ब्लड, ब्लड के अंदर वो एब्जॉर्ब कर लेती है सेल्स इंटेस्टाइन की, और वो आ जाता है ब्लड में, जिसको हमारी बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। और बॉडी में जब ये ब्लड में आते हैं तो इसको डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स तक भेज दिया जाता है। जब हमारे बॉडी के अंदर सिंपल फॉर्म्स आए, ये न्यूट्रिएंट्स हैं, ये न्यूट्रिएंट्स के फॉर्म में आती हैं, तो ये न्यूट्रिएंट्स का ऑक्सीडाइज डिफरेंट डिफरेंट सेल्स के अंदर होता है और एनर्जी मिल जाती है। गॉट द पॉइंट? तो मुझे आपको दो चीज बतानी थी और आपको समझ आया नहीं आया, मैंने बातों बातों में बता दिया, मैंने अपने बातों बातों में आपको वो बता भी दिया। मैं बोल रहा हूं, जब मैं बात कर रहा हूं प्रोसेस ऑफ डाइजेशन की, थोड़ा सा इधर लिखूंगा क्योंकि बीच में मुझे कुछ लिखना है। जो कॉम्प्लेक्स फूड है ये क्या है? नॉन डिफ्यूजिबल फॉर्म है और अनएब्जॉर्बेबल।
ये क्या है? अनअब्जॉर्बेबल टू ह्यूमन सेल्स या बॉडी सेल। क्लियर है? तो हमने क्या किया? डाइजेशन। डाइजेशन में दो चीज किया बेटा हमने, हमने खाने को चबाया, ध्यान से देखना, खाने को चबाया, दैट चबाना इज कॉल्ड एज मैस्टिकेशन। चबाया, चबाते गए और इस खाने को बॉडी के अगले हिस्से में फूड पाइप के अंदर भेजते गए with the help of peristalsis. एक मूवमेंट करते गए, पेरिस्टालसिस मूवमेंट। याद करो पाइप के अंदर जैसे जैसे खाना जा रहा था, डिफरेंट डिफरेंट जगह से डिफरेंट डिफरेंट सिक्रीशंस आ रहे थे और वो सिक्रीशन इस फूड को क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं। तो दूसरा यहाँ पे हमने यूज किया, सॉरी, एक तो ये प्रोसेस हो गया, यहाँ पे हमने यूज किया केमिकल डाइजेस्टिव एंजाइम। क्या यूज किया? कुछ केमिकल डाइजेस्टिव एंजाइम। दो चीजें हो गई। यहाँ पे आपने थोड़ा सा मैकेनिकल प्रोसेस परफॉर्म किया, दैट इज मैस्टिकेशन, जहाँ पे आप मैकेनिकली इसको तोड़ रहे हो, एंड पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जिससे आप पास कर रहे हो, that's why this is called as, this is a mechanical process. और या आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, केमिकल भी निकाल रहे हो, डाइजेस्टिव एंजाइम्स यूज कर रहे हो, केमिकल, इस केमिकल के वजह से ये हो गया केमिकल प्रोसेस। तो डाइजेशन एक मैकेनिकल और केमिकल प्रोसेस का कॉम्बिनेशन है। डाइजेशन क्या है? Digestion, the whole digestion process is the combination of a mechanical process and a chemical process, right? Mechanical process और केमिकल प्रोसेस का कॉम्बिनेशन है। चूंकि ये जो केमिकल्स निकल रहे हैं वो हमारे बॉडी के लिविंग सेल से निकल रहे हैं, इसलिए हम इसे बायोकेमिकल प्रोसेस भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? बायोकेमिकल प्रोसेस। और अब हम डाइजेशन को डिफाइन कर सकते हैं अगर हमें इतनी बात समझ में आ गई तो। अब हम डाइजेशन को क्या कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं, इसका डेफिनेशन बना सकते हैं। Digestion is the combination of mechanical and biochemical process. Digestion is the combination of mechanical और biochemical process, mechanical and biochemical process through which We convert complex food which is non-diffusible and unusable for the body cells into the simple and monomeric form which are diffusible and absorbable to the body. Yes or no? लिखूं मैं? लिखूं ये डेफिनेशन? देखो, digestion is a process. Digestion is a mechanical and digestion is a mechanical and biochemical process through which our body through which our body convert through which our body convert non-diffusible, unabsorbable. Our body converts non-diffusible, unabsorbable complex food into complex food, simple, simple, diffusible and absorbable form. Got the point? Digestion समझ में आया पहले कि होता क्या है? पहले ये चीज समझ में आ गई कि डाइजेशन होता क्या है? अरे यस नो दे दो यार फटाफट। समझ में आया क्या कि डाइजेशन क्या होता है? डाइजेशन का मतलब समझ गए आप, क्लियर है? जब हम इस कंप्लीट डाइजेशन प्रोसेस को देखते हैं तो हमें समझ में क्या आया कि जो कॉम्प्लेक्स फूड के अंदर हम लोगों ने चीजें ली थी उनको हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया है? सिंपल एंड मोनोमरिक फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। और ये मोनोमरिक फॉर्म जा रहे हैं बॉडी के अंदर, तो हम इन्हीं को जो सिंपल मोनोमरिक फॉर्म्स है इन्हीं को हम बोल देते हैं न्यू-, न्यूट्रिएंट्स बोल देते हैं। और ये एक्चुअली में वो कंपोनेंट्स हैं जो हमने फूड के थ्रू लिया है।
हमने क्या किया है? फूड के थ्रू लिया है। हम बात करेंगे, एक बार पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आपने जो फूड लिया, जो डाइजेशन का प्रोसेस हो रहा है, वो एक पाइप के अंदर हो रहा है। वो क्या हो रहा है? एक पाइप के अंदर। सुनिएगा, आपको सिखा रखा है वैसे तो मैंने एक्स्ट्रा और इंट्रा सेलुलर, लेकिन आप खुद सोचिए, आपकी जो बॉडी है ना, फिजियोलॉजी पढ़ने में इसका बड़ा रोल है, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। <coughs> आपकी जो पूरी बॉडी है, है ना, एक अलग ही स्लाइड ले लेते हैं, आपको समझना पड़ेगा थोड़ा सा बॉडी का स्ट्रक्चर, है ना। मैं ऑल्दो मैं इसमें बहुत अच्छा नहीं, लेकिन आपका ये हो गया upper body part, upper body part waist के ऊपर ऊपर वाला, और यहां से जहां से टांगे शुरू होती हैं ये हो गया लोअर बॉडी पार्ट, बॉडी के वेस्ट के नीचे वाला हिस्सा। तो यहाँ पे आप समझ ही पा रहे हैं, है ना, this is my picture, this is how I look like. ये मेरी बॉडी है मेरा, और ये हाथ इसलिए दिख रहा है कि हाथ पीछे कर रखे हैं, है ना, कौन हाथ बनाएगा, ऐसे पीछे कर रखे हैं, इसलिए नहीं दिख रहा। बेस, बेसिक बात सुनिए, यहाँ पे ना बेटा आप इस हिस्से को, यहाँ पे फिजियोलॉजी में आपको बहुत काम आने वाला है ये, यहाँ पे पाया जाता है एक ऐसा स्ट्रक्चर जो इस अपर बॉडी पार्ट को दो हिस्सों में बांटता है। जो इस अपर बॉडी पार्ट को क्या करता है, दो हिस्सों में बांटता है। एक अपर बॉडी पार्ट का अपर हाफ, एक लोअर हाफ। क्लियर है? एक अपर हाफ, एक लोअर हाफ। अपर हाफ को यहाँ पे जो हिस्सा दिख रहा है, जो ये जो ये जो बॉक्स बना है, इस चैम्बर को हम बोलते हैं थोरेसिक चैम्बर। इस चैम्बर को क्या बोलते हैं? थोरेसिक। ये जो लोअर बॉडी पार्ट है, ये नीचे वाला, this is called as abdominal chamber. और जो लोअर एब्डोमेन है ना, और उसमें एक लोअर एब्डोमेन में जहां हमारी वेस्ट आती है, इस वेस्ट के पास भी एक छोटा सा चैम्बर लाइक स्ट्रक्चर बनता है, जहाँ पे हमारी ये पैर की हड्डियां हैं, इसमें भी एक छोटा सा चैम्बर बनता है, जहाँ पे पेल्विक रीजन बोल देते हैं, पेल्विक चैम्बर, पेल्विक गर्डल की वजह से क्या, पेल्विक चैम्बर। तो हम जो भी स्ट्रक्चर पढ़ते हैं ना, वो इनके ही थ्रू आउट घूम रहा है, एक चैम्बर, दूसरा चैम्बर, और एक नीचे हमारे बॉडी के पैर और वेस्ट के आसपास एक और चैम्बर जो लोअर एब्डोमेन से ही जुड़ा होगा, इस एब्डोमेन के लोअर पार्ट से जुड़ा हुआ है एक तरीके से, ऐसा लोअर एब्डोमेन बोल तो ये हो जाता है पेल्विक। बॉडी इस तरीके से डिविजन।
है ना। फिजियोलॉजी पढ़ेंगे तो हमें इन चीजों का बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूँ, वैसे मैं पहले कुछ चैप्टर्स में बता चुका हूँ, बट फिजियोलॉजी में फिर से, बिकॉज फिजियोलॉजी के हर चैप्टर में आपको ऐसा देखने को मिलेगा यार, हर चैप्टर में आपको मिलेगा प्रॉक्सिमल, डिस्टल, एंटीरियर, पोस्टीरियर। तो मैं पहले ही आपको समझा देना चाहता हूं, हम लोग जब भी इस पूरे चीज को देख रहे हैं, हम यहाँ पे पूरी चीज देख रहे हैं, तो आपको जब भी पूरी फिजियोलॉजी में दो वर्ड मिलेगा, मिलेगा और वो मिलेगा, मैं पहले ही बता देता हूं, मिलेगा ये वर्ड एंटीरियर पोस्टीरियर, है ना। पहले भी सिखा चुका हूं, फिर से सिखा रहा हूं। हो सकता है कुछ बच्चे सिर्फ एनिमल फिजियोलॉजी पढ़ने आए चैनल पे, तो उन्हें भी पता होना चाहिए, उनको भी कहीं confusion. Anterior posterior, what is the meaning of anterior and posterior? जैसे मैं यहां पे खड़ा हूं, अब मैं जब यहां पे स्टैंडिंग पोजीशन में हूं तो हम एंटीरियर और पोस्टीरियर हमेशा किसी एक चीज के रिस्पेक्ट में बोलेंगे। हम कोई भी टर्म्स जो यूज करेंगे, चाहे वो एंटीरियर पोस्टीरियर हो या वो डॉर्सल वेंट्रल हो, चाहे वो आपका क्या बोलते हैं एबेक्सियल एडेक्सियल हो, चाहे वो प्रॉक्सिमल डिस्टल हो, कोई सा भी वर्ड जहां पे भी हम ये पेयर यूज करेंगे वहां पे हमेशा हमारा एक बेस होगा कि इस बेस के इस इसके रेफरेंस में हम बात कर रहे हैं। जैसे अभी मेरा रेफरेंस है डाइजेस्टिव सिस्टम जो हम पढ़ रहे हैं, वो हो सकता है अगले चैप्टर में मेरा रेफरेंस रेस्पिरेटरी सिस्टम होगा, उसके अगले चैप्टर में मेरा रेफरेंस सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। तो आप उस चीज का ध्यान रखिएगा। बट मैं डाइजेस्टिव सिस्टम के हेल्प से आपको एक बार सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, और ये throughout the physiology and throughout the आपके एमबीबीएस तक चलेगा। यही एंटीरियर पोस्टीरियर कभी चेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं कि साल चेंज हो गया, सिलेबस चेंज हो गया तो वो चेंज हो गया, नहीं। एंटीरियर और पोस्टीरियर ध्यान देना। जब मैं एंटीरियर पोस्टीरियर वर्ड बोल रहा हूं और मैं ऐसी बॉडी की बात कर रहा हूं, मतलब ह्यूमन, ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं, तो जब भी मैं एंटीरियर बोलूंगा तो एंटीरियर से हमें याद रखना है एंटीना। एंटीरियर से क्या याद रखना है? एंटीना याद रखना। एंटीना हमेशा कहां होता है? किसी भी जगह पे अगर कोई एंटीना है तो वो एंटीना कहां, कोशिश हम कहां करते हैं? एंटीना हम कोशिश करते हैं कि उसके सबसे ऊपरी हिस्से पर है ताकि सिग्नल अच्छे से पकड़े। यस और नो? एंटीना क्या करे? सिग्नल अच्छे से पकड़े। तो एंटीना की जब भी बात करेंगे, मतलब एंटीरियर की जब भी बात करेंगे, आप बात करेंगे यहाँ की। यहाँ पे आप हमेशा क्या बात करेंगे? एंटीरियर की। एंटीरियर को कैसे समझा आपने? एंटीरियर को आपने समझा एंटीना। एक बार समझ ले बेटा, गलती नहीं होगी कभी, गारंटी मेरी है। किसे समझ लेंगे? एंटीना से। और अगर आप पोस्टीरियर की बात कर रहे हैं तो पी फॉर पैर और पी फॉर पोस्टीरियर। ये देखो यार, कैसे समझे? अच्छा पैर लिखूंगा तो पेयर हो जाएगा, पैर लिख देता कोई बात। पी फॉर पैर, P for posterior, anterior posterior कभी गलत नहीं हो। क्यों बताया? बिकॉज जैसे ही हम डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम में लिखता है, स्टार्टिंग होती है कि digestive system start with the anterior opening called as mouth. Anterior opening called as mouth. अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो डाइजेस्टिव सिस्टम के रिस्पेक्ट में हमारे एंटीना के तरफ सबसे पहला हिस्सा क्या आता है? माउथ आता है, इसलिए इसे बोलते हैं एंटीरियर। फिर लिखेगा पोस्टीरियर टू दिस, पोस्टीरियर मतलब पैर के तरफ, पोस्टीरियर टू दिस ये प्रेजेंट होता है, and the posterior part of this is called as ये, मतलब उसके पैर के तरफ वाला हिस्सा ये, and anterior part of this is called as that. यहां पे इसके ऊपर समझो, ये पूरा हम जब हम पढ़ते हैं तो पोस्टीरियर एंटीरियर हम इसी हिसाब से रखेंगे कि जब भी हम वर्ड बोलेंगे पोस्टीरियर तो पैर के तरफ के स्ट्रक्चर की बात कर रहे होंगे, और जब भी बोलेंगे एंटीरियर तो हम एंटीना के तरफ के स्ट्रक्चर की बात कर रहे होंगे। क्लियर हो गया? एंटीरियर पोस्टीरियर क्लियर हो गया? कभी गलत नहीं होगा आप, नहीं होगा ना यार? अरे यस नो तो दे दो। एंटीरियर पोस्टीरियर क्लियर हो गया? A for antenna and posterior for पैर, A for antenna, P for पैर। कर लोगे एंटीरियर पोस्टीरियर, गलत तो नहीं करोगे? इसके पहले मैं आपको डॉर्सो वेंट्रल समझा चुका हूं, बट फिर भी एक बार बोल रहा हूं, फिर भी एक बार बोल रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये भी आएगा कि इसके डॉर्सल साइड में ये प्रेजेंट है, इसके वेंट्रल साइड में ये प्रेजेंट है, ये सब चीजें चलेंगी। तो डॉर्सल वेंट्रल क्या होता है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। दूसरा वर्ड भी सीखते हैं, हाथों हाथ। ठीक है, मेरी आदत है जब भी मैं ये सिखाता हूँ ना, सब एक साथ सिखा देता हूँ, क्योंकि एक बार भी अगर बच्चे ने देख लिया तो उसको सबका डिफरेंस पता चल जाएगा। मैं तो जब पढ़ता था मुझे सब बराबर ही लगता था, फिर मैं बोलता था यार ये नाम क्यों बदल देते हैं। आप लोगों को भी लगता है क्या ऐसा? और कितने लोगों को ये पहली बार समझ में आया डॉर्सल वेंट्रल एंटीरियर पोस्टीरियर? मुझे बताना जरूर। चलो जरा बात करते हैं डॉर्सल एंड वेंट्रल की। देखो यहां पे भी बड़ा अच्छा सा तरीका है। डॉर्सल और वेंट्रल जब भी किसी भी बॉडी का देखा जाता है, मैंने क्या बोला था, हमेशा एक रिस्पेक्ट में देखा जाता है ना, एक बेस होगा, उस बेस के हिसाब से ही आप पढ़ रहे हो। तो जब भी हम डॉर्सल और वेंट्रल देखते हैं किसी भी चीज का, तो डॉर्सल और वेंट्रल अगर आप ह्यूमन की बात कर रहे हैं तो वो हम देखते हैं with the help of alimentary canal. Alimentary canal में भी आप स्टमक बोल लो ज्यादा अच्छा है, स्टमक या इंटेस्टाइन। एलिमेंट्री कैनाल में ये डॉर्सल वेंट्रल एनिमल के अंदर जो किया जाता है वो किया जाता है एलिमेंट्री कैनाल के हेल्प।
यहाँ पे आप स्टमक को रोल देते आप समझ लीजिएगा, एक बार में आएगा समझ में, बस जो सुनता रहेगा आ जाएगा। ये रहा मेरा स्टमक, है ना, मेरा पेट यही है, है ना। प्लीज नजर लगा तो थोड़ा कम हो जाए, थोड़ा सा please, I request you all, कृपया नजर लगाएं, मैं थोड़ा कम हो जाऊँ। देखो ये मेरा पेट है, है ना, ये मेरा स्टमक है। आप जिस भी स्पीसीज का डॉर्सल और वेंट्रल हिस्सा देखना चाहते हो, आप उस स्पीसीज को ऐसे अरेंज करो कि उसका जो स्टमक है, जो एलिमेंट्री कनाल का मेन पार्ट है, कंपोनेंट है, चैम्बर है, ये, ये हिस्सा जमीन पे पड़ा रहे। मतलब मैं ऐसे बजरंगबली जैसे उड़ते हैं, आप ऐसे अज्यूम करो मुझे, मैं ऐसे लेट गया हूं फ्लैट। जब मैं ऐसे लेटा हूं तो मेरा पेट नीचे, यस और नो, पेट नीचे और नीचे मेरे, मैं, मैं हवा में तो मतलब लटकूंगा नहीं, जब मैं लेटा हूं तो नीचे मेरे बेस होगा, यस और नो। जब भी आप किसी भी स्पीसीज का एलिमेंट्री कनाल का स्टमक वाला पार्ट सॉइल से या धरातल से या अर्थ के ऊपर रख देते हैं, तो जो हिस्सा आपको दिखाई देता है, डी फॉर दिखाई देता है, डी फॉर डॉर्सल। अरे यस और नो, जो हिस्सा आपको दिखाई देता है डी फॉर दिखाई देता है, डी फॉर डॉर्सल कहलाता है। अरे समझ गए क्या? जो हिस्सा दिखाई देता है, अच्छा डॉर्सल, या यहां पे लिख देता हूं द से दिखाई, द से डॉर्सल दिखाई देता है, डी से दिखाई देता है, डी से डॉर्सल। यार यहाँ पे डी से लिखूंगा यार बच्चे, ये मेरा मतलब कोई इंग्लिश नहीं है यार, सोचने मत लगना कि ये कौन सी इंग्लिश लिख दी, हमें समझ ही नहीं आया, मैं इसलिए हिंदी में लिख दे रहा हूँ साथ में यार। बच्चे सोचने लगे यार ये तो अंग्रेजी मुझे एनसीईआरटी में कहीं दिखी नहीं। D for dorsal, D for दिखाई देता है, जो हिस्सा दिखाई देता है दैट इज डॉर्सल पार्ट। और जो चीज, जो हिस्सा छुप जाता है, जो इनविजिबल है, जो दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि मैं लेट गया हूं ऐसे, आप देखोगे तो मेरी पीठ दिखाई देगी। अरे यस और नो, आपको मुझे क्या दिखाई देगी? पीठ। तो मेरा यहां अगर मैं ये खड़ा हूं तो डॉर्सल हिस्सा जो होगा मेरा बेटा, ये डॉर्सल हिस्सा मेरी पीठ की तरफ होगा, ये ऐसे पीछे से दिखाया मैंने, क्लियर है? और वेंट्रल जो छुप गया है, जो दिखाई देता है डॉर्सल, जो नहीं दिखाई देता, जो नहीं दिखाई देता वो हो जाता है वेंट्रल। अरे कर लोगे क्या? एंटीना, पैर दिखाई देता नहीं दिखाई देता, बोल यार, क्लियर है?
क्लियर है क्या? समझ में आ गया? डॉर्सल वेंट्रल बहुत लोगों को आता होगा, अच्छी बात है, बट जो भी पहली बार सीखना मुझे बताना ज़रूर। मतलब अगर मैं इसको बोल रहा हूँ डॉर्सल तो मुझे अब ये पता है कि ये जो हिस्सा है ना, ये ये वाला वो हिस्सा है जो अंदर है, दिखाई नहीं देगा, है ना। एरो का मतलब समझे ना, वो पीछे से लेके आ रहा हूँ, ये ऐसा थ्री डायग्राम बनाया है मैंने, है ना। क्लियर हुआ बच्चे? Dorsal ventral anterior posterior. Physiology में आके, है ना, एक और दिखना। चलो मैं एक काम करता हूँ ना, जो ये तो दो आपको मिलने हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट फिजियोलॉजिकल चैप्टर्स में आपको मिलने हैं, मैं दो वो भी बता देता हूँ, इसी बहाने रिवाइज हो जाएगा बच्चों का, बहुत से बच्चों का, जो आपको अभी आगे मिलना इस चैप्टर में नहीं मिलना, ये तो मिल जाना है इस चैप्टर में, इसके अगले चैप्टर में, ये डॉर्सल वेंट्रल और एंटीरियर पोस्टीरियर ये तो चलते रहेंगे, बट आपको वो भी बता देता हूँ जो आगे के चैप्टर्स में मिलेंगे और एक ऐसा जो पहले पढ़ा चुका हूँ, है ना, इसी बहाने एक बार याद हो जाएगा, रिलेट कर पाओगे और सब एक जगह पे हो जाएगा, इसलिए <coughs> सॉरी एक बता देता हूं आपको, प्रॉक्सिमल डिस्टल आएगा, ये आप लोगों को मिलेगा एक्सक्रीटरी में, जहां पे आप बोलोगे PCT proximal convoluted tubule, DCT distal convoluted tubule, and या फिर ये भी आता है proximal part of this is that something something and distal part is that, आएगा ये सब बात बेटा। तो प्रॉक्सिमल और डिस्टल का मतलब क्या होता है? मैंने क्या बोला, हर चीज को एक बेस में बोलेंगे, एक रेफरेंस पॉइंट होगा, ये मान लो इसका रेफरेंस, ये इसका रेफरेंस है। देखो कितना आसान है। इस रेफरेंस में अगर यहां पे कोई पॉइंट है तो दिस इज प्रॉक्सिमल, और इस रेफरेंस के यहां पे कोई पॉइंट है दिस इज डिस्टल. बोलोगे सर ये कौन सा कॉन्सेप्ट हुआ? बेटा बहुत आसान है, ये देख, ये रेफरेंस पॉइंट हो गया, इस रेफरेंस के पास में कुछ है, पी फॉर पास, अरे यस और नो, पी फॉर पास, इसके पास में है तो प्रॉक्सिमल है, P for pass, P for proximal, और इस रेफरेंस पॉइंट के दूर कुछ है तो डी से दूर, डी से डिस्टल, तो वो डिस्टल कहलाता है। क्लियर हो गया? आपके फिजियोलॉजी में पूरी यूनिट की बात करो, proximal, distal, dorsoventral, anterior, posterior आएगा, आप समझ जाओगे बच्चों। आप ये समझ गए हो कि बॉडी का अपर चैम्बर थोरेसिक चैम्बर और एब्डोमेन में बटा हुआ है, अरे यस और नो, और नीचे तो हमारी टांगे ही, लेग पीस ही है हमारा, यस और नो, नीचे हमारा लेग पीस है, ऊपर वाला ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा अपर हाफ बॉडी का, इसे आपने एब्डोमेन और थोरेसिक में बांट दिया। क्लियर है क्या यार? डन है। और एक वो हिस्सा जो लीफ के लिए हम लोग बात करते हैं ना, पत्ती के लिए, वहां पे भी हम डॉर्सल और वेंट्रल वर्ड देते हैं क्योंकि पत्तियों का एक स्पेसिफिक अरेंजमेंट होता है। अब पत्ती चूंकि वो एरियल है, हवा में है, तो डॉर्सल वेंट्रल ना बोल के ना वहां पे एक वर्ड यूज किया जाता है जिसे हम बोलते हैं एडेक्सियल और एबेक्सियल, है ना, वो भी बता देता हूँ।
लीफ में भी डॉर्सो वेंट्रल चलता है और वहां पे एक वर्ड यूज कर सकते हैं एबेक्सियल और एडेक्सियल। आओ यहाँ पे बता दो, बहुत आसान है बेटा, कोई बात नहीं, मुझे पाँच सात मिनट दस मिनट टाइम जाएगा, लेकिन जो सीखो रिलेट करके और बहुत अच्छे से सीखो, मतलब कंफ्यूज होनी नहीं चाहिए, मतलब नहीं समझे, अरे कंफ्यूज होनी नहीं चाहिए, कंफ्यूज नहीं होनी चाहिए मतलब क्या आप कंफ्यूज नहीं होने चाहिए। जो भी पॉइंट देखो क्रिस्टल क्लियर दिमाग में है कि हाँ एग्जामिनर क्या कहना चाह रहा है, ये वो हमें क्या सिखाना चाह रहा है, क्या बोलना चाह रहा है, कंफ्यूजन कहीं से नहीं आना चाहिए। ये देखो एबेक्सियल एडेक्सियल की बात कर रहा हूं, ये है एक लीफ। जब भी आप इस पत्ती को देखोगे, अब मैंने इसको तिरछा बनाया है, आप टू डी समझ लो तो सामने से देखोगे तो पीछे का हिस्सा नहीं दिखेगा, यस और नो। आप थ्री डी समझ लो कि ऐसे है तो ऊपर का हिस्सा दिखेगा तो नीचे का हिस्सा नहीं दिखेगा। तो लीफ के अंदर ना हमेशा दो चीजें होती हैं। जब भी आप किसी पेड़ की पत्ती के पास जाओगे, सपोज करो यहाँ पे कोई पेड़ लगा हुआ है गमले में, मैं ऐसा गया तो मुझे पत्ती का एक सरफेस ही दिखता है, क्योंकि पत्ती या तो ऐसे होती है, कुछ पत्तियां होती है तो ऐसी होती है, यस और नो। मैं यहां से कभी भी जाऊंगा तो मुझे किसी भी पेड़ की पत्ती का मैं जब भी देखूंगा उसका एक हिस्सा दिखेगा, एक नहीं दिखेगा। कभी-कभी कुछ पत्तियां टेढ़ी है, ट्विस्टेड है, कर्ल है, तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत पार्शियली आपको दूसरा हिस्सा दिख जाए। बट यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि जब भी हम किसी लीफ सरफेस को देखते हैं तो लीफ सरफेस में दो सरफेस है। पत्ती जनरली क्या है, डॉर्सोवेंट्रली फ्लैट स्ट्रक्चर होती है, ऐसी, यही तो है लीफ, ऐसी डॉर्सोवेंट्रली फ्लैट स्ट्रक्चर। हम जब भी किसी लीफ को देखेंगे तो लीफ जमीन के या तो यूं होती है या थोड़ी बहुत यूं होती है। तो मैं कोई भी पत्ती कभी भी देखूंगा ना तो मुझे एक सरफेस दिखाई देगा। अगर मैं यहां से आ रहा हूं, यहाँ पे एक गमले में पेड़ लगा हुआ है, तो लीफ अगर वहां पे है ऐसी, या तो ऐसी होगी या ऐसी है तो ऐसी होगी। हमेशा लीफ का एक सरफेस दिखाई देगा, दूसरा सरफेस हमें दिखाई नहीं देता है। तो जो हमें दिखाई देगा, जो हमें दिखाई देगा, फिर से वही डी से दिखाई, डी से डॉर्सल, जो दिखाई देगा वो होगा डॉर्सल पार्ट। क्लियर बच्चे? और जो यहां पे भी नहीं दिखाई देगा, जो छुपा है, वो होगा वेंट्रल पार्ट, जो इसके नीचे वाला हिस्सा है वो क्या होगा, वेंट्रल पार्ट। बट यहाँ पे ना मैं आपको एक वर्ड, क्योंकि डॉर्सल और वेंट्रल तो हम समझ गए, दिखाई देने वाला नहीं दिखाई देने वाला। लीफ के केस में एडेक्सियल और एबेक्सियल वर्ड यूज किए जाते हैं। अगर आप देख रहे हो, आपको एक चीज तो समझ में आएगा ना, जो दिखाई देगा वो डॉर्सल है, डी से डॉर्सल, और एडेक्सियल में भी डी आता है, एडेक्सियल में भी डी। तो लीफ में जो दिखता है उसे एडेक्सियल बोलते हैं।
है ना। और एडेक्सियल एबेक्सियल पे सवाल NEET में आ चुका है, पहले भी आ चुका है, फिर से आएगा, आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। तो एडेक्सियल और एबेक्सियल में डी में डॉर्सल आता है, सॉरी डी में, एडेक्सियल में डी आता है इसलिए वो डॉर्सल है। या मैं एक तरीका है मेरे पास पुराना जो आप लोग कभी नहीं भूलोगे। अगर हम देखते हैं किसी को, है ना, अच्छा लगेगा आप लोगों को, अगर हम लोग देखते हैं किसी को और हम उसकी तरफ सम्मोहित होते हैं, आकर्षित होती है, तो हम क्या देखते हैं? हम देखते हैं उसकी अदाएं। अदाएं भी हैं, मोहब्बत भी है, मेरे महबूब। तो हम क्या देखते हैं? अदाएं। तो अदा वर्ड से क्या आया? अदा वर्ड से ये जो दिख रहा है वो क्या है? अदा। एडेक्सियल में अदा। और अबे, अबेक्सियल में क्या? जो नीचे होगा, जो छोटा होगा, जो हमसे छोटा है। हम पापा को नहीं जाके बोल सकते अबे पापा, ऐसे नहीं बोलते ना। हम क्या बोलते हैं? जो हमसे छोटा है, हमारे सेम ग्रुप में है, हमसे छोटा है, हम उसको क्या बोलते हैं? अबे यार ये काम कर दे। तो हम अबे जनरली उसको बोलते हैं जिसको हमारे साथ का है, जो हमारे ऊपर का नहीं है, हमारे साथ का है, हमसे नीचे का। तो अबे मतलब क्या? नीचे, जो हमसे छोटा है, अबे नीचे। तो अबे वर्ड हो गया लोअर पार्ट, या इसे बोल सकते हो वेंट्रल पार्ट। क्लियर है बच्चे? I guess कि आप लोगों को समझ में आ गया है। I guess कि आप लोगों को समझ में आ गया है। मैंने इसी बहाने आपको, ए, मुझे, मुझे मेनली इस चैप्टर के अंदर इंटीरियर पोस्टीरियर चाहिए, बहुत जगह पे आएगा, एनसीईआरटी रीड करोगे तो। बट मैंने आपको साथ में dorsal ventral, proximal distal, adaxial abaxial, anterior posterior तो करा ही दिया। एंटीना मतलब सर के तरफ, पी फॉर पोस्टीरियर मतलब पैर के तरफ, सारी चीजें करा दी कलेक्टिवली। डन। अब हम लोग भूलेंगे नहीं, हम लोग पढ़े थे Digestion. हम लोग क्या पढ़े थे? Digestion. डाइजेस्टिव सिस्टम का पर्पज क्या है कि जो भी फूड हमारे पास आ रहा है, हम समझ गए वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आएगा, उस कॉम्प्लेक्स फॉर्म को कन्वर्ट करना है by the mechanical process and the biochemical process. क्या कन्वर्ट करना है? उसको सिंपल अब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट करना is called as digestion. But अगर मैं Digestion की बात करूं, अगर आपको बार-बार बोला था एनिमल किंगडम का पेज नंबर 60, पेज नंबर 60 याद हो गया जिसको, उसकी लाइफ मजे में है, क्योंकि पेज नंबर 60 में आधा एनिमल किंगडम लिखा हुआ है। अगर, अगर आप एनिमल किंगडम की बात करें और मैं बात करूं Digestion की, तो आप बता पाएँगे मुझे एक बार खुद से कि डाइजेस्टिव सिस्टम की स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी? पहली बार डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट कहाँ से हुआ था? बहुत अच्छे से समझाया है, फिर से लिखूँगा, कोई बात नहीं, मेरा काम है, बट मैं आपको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कनेक्ट करके पढ़ोगे तो बहुत अच्छे से याद आएगा। मैंने बोला था बेटा डकार लो, याद आया?
याद आया क्या? मैंने बोला था डकार जाओ, इसको बहुत काम आएगा। आपने डकारा या नहीं डकारा, लेकिन अगर आपको, आपने इसको डकारा तो आपका काम बहुत आसान हो जाता है। याद आया डकारा? अरे याद आया क्या यार? अब अगर आपको एनिमल किंगडम के पूरे सीक्वेंस याद है, पोरीफेरा से लेके कि Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, then Chordata, अगर ये सीक्वेंस याद है तो आप बड़े आसानी से बता सकते थे कि हाँ यार सर याद आया हमें कि जो एलिमेंट्री कैनाल है, सबसे पहले बता रखा है मैंने, सबसे पहले क्या बनेगा? एलिमेंट्री कैनाल बनेगा। कहां से आ गया ये आर्थ्रोपोडा? यहाँ पे क्लास इंसेक्टा, मच्छर। हमने पढ़ा रखा है आपको कि डी फॉर बेटा यहाँ पे है, ये डी जो डिनोट कर रहा है, D denoting for the digestive system. याद आ रहा है? सबसे पहले कौन सा सिस्टम बनेगा? अरे सबसे पहले खाना चाहिए मेटाबॉलिज्म चलाने के लिए, तो डाइजेस्टिव सिस्टम डेवलप होगा सबसे। और डाइजेस्टिव सिस्टम कहां से स्टार्ट होगा? जो पूरे सीक्वेंस में पहला ये आता है, एस्केहेलमिन्थी। अब याद आया ये A for Aschelminthes, then Aschelminthes के बाद Annelida, then A for Arthropoda. Got the point? यहाँ सी है सर्कुलेटरी सिस्टम। बहुत अच्छे से सिखाया मैंने आप लोगों को, बहुत तबीयत से सारी बातें सिखा रखा है मैंने। अब अगर आपको ये नहीं आता है तो जो बच्चे पहली बार पढ़ रहे हैं वो तो देख लेंगे एक बार जाके वहां पे सर्कुलेटरी सिस्टम कहाँ से स्टार्ट होगा और रेस्पिरेटरी कहाँ से स्टार्ट होगा, अपने आप आपके पास आंसर आ गया, आ गया। अब यहां से बात ऐसी होती है, आपने बोला सर खाना तो सबको चाहिए क्योंकि मेटाबॉलिक रिएक्शन सबको चलानी है, यस और नो? फूड की रिक्वायरमेंट तो सबको है ना, मेटाबॉलिक रिएक्शन तो सबको चलानी है ना। इसके एलिमेंट एनिलिड आर्थ्रो, यस और नो? आ जाओ आ जाओ, क्योंकि फूड की रिक्वायरमेंट तो सबको है। आपने अभी तो सिखाया सर कि जो फूड आ रहा है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में डाइजेस्ट किया, सिंपल अब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट किया, कन्वर्ट करके सेल को दे दिया, सेल ने अपने अंदर सेलुलर रेस्पिरेशन से एनर्जी ले ली, और बिना एनर्जी के तो कोई लिविंग स्पीसीज नहीं रह सकता सर। क्यों? अरे सर एनर्जी नहीं होगी तो उसके अंदर मेटाबॉलिक रिएक्शंस कैसे होंगी? बेटा एनर्जी का मेटाबॉलिक रिएक्शन से क्या लेना देना? कैसी बातें कर रहे हो सर? मेटाबॉलिक रिएक्शंस जितनी भी हैं कोई भी ऐसी नहीं जो बिना एंजाइम की होती हो। हाँ तो यहां तो आप एंजाइम बता रहे हो, मैंने तो पूछा एनर्जी। अरे सर डीएनए से आरएनए बनता है। हाँ तो आरएनए से प्रोटीन बनता है। तो तो क्या हुआ सर? डीएनए से आरएनए बनने को बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, आरएनए से प्रोटीन बनने को बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो करूं मैं क्या, क्या बोलना है सर? बता रहे हैं सर, बता रहे हैं, एक बार रुकिए। हम बोल रहे हैं सर कि डीएनए से बनेगा आरएनए। मैं बोलूंगा बहुत अच्छा, हाँ बनता है, आरएनए से बनता है सर प्रोटीन। हाँ बेटा बनता है, तो मैं क्या करूं, प्रोटीन से बन जाता है एंजाइम। बनता होगा यार, मुझे क्यों बता रहे हो? इसलिए बता रहे हैं सर कि यहाँ पे दो प्रोसेस चलते हैं सर। डीएनए से आरएनए का बनना ना सर ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है, तो भी मैं क्या कर लूं, ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है तो सर आरएनए से प्रोटीन बनना ट्रांसलेशन कहलाता है। अरे भाई मुझसे, मेरी कहानी से इससे क्या लेना देना है, मुझे इससे क्या लेना देना है, कौन क्या कहलाता है, ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन। मैं क्या करूं, मैं क्या करूं बेटा, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन का बता रहा हूं सर। ये जो ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस है, ट्रांसलेशन का प्रोसेस है, प्रोटीन से एंजाइम बनने का प्रोसेस है, इन सभी प्रोसेस में सर एनर्जी चाहिए होती। ये भी एनर्जी वाला प्रोसेस है, यहाँ पे एनर्जी का मॉडिफिकेशन होता है जब प्रोटीन एंजाइम में कन्वर्ट होता है। तो सर अगर एनर्जी नहीं होगी ना, एनर्जी नहीं होगी ना सर, तो बिना एनर्जी के डीएनए से आरएनए नहीं बनेगा, आरएनए से प्रोटीन भी नहीं बनेगा, प्रोटीन से एंजाइम भी नहीं बनेगा। तो क्या होगा सर? एनर्जी नहीं होगी तो एंजाइम नहीं बनेगा सर, और एंजाइम नहीं बनेगा तो वो लिविंग स्पीसीज जिंदा ही नहीं रहेगा सर, क्योंकि बिना एंजाइम के कोई मेटाबॉलिक रिएक्शन हो ही नहीं सकती है सर। यानी आंसर ये है कि वाई वी रिक्वायर्ड फूड, हमें खाना क्यों चाहिए होता है? क्योंकि हमें चाहिए होती है एनर्जी। लेकिन हम ये भी जानते हैं साथ में कि खाने से एनर्जी नहीं आती ना, डायरेक्टली नहीं आती, इनडायरेक्ट फॉर्म में आती है। हमें जो खाना मिलता है हमें उसे अब्जॉर्ब करने के लिए जो कॉम्प्लेक्स फूड मिलता है उसे सिंपल अब्जॉर्बेबल फॉर्म में by the process of digestion change करना पड़ता है। Got the point? Got the point बच्चे? अब हमें एक चीज तो समझ आ गई कि अच्छा खाने की जरूरत क्यों है, क्योंकि भैया ऊर्जा चाहिए, और ये आपको ही नहीं सबको चाहिए। लेकिन आपने बोला कि डाइजेस्टिव सिस्टम एस्केहेल्मिन्थीस से स्टार्ट हुआ, तो क्या इसके पहले एनिमल्स नहीं थे? क्या इसके पहले फाइलम्स नहीं थे? थे सर, क्योंकि एनिमल किंगडम तो पोरीफेरा से शुरू हुआ था। तो आपने तो डाइजेस्टिव सिस्टम एस्केहेल्मिन्थीस में दिखाया। तो अरे सर आप समझे नहीं, आप बात नहीं समझे, मैं बता रहा हूं क्या बोलना चाह रहे हैं। क्या बोलना चाह रहे हैं कि इसके पहले था पोरीफेरा।
एनिमल तो स्टार्ट हो गए थे सर पोरीफेरा से, हाँ, सिलेंट्रेटा से है, पोरीफेरा था, सिलेंट्रेटा था, टीनोफोरा था और था प्लेटी हेल्मिन्थीस। हाँ थे, तो मैं क्या करूं, बता रहे हैं सर, बता रहे हैं आप क्या करें सर। ये जो आप चार फाइलम ऊपर के पढ़ रहे हैं, ये जो आप चार फाइलम ऊपर के पढ़ रहे हैं ना सर, यहां पे ना सर इनके अंदर ये जो पोरीफेरा है बहुत सिंपल है, इसके अंदर हो जाता था इंट्रासेलुलर डाइजेशन। अच्छा, इसके अंदर क्या जाता था? इंट्रासेलुलर डाइजेशन। मतलब बता रहा हूं सर, सर जो पोरीफेरा था ना, पोरीफेरा के अंदर कैनाल सिस्टम पाया जाता था। पोरीफेरा के अंदर क्या पाया जाता था? कैनाल सिस्टम। और इस वजह से यहाँ पे जो फूड है ये इसके बॉडी के ऊपर जो पोर्स थे उस पोर्स के हेल्प से with the help of water enter करता था सर। अच्छा बेटा, फिर इसके अंदर सर ना लेयर्स थी, सर इसके अंदर लेयर्स थी सेल्स की, वो सेल लेयर क्या करती हैं, इस फूड पार्टिकल को जो यहाँ पे आया है, ये आया, ये सेल लेयर इस फूड पार्टिकल को अब्जॉर्ब कर लेती अंदर। ये जो फूड यहाँ पे था वो यहाँ आ जाता है। कैसे? ये जो यहाँ पे सेल दिख रही है सर, ये सेल इसको अब्जॉर्ब कर लेती और यहाँ अंदर ही डाइजेशन कर देती। इसलिए यहाँ पे होता था इंट्रासेलुलर डाइजेशन। याद आया? जब भी सेल के अंदर डाइजेशन हो जाएगा क्या बोलेंगे? Intracellular digestion. और सर यहाँ पे पता है, यहाँ पे तो आपको कुछ दिख ही नहीं रहा है, वहां पे तो कैनाल सिस्टम उसके हेल्प से हो रहा है। यहाँ पे सिलेंटेटा एंड टीनोफोरा में पता है क्या है सर, क्या है बच्चे? यहाँ पे इनके अंदर ना, इनके अंदर तो एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम बोलते थे ब्लाइंड सैक। अच्छा, फिर उस बैग के अंदर खाना जाता था। रिमेम्बर गाइस, याद आ रहा है? इस बैग के अंदर खाना जाता था। यहाँ पे एक ऐसी सिंगल ओपनिंग वाली चीज थी जहां पे खाना यहां से जाता था अंदर और यहां से वापस आता था। इसे हम बोलते थे ब्लाइंड सैक। यहां पे एक सिंगल ओपनिंग थी जो माउथ का भी काम कर रही थी और एनस का भी काम कर रही। हाँ, तो फिर सर यहाँ ब्लाइंड सैक के अंदर ना, यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इसके अंदर जैसे यहाँ पे इंट्रा है ना, यहाँ पे मोस्टली इंट्रासेलुलर हो रहा है।
बट यहाँ पे एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन भी स्टार्ट हो गया है। अच्छा तो यार इंट्रासेलुलर तो मैं समझ गया, इंट्रासेलुलर तो मैं समझ गया कि अच्छा ये अंदर जाए और यहाँ सेल के अंदर डाइजेस्ट हो जाए, आप इसे बोल देते हो इंट्रासेलुलर। बहुत बढ़िया बेटा, मैं समझ गया। जरा आप बताएँगे, जरा आप बताएँगे एक्स्ट्रा सेलुलर का मतलब क्या होता है? एक्स्ट्रा सेलुलर का मतलब क्या होता है? चलो मैं हटा ही देता हूं यहाँ, मैं प्लेटी हेलमिन्थीस को हटा देता हूं, हालांकि इनके अंदर ब्लाइंड सैक है, है ना, ब्लाइंड सैक है। तो चलो एक काम करते हैं, ब्लाइंड सैक रहने दो। अब इसको थोड़ा सा अच्छे से समझने के लिए आप लोगों को एक बार एनिमल किंगडम में विजिट करना पड़ेगा। दस मिनट का टॉपिक पढ़ाया होगा, देख लेना आप लोग खोल के। ब्लाइंड सैक हो गया, इंट्रासेलुलर हो गया, यहाँ पे सेल के अंदर भी होता है, यहाँ पे इंट्रासेलुलर भी होता है प्लस एक्स्ट्रा सेलुलर। यहाँ पे क्या होता है, इंट्रा और एक्स्ट्रा सेलुलर दोनों होता है। अब एक्स्ट्रा सेलुलर क्या होता है वो जरा समझते हैं। यहाँ पे क्या होता है, जैसे वहां पे सेल्स थी ना, यहाँ पे भी सेल्स की लेयर होगी, समझ लेना बेटा एक बार, यहाँ पे भी सेल्स की लेयर होगी, ठीक है। यहाँ पे जो फूड पार्टिकल आ रहा है वो फूड पार्टिकल यहाँ पे एक्स्ट्रा सेलुलर इंट्रा सेलुलर, यहाँ पे कुछ सेल्स तो हैं जो इस फूड को पकड़ ले रही हैं। क्या कर रही हैं, पकड़ ले रही हैं, दिखा रहा हूं। यहाँ पे सीन क्या है कि जो फूड पार्टिकल आया वो इसके अंदर गया, यहाँ डाइजेस्ट हुआ। यहाँ पे जब यहाँ पे डाइजेशन होता है, this is called as intracellular. समझेंगे, बस एक वर्ड को सिखाने के लिए कर रहा हूं, ये कंफ्यूजन कहीं से नहीं होना चाहिए। इंट्रासेलुलर, यहां पे कहानी क्या है कि ये जो सेल है ना, ये सेल अपना सिक्रीशन बनाती है, डाइजेस्टिव सिक्रीशंस, केमिकल्स बनाती है कुछ। ये क्या करती है, अपनी केमिकल्स बनाती है, ये अपनी केमिकल्स बनाती है और उस केमिकल को बाहर निकालती है। और ये जो केमिकल बाहर आया है, ये बाहर आया हुआ केमिकल फूड पार्टिकल को डाइजेस्ट करता है। इस कैविटी में इस वाले डाइजेशन को हम बोलते हैं extra. This is what is called as extracellular digestion. तो यहां हो गया इंट्रा और एक्स्ट्रा दोनों, क्लियर है बच्चे? लेकिन प्लेटी हेलमिन्थीज से मैं मार्क कर रहा हूं इसको, ब्लाइंड सैक है इसके अंदर, लेकिन प्लेटी हेलमिन्थीज से स्टार्ट हो जाता है एक्स्ट्रा सेलुलर।
ये भी करने की ज़रूरत इस प्लेटी हेलमिन्थीस से कैसा डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है? इस प्लेटी हेलमिन्थीस से स्टार्ट हो जाता है एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। क्या मैंने आपको सिखाया है कि जो चीज़ एक बार स्टार्ट हो जाएगी, जैसे यहाँ पे स्टार्ट हुआ इंट्रा, तो इंट्रा चला, फिर वो एडवांस होके एक्स्ट्रा आ गया, अब एक्स्ट्रा आ गया, आगे से एक्स्ट्रा, जो चीज़ एक बार स्टार्ट हो जाती है आगे वो चलती जाती है, सिखा रखा है बेटा। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, ये एक्स्ट्रा सेलुलर का डाइजेशन नीचे तक चलता जाता है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, हाँ उल्टा ये एडवांस होता जाता है। क्या हो जाता है? एडवांस होता जाता है। और जब हम आगे जाते हैं तो टिल कॉडेटा आपका यही चलने वाला है एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। एंड वहाँ पे हमने पढ़ा था कि यहाँ पे तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम आप देख रहे हो ये वाला, इसे ब्लाइंड सैक या इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। ये ब्लाइंड सैक मॉडल जो है ना, वो क्या है? इनकम्प्लीट। जब हम आगे बढ़ते हैं तो बॉडी के अंदर ऑर्केंट्रॉन कैविटी से एम्ब्रायोजेनेसिस के दौरान एक पाइप बनती है, ऐसी ऐसी सी पाइप बनती है, जिसे हम लोग याद करोगे, आपको याद आ जाएगा आगे कि जो अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम के हिसाब से tube with in tube plan पढ़ा था हमने। क्या पढ़ा था? Tube with in tube plan पढ़ा था। और ये tube with in tube plan जब हम ह्यूमन पढ़ रहे हैं ना, तो इसके अंदर भी है। ये इसके अंदर भी क्या है? Tube with in tube plan, mouth से शुरू, यही ह्यूमन के अंदर भी क्या पाया जाता है? यही प्लान है, ट्यूब विद इन ट्यूब। देखो, अरे डाइजेस्टिव कैनाल और बॉडी कैविटी के बीच में स्पेस पाया जाता है, याद करो यार, इसलिए बोलता हूं पीछे का पढ़ के रखोगे तो आपके समझने का बहुत आसान हो जाता है बेटा। याद करो, इसी जगह को तो बोलते हैं हम लोग सिलोमिक कैविटी। इसी जगह को तो हम लोग क्या बोलते हैं? सीलोम बोलते हैं। दिस प्लेस बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में जगह है, यस और नो? वही यहाँ पे प्लान क्या है? Tube with in tube plan, ऐसा ये ट्यूब है, समझेंगे। और इस ट्यूब के बाहर यहाँ पे पाई जाती हैं बहुत सारी सेल्स।
यहाँ पे मुझे आपको दो चीजें सिखा पाऊंगा मैं इससे, तो हम कर लेते हैं। हमने ये भी पढ़ा है कि जब ये ट्यूब विद इन ट्यूब जब वो बनता है, ट्यूब विद इन ट्यूब बनते समय यहाँ पे जो सेल्स की लेयरिंग होती है, जो सेल्स अरेंज होते हैं इसके चारों तरफ, यहाँ पे ये दो तरीके से इसकी ओरिजिन बात करूं तो दो तरीके की ओरिजिन होती है। इसका जो अपर पार्ट है, कभी-कभी कुछ के अंदर माउथ पहले बन जाता है, उन्हें बोलते हैं हाइपोस्टोमेट, याद आ रहा है? कहीं पे एनस पहले बन जाता है, उन्हें बोलते हैं ड्यूट्रोस्टोमेट। हम बात कर चुके हैं, आपको पढ़ा रखा है पूरा एनिमल किंगडम, इसकी जरूरत यहाँ पे नहीं है हाइपो और ड्यूट्रो की। आप बस ये समझ लो कि जब इसकी ओरिजिन होती है ना, तो इसका जो इनिशियल पॉइंट है, बच्चे बहुत ध्यान से सुनना, ये आपके लिए जरूरी है। हाइपो और ड्यूट्रो वहां पढ़ लिया एनिमल किंगडम में, सवाल आजकल आते नहीं उस पर, है ना। अगर आप देखते हो तो इसका ऊपर वाला हिस्सा जो है, सम पार्ट ऊपर का और सम पार्ट नीचे, मतलब मेनली ऊपर और नीचे का जो इनिशिएशन पार्ट है और एंडिंग पार्ट है, जो इसका शुरू होने वाला पार्ट है, जो एंडिंग पार्ट है, इनिशियल पार्ट और ending part is both, this both is made up of ectoderm. This both is made up of ectoderm and the this part, जो बीच वाला पार्ट है, this is made up of endoderm. Ectoderm और एंडोडर्म। और यहाँ पे जब हम बात करते हैं इस ट्यूब विद इन ट्यूब प्लांट की, तो इसकी जो अपर ओपनिंग है, जहां से फूड की एंट्री होती है, दिस ओपनिंग जहां से क्या होती है, एंट्री ऑफ फूड होती है, this is called as mouth, this is called as mouth. और ये ओपनिंग जो दूसरी ओपनिंग जहां से अनडाइजेस्टेड पार्ट निकलता है, this is called as ए। इस पूरे पाइप के अंदर फूड पार्टिकल आता है, देखेंगे और समझेंगे कि क्या हो रहा है। यहां से तो फूड है, ये फूड आया यहाँ, ये जो फूड है ना बाहर वाला, ये फूड आया कॉम्प्लेक्स फॉर्म में यहाँ। What is this? This is complex food जो हमने बाहर से लिया। जब ये कॉम्प्लेक्स फूड यहाँ अंदर आता है तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे सेल्स पाई जा रही हैं। इन सेल्स से होता है इन सेल्स से क्या होता है, सिक्रीशन होता है। और ये सिक्रीशन आता है और इस डाइजेस्टेड पार्ट के, सॉरी, इस फूड पार्टिकल के ऊपर ये केमिकल्स आके अटैच हो जाए।
और अटैच होके इसको डाइजेस्ट करना शुरू करते हैं। अब देखो ये फ़ूड पार्ट में थोड़ा सा आगे लेके जा रहा हूँ। अब ये पहले जैसा गोल नहीं है, क्योंकि इसका कुछ पार्ट क्या हो गया है, डाइजेस्ट हो गया है। यहाँ से भी कुछ डिफरेंट केमिकल्स निकल रहे होंगे, आप समझ रहे हैं? मतलब यहाँ पे एक चीज और दिख रहा है कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से डिफरेंट डिफरेंट केमिकल्स निकल रहे हैं। अरे हाना दे दे यार बेटा, हाना दे दे। और ये भी आएँगे और ये भी इसके चारों तरफ चिपक गए और इसको डाइजेस्ट करेंगे। यस और नो? अब मैं इस फूड पार्टिकल को और नीचे लेके जाता हूं। यहाँ पे भी कुछ केमिकल्स रिलीज, और यहाँ से जो केमिकल रिलीज <coughs> सॉरी वो भी इस पे चिपके, उन्होंने भी डाइजेस्ट किया। क्लियर बच्चे? और डाइजेस्ट होने के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड पार्ट है वो आ जाता है लास्ट वाला। क्लियर? ये इतना लेके आए थे, देखो घटता गया घटता गया, सिर्फ इतना सा बचा है। ये अनडाइजेस्टेड फूड पार्ट ये आ जाता है बाहर। ये कहाँ आ गया? बाहर आ गया, outside. What is this? This is undigested food. Got it बेटा? तो इस पूरे प्रोसेस में क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ केमिकल्स निकल रहे हैं जो इनको डाइजेस्ट कर रहे हैं। फूड पार्टिकल इस पाइप के अंदर आगे बढ़ता जा रहा है। शायद अब आप लोगों को दिख भी गया कि हाँ यार केमिकल रिलीज हो रहे हैं। यस और नो? ह्यूमन के अंदर भी तो ऐसा ही है, डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स हैं जहां से केमिकल रिलीज हो रहा है, केमिकल रिलीज हो रहे हैं और यहां से ये खाना आगे जा रहा है और लास्ट में अनडाइजेस्टेड पार्ट निकल आता है बॉडी के बाहर। क्लियर है बेटा? This is what is called as tube within tube plan. इसे क्या बोल रहे हैं हम लोग? Tube within tube plan. और आपको बताऊं, यहाँ पे डाइजेशन होता है इसी तरीके से ह्यूमन के अंदर, ट्यूब विद इन ट्यूब प्लान में। यहाँ पे एक अच्छा सा सवाल बनता है और हम ये हर चैप्टर के साथ डील करेंगे, है ना। एंड में तो हम ये भी बताऊंगा आपको जब रिप्रोडक्शन पढ़ाऊंगा कि जब एम्ब्रायोजेनेसिस होती है तो कौन से लेयर से क्या बनती है, बट हर चैप्टर में भी हमें ये सेपरेटली पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ से जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम को देखते हैं तो हमें एक बढ़िया सा पॉइंट समझ में आता है, और ये बहुत अच्छा सवाल है, डायरेक्टली अगर पूछा जाए तो digestive system is of origin. Digestive system की ओरिजिन क्या है, देख के बता दो यार।
Digestive system origin में आपको कैसा दिख रहा है? यहाँ से अगर मैं देख रहा हूँ तो मुझे तो ये दिख रहा है एक्टो और एंडो से मिलके बना हुआ। यस और नो? हम बोलते हैं एक्टो एंडोडर्मल। एक्टो एंडो बोलूं? नहीं, आ, आसान कर देता हूं आपके लिए, एंडो एक्टोडर्मल इन ओरिजिन। पता है क्यों? क्योंकि मैंने बोला इसके शुरुआत वाला हिस्सा और इसके एंड वाला हिस्सा, सिर्फ वही हिस्से एक्टोडर्मल है। क्लियर है? सिर्फ यही हिस्से। लेकिन अगर आपसे एक ही ऑप्शन पूछ कि नहीं एक ही बताओ, पूछा गया है एक बार, है ना, तो यहाँ से आप क्या पूछ कर लोगे, आपको ज्यादा क्या दिख रहा है यहाँ पे, एंडो वाला हिस्सा, मेजर पॉइंट, तो आप वहां पे एंडो लिखते हैं। तो डाइजेस्टिव सिस्टम की ओरिजिन कैसी है, ये बात हो गई। बातों बातों में ये भी बात हो गई कि ह्यूमन के अंदर ऐसी ट्यूब है, एक कैनाल है, इस ट्यूब को, इस कैनाल को, जो पाइप यहाँ पे है, this canal is called as digestive canal. आप इसको क्या बोलते हो? आप इसे डाइजेस्टिव या एलिमेंट्री कैनाल बोलते हो। आप इसे क्या बोलते हो? डाइजेस्टिव या एलिमेंट्री कैनाल बोलते हो। गॉट द पॉइंट? क्लियर है बच्चे? ऐसे ही पाइप है, tube within tube, this is called as alimentary canal. और ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल की बात करूं तो यही स्ट्रक्चर अगर मैं ह्यूमन में बताऊं तो यहाँ पे मैं पार्ट्स भी बताता हूं आपको सारे के सारे पार्ट्स ऑफ डाइजेस्टिव। यहाँ पे ये क्या हो गई? ये हो गई इस पर्सन की लिप्स, है ना। लिप्स आप पहचान पाओ इसलिए पिंक लिप्स कर देता हूं मैं। पिंक लिप्स आप लोग ज्यादा पहचानते हो ना, ये ले लो। ये क्या हो गया पर्सन की। और ये जो ओपनिंग है, यहाँ पे एक ओपनिंग है, दिस ओपनिंग इज कॉल्ड है माउथ।
क्लियर बच्चे? इस माउथ लाइक ओपनिंग यहां से स्टार्ट होता है ऐसा। द फर्स्ट वन स्ट्रक्चर, इसे आप बोलते हो बकल कैविटी। क्या बोलते हो? बकल कैविटी। अभी बनाऊंगा, पहले एक बार पूरा ट्रैक दिखाऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा, बट एक बार देखो कि आपके खाने के सिस्टम में क्या-क्या चीजें हैं। स्टार्ट हुआ माउथ से, कहां से स्टार्ट हुआ? माउथ से। माउथ के बाद आ गई, बाद आ गई आपकी क्या? बकल कैविटी। इस बकल कैविटी के बाद इस बकल कैविटी के बाद आप आगे बढ़े तो आपको एक लंबी सी पाइप मिलती है, एक स्ट्रेट ट्यूब मिलती है। बकल कैविटी के बाद straight tube, oesophagus. What is this? Oesophagus. मैं tube with in tube pattern पे बना रहा हूं, मैं ऐसा नहीं बना रहा, मैं ऐसा नहीं बना रहा, ये ये नहीं बना रहा। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ से भी अगर देखेंगे ये पूरे पार्ट्स दिए हैं, ये माउथ है, यहाँ पे पाइप दिखाई गई है अंदर। मैं ये वाला स्ट्रक्चर नहीं बना रहा जो किताबी है, नहीं, मैं वो स्ट्रक्चर बना रहा हूँ जिससे आपको समझ में आएगा कि कहाँ से क्या जाना है। समझ में आ रहा है? Buccal cavity, buccal cavity, mouth opening हो गई, buccal cavity, after that pharynx region आएगा इसी में। यहाँ पे भी ये भी बना देता हूँ, फैरिंक्स, फैरिंक्स के बाद इसोफेगस। ये सारे पार्ट्स इस सीक्वेंस में आपको नाम होने याद होने चाहिए। इसोफेगस, इसोफेगस से आगे बढ़े, हमारा आ गया क्या? स्टमक वाला पार्ट, पेट। स्टमक थोड़ा मोटा पाइप बना दो ना, लगना चाहिए पेट है। और ये तो मान लो फिर भी मेरा पेट है तो बड़ा ही बनेगा, यस और नो? मेरा पेट है तो बड़ा ही बनेगा ना यार। ये देखो, तुम लोग कुछ नहीं बोलते, तुम लोग बुरा मान जाते हो यार। तुम लोग बच्चे बड़े भावुक होते हैं, इमोशनल होते हैं, सर हमें ऐसे बोल दिए तो यहाँ पे ना ये सर ये मौका भी नहीं देते आपको, मैं अपना ही मजाक बना लेता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये लो, buccal cavity, pharynx, oesophagus, stomach. Stomach के बाद आता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। स्टमक के बाद आता है यहाँ पे एक हाईली क्वाइल्ड ट्यूब।
एक ऐसा हाईली क्वाइल्ड ट्यूब आता है। What is this? This is small in this is small intestine. इस स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद आता है थोड़ा कम कॉइल्ड लार्ज लार्ज इंटेस्टाइन। ये हो गया। ये है आपके बॉडी का आपका एलिमेंट्री कनाल। माउथ से शुरू हुआ और देखो कहाँ कहाँ तक गया। क्लियर है? यहाँ पे तो बकल कैविटी, फैरिंग्स, ये सब पार्ट आपने देख लिया। यहां से this opening is called as anus. यहां से जो रिमेनिंग पार्ट है बाहर चले। बट जैसा कि मैंने बताया कि आप जो पूरी कहानी पढ़ रहे हैं, यहाँ पे दो प्रोसेस से डाइजेशन होता है। दोनों दो प्रोसेस से डाइजेशन होता है। एक हो रहा है मैकेनिकल प्रोसेस, एक हो रहा है बायोकेमिकल प्रोसेस। अरे हाँ ना बोल दे फटाफट यार। एक हो रहा है मैकेनिकल, एक हो रहा है बायोकेमिकल प्रोसेस। और आपने बोला कि यहाँ पे डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट हो गया? डाइजेशन स्टार्ट हो गया माउथ से ही। क्लियर है बच्चे? तो हम सीखेंगे कि इस पूरे पाइप में कहाँ पे कैसे डाइजेशन के प्रोसेस में बायोकेमिकल हेल्प हो रहा है, कहाँ से यहाँ पे चल रहा है आपका मैकेनिकल। तो एक एक पार्ट को हम डील करेंगे। बट मैं आपको ना जब पार्ट्स बता रहा हूं तो बेटा मैं बताना चाह रहा हूं आपको कि इस पाइप के और इनके सराउंडिंग में जो सेल्स हैं उनके अलावा कुछ जगहों पे कुछ अलग से केमिकल सिक्रीटिंग ग्लैंड्स भी होती है, है ना। कहां कहां पे ग्लैंड्स होती हैं, जैसे बकल कैविटी में, मैं ग्लैंड्स का नाम अलग से मेंशन कर रहा हूं और ये प्रॉपर हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे बकल कैविटी में आपको ग्लैंड्स मिले। यहाँ पे आपको ग्लैंड्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। ईसोफेगस में कोई ग्लैंड्स नहीं है। स्टमक के अंदर आपको मिलेंगे, यहाँ पे भी हमें ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर पढ़ना पड़ेगा, गैस्ट्रिक ग्लैंड। क्या पढ़ने पड़ेंगे आपको यहाँ पे? गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। दूसरा।
<coughs> जो बायोकेमिकल सिक्रीशन कर रहे होंगे। स्मॉल इंटेस्टाइन में यहाँ पे आपको बॉडी के सबसे बड़े ग्लैंड के बारे में पढ़ना पड़ेगा, दैट इज क्या पढ़ना पड़ेगा? लीवर। जो बाहर से ग्लैंड्स आ रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं, मैं चाहूं तो अभी गैस्ट्रिक ग्लैंड को भी हटा ही सकता हूं, है ना। जो एक्सटर्नल ग्लैंड्स है, इंटरनल स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहा मैं, एक्सटर्नल बोल रहा हूं ना, तो एक अभी इसको भी हटा लो। तो हमें ग्लैंड्स पढ़ने पड़ेंगे। Digestive system is made up of alimentary canal and associated glands with it. ये सब डाइजेस्टिव सिस्टम के पार्ट हैं। तो ये बाहर से आपको दो जगह पे ग्लैंड्स पढ़ने पड़ेंगे, पढ़-, पढ़ने पड़ेंगे। लीवर के साथ मैं यहाँ पे गॉल ब्लैडर भी मेंशन कर देता हूं, भाई चलेगा मेरे को, समझेंगे पूरी बात समझेंगे। लीवर के साथ साथ मैं गॉल ब्लैडर भी मेंशन कर देता हूँ, वो भी यही है। क्लियर बच्चे? तो अगर मैं डाइजेस्टिव सिस्टम के पार्ट्स की बात करूं तो कहां से शुरू किया हमने? हमने शुरू किया बकल कैविटी से, माउथ, एंटीरियर ओपनिंग। अच्छा ये भी लिख देता हूं ना, मजा आएगा फिर तो। Anterior opening, what is this? Anterior opening and this is posterior opening. Yes और नो? और एंटीरियर पोस्टीरियर का लफड़ा पता है क्या होता है? यहां पे देखो, वो बोलेंगे oesophagus is anterior to stomach, सही बात है। Stomach is posterior to oesophagus and anterior to small intestine. ऐसे स्टेटमेंट बना देते हैं, आप फंस जाते हो। इसलिए एंटीरियर पोस्टीरियर याद रखना। ये हमारी बॉडी के अंदर मैंने ऐसे सीधा बनाया है, ये हमारी बॉडी के अंदर कैसे है? ऐसे। ये मैंने सीधा बनाया क्यों है? ताकि मैं आपको ये सिखा सकूं, मैं आपको ये बता सकूं कि बेटा यहाँ पे ये है माउथ, इस ओपनिंग को आप माउथ बोल रहे हो, यहां से माउथ में बकल कैविटी के थ्रू यहां से खाना आ रहा है, बहुत ही बड़ा हो गया। यहाँ पे जो खाना आ रहा है वो इस पूरे पाइप में जा रहा है। आगे कैसे जाता है वो भी सिखाता हूँ, क्योंकि मैंने आपको बोला यहाँ पे मसल्स हैं, ध्यान से सुनना। ये जो खाना यहाँ आया, जब भी खाना यहाँ पे आता है ना, देखो क्या होता है, इसके आसपास की जो मसल्स हैं वो मसल्स के अंदर सिग्नल आता है और वो मसल यहाँ से ऐसे ऐसे ही दब जाता है। तो क्या होता है, खाना प्रेस होके आगे बढ़ा और खाना आ गया यहाँ से, प्रेशर पड़ा यहाँ पे।
जैसे ही फ़ूड इस प्रेशर से यहाँ आया, फिर से नर्वस सिस्टम जुड़ा होगा, मैंने कंट्रोल कोऑर्डिनेशन की बात कर ली है, यहाँ से इस मसल का मूवमेंट, खाना फिर यहाँ से भी भागेगा। तो ये जो मस्कुलर मूवमेंट है ना ऐसा, इसी मस्कुलर मूवमेंट को बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। बस मुझे दिखाना था एक बार इस पूरे पाइप में, ये जो मूवमेंट है ना मसल का, ये वाला, this is called as peristaltic peris peristalsis. This movement is called as peristalsis. Clear है? और आपको एक चीज मैंने पहले ही बता दिया है कि खाना आगे बढ़ता जा रहा है और हर जगह पे यहाँ पे क्या है, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी की सेल्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज हैं, क्योंकि टिश्यूज से मिलके एक ऑर्गन बना है। ये खाना आगे बढ़ता जा रहा है और इनका सिक्रीशन यहाँ से निकल निकल के इस बढ़ते हुए खाने को डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में डिफरेंट डिफरेंट डाइजेस्टिव एंजाइम से इसको डाइजेस्ट कर रहा है। क्लियर? तो ये हो गया पेरिस्टालसिस जो मैकेनिकल प्रोसेस है, और ये हो गए आपके बायोकेमिकल प्रोसेस। दिखा? तो इस तरीके से मैकेनिकल और बायोकेमिकल प्रोसेस से डाइजेशन का प्रोसेस होता रहता है इस पूरे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में, और एंड में डाइजेस्टेड पार्ट बॉडी के बाहर, सॉरी डाइजेस्टेड फूड अब्जॉर्ब कर लिया जाता है और अनडाइजेस्टेड पार्ट बॉडी के हमारे पास जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो क्या जाता है, बाहर चला आता है। पार्ट्स क्लियर हो गए बेटा, कौन कौन से पार्ट्स हैं? और अगर आप अपनी एनसीईआरटी देखोगे तो आपकी एनसीईआरटी लिखती है कि digestive system is consist of alimentary canal, जिसके ये डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हो गए आपका, यहाँ पे buccal cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, ये सारे पार्ट्स हो गए। एंड एसोसिएटेड ग्लैंड्स, ग्लैंड्स भी दिखा दिया मैंने, बकल कैविटी की कुछ ग्लैंड्स है यहाँ पे, और यहाँ पे हो गए लीवर और गॉल ब्लैडर। इनके अलावा अगर आप सीखोगे, आप आगे चलूंगा, बोलूंगा ग्लैंड्स बेटा वो कोई सा भी स्ट्रक्चर होगा, ग्लैंड्स क्या होते हैं, वो कोई सा भी स्ट्रक्चर होगा जो कोई केमिकल स्टिमुलेटर निकाल रहे हैं, मतलब कोई भी वो स्ट्रक्चर जो ऐसा कोई केमिकल निकाल रहा है जो किसी रिएक्शंस को, किसी रिएक्शन को कंट्रोल कर रहा है कैसे भी, आप उसे ग्लैंड्स बोलेंगे। तो हम वहां पे सीखेंगे कि इनके अंदर भी ना ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, इनकी कुछ सेल्स ही ग्लैंड्स का काम करेंगी, वो हम लोग देखेंगे आगे। बट अभी digestive system is consist of alimentary canal, main तो ये पाइप हो गई एलिमेंट्री कैनाल, और उसके साथ एसोसिएटेड ग्लैंड्स का, है ना, आप पढ़ोगे एनसीईआरटी में ऐसा मिल जाएगा।
हम यहाँ पे एक बात और करना चाहता हूं मैं आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट, कि जब भी आप बात करते हैं फूड की, क्योंकि आप पढ़ रहे हैं डाइजेशन, तो डाइजेशन में आप क्या कर रहे हो, फूड इंटेक कर रहे हो। फूड के जो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं वो होते हैं आपके carbohydrate, complex carbohydrate, complex protein. Clear है बच्चे? देखो आप जरा समझना कि ग्लैंड्स और ये मिल के करेंगे क्या, करेंगे क्या ये कि जब आप यहां से ले रहे होगे कॉम्प्लेक्स फूड, इस कॉम्प्लेक्स फूड के जो कंपोनेंट्स होंगे ना, इस कॉम्प्लेक्स फूड के कंपोनेंट्स होते हैं जनरली क्या-क्या चीजें, देखो जरा, इसके अंदर है कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, इसके अंदर होता कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, इस फूड के अंदर है कॉम्प्लेक्स फैट्स, और आप अपने फूड के अंदर ही फूड के साथ और क्या चीजें लेते हो, आप अपने फूड के साथ इनके अलावा लेते हो, ध्यान से देखना, कुछ मिनरल्स जो आपके, जो आप वाटर इंटेक कर रहे हो उस पानी में है, के साथ मिलती हैं आपको, और साथ ही साथ पानी, है ना। जनरली हम फूड उस कंपोनेंट को बोलते हैं जिससे हमें एनर्जी मिलती है, जिससे हमें क्या, हम खाना जब खा रहे हैं तो हम खाने में ये सब ले रहे हैं, लेकिन एनर्जी जिससे मिलती है ना उसे बोलते हैं हम फूड। तो हमें एनर्जी तो मेनली इन चीजों से मिलनी है, हमें एनर्जी क्या होनी है, इन चीजों से मिलनी, और इन कॉम्प्लेक्स चीजों को हम डाइजेस्ट कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, इन कॉम्प्लेक्स चीजों को कर रहे हैं हम डाइजेस्ट। और जब हम इनको डाइजेस्ट कर रहे हैं तो इनके डाइजेशन से हमें मिल रहे हैं इस कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस के जगह पे सिंपल कॉम्प्लेक्स फूड दिया था, ये कन्वर्ट हो जाता है सिंपल फूड। सिंपल फूड में क्या मिलता है देख लो, बस सिंपल सी बात है, बहुत आप पढ़ चुके हो, बायोमोलिक्यूल पढ़ा चुका हूं। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट से आपको मिल जाएंगे यहाँ पे सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स, सिंपल कार्बोहाइड्रेट, आप बोल दो सीधे सीधे मोनोसैकेराइड। क्या मिल जाएगा? मोनोसैकेराइड। कॉम्प्लेक्स प्रोटीन से आपको मिल जाएंगी अमाइनो एसिड। प्रोटीन के डाइजेशन से क्या मिल जाएगी? अमाइनो एसिड। आप देखो सबके मोनोमर फैट एंड लिपिड से मिल जाएगा आपको यहाँ पे फैटी एसिड्स एंड क्या मिलते हैं आपको? फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल्स। ये चीजें आपको यहाँ क्लियर है बच्चे? इन सब चीजों से आपको क्या मिल जाता है? Fatty acid, glycerol, complex carbohydrate, amino acid, ये सब चीजें मिल जाती हैं। ये, ये हमारा एक्चुअली में दीज आर द न्यूट्रिएंट्स। ये जो चीज मिली है ना, ये, ये है हमारी न्यूट्रिएंट्स जिनसे हमें, जिनको हम ऑक्सीडाइज करेंगे, जिनका हम क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन करेंगे, और इनके ऑक्सीडेशन से आप यहाँ पे लिबरेट करोगे एनर्जी। आपको यहाँ से क्या गलती क्लियर बच्चे? तो फूड हम लेके क्या कर रहे हैं, एनर्जी निकाल रहे हैं। डाइजेशन कैसा प्रोसेस है सीख चुके हैं। बेसिकली ये कहानी लिखा क्यों मैंने, ये कहानी मैंने लिखा क्यों, इसका भी पर्पज है। आपकी एनसीईआरटी में एक लाइन है जहां पे चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, फर्स्ट पैराग्राफ में एक लाइन लिखी हुई है कि जब आप डाइजेशन करते हैं, जब आप फूड को डाइजेस्ट करते हैं, तो डाइजेशन में यहाँ पे वाटर जो है, इस वाटर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। वाटर प्ले का इंपॉर्टेंट रोल दो चीजें करती है। क्या कि ये जो फूड आ रहा है, इस फूड को डाइजेस्ट करने के जो बायोकेमिकल्स होते हैं, याद करो दो मेथड यहाँ पे भी हमने इन्वॉल्व किया था कि डाइजेस्ट करने के लिए दो चीजें चल रही हैं, एक चल रही है मैकेनिकल प्रोसेस चल रहा है बेटा, और दूसरा यहाँ पे चल रहा होता है मैकेनिकल प्रोसेस के साथ साथ बायोकेमिकल। तो बायोकेमिकल प्रोसेस के अंदर जितने भी यहाँ से केमिकल्स निकल रहे होते हैं, ये सभी हाइड्रोलेजेस कैटेगरी में आते हैं। एंजाइम के हाइड्रोलेजेस या बोल दो, ये सब क्या होते हैं, ये सब होते हैं हाइड्रोलिटिक एंजाइम। क्या होते हैं ये? हाइड्रोलिटिक एंजाइम। और ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स काम कब करेंगे? जब इनके पास वाटर होगा, है ना। आपकी एनसीईआरटी एक पूरी लाइन लिखती है, water play a very important role.
Very important role. क्या कि एक तो यहाँ पे आप देख रहे हो water play a very important role, play a major role in catabolism. जानबूझ के लिख रहा हूं, आपकी एनसीईआरटी ने लिखा है मेटाबॉलिज्म, बट मुझे पता है कि बच्चों को अब एक चीज समझ में आ चुकी है कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस दो टाइप की है, एक जहां पे कुछ बन रहा है मेकिंग रिएक्शन, और एक जहां पे कुछ टूट रहा है ब्रेकिंग रिएक्शन। यस और नो? एक मेकिंग रिएक्शन, एक क्या हो गया ब्रेकिंग रिएक्शन। तो यहाँ पे मेजर रोल प्ले करता है इन कैटाबॉलिज्म। क्यों? क्योंकि कैटाबॉलिज्म यानी मेटाबॉलिक रिएक्शन जो यहाँ पे चल रही है वो टूट ही तो रहा है, कॉम्प्लेक्स को सिंपल में तोड़ रहे हैं, तो ये कैटाबॉलिक प्रोसेस हुआ, यस और नो। तो वाटर यहाँ पे इस कैटाबॉलिक प्रोसेस में हेल्प कर रहा है। कैसे? क्योंकि जितने भी एंजाइम हैं वो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, वो वाटर के प्रेजेंस में ही काम करते हैं। अरे बोलो ना यार, play a major role in catabolic या metabolic reaction and also prevent dehydration of body. आपकी बॉडी को डिहाइड्रेट होने से भी बचाता है। क्यों? इससे क्या होगा? अरे पढ़ रखा है हमने कि हमारी बॉडी के सभी सेल्स लिविंग स्टेज में तभी होंगी जब मेटाबॉलिक रिएक्शन चलेंगी। मेटाबॉलिक रिएक्शन चलने की जगह क्या है? साइटोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म का मेजर कंपोनेंट क्या है? वाटर। तो हमारा जो वाटर आ रहा है वो यहाँ पे डाइजेशन प्रोसेस में तो हेल्प कर ही रहा है, वो यहाँ पे डाइजेशन प्रोसेस में तो हेल्प कर ही रहा है। क्यों? कैसे हेल्प कर रहा है? क्योंकि जितने भी एंजाइम्स हैं वो क्या है नेचर में? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं, ये वाटर के प्रेजेंस में काम करेंगे। एक तो यहाँ से काम कर रहा है, दूसरा वो हमारी बॉडी को डिहाइड्रेशन से भी क्या कर रहा है? बचा रहा है। मिनरल्स का क्या काम है? मिनरल्स से भी हमें एनर्जी नहीं मिलती, तो हम मिनरल्स क्यों लेते हैं ये भी सीखेंगे। वाटर लिखो और मिनरल छोड़ दो। अब एक बात तो मैं तो नहीं छोड़ूंगा, these are metabolic regulator. Minerals यहाँ पे कैसे काम करते हैं? मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स के जैसे, बहुत सारे मेटाबॉलिक रिएक्शंस को रेगुलेट करते हैं। तो हम खाने में जो कुछ भी ले रहे हैं ना, दाल चावल रोटी सब्जी के साथ जो कुछ भी खा रहे हैं, वहां पे हम पानी भी ले रहे हैं, मिनरल्स भी ले रहे हैं। मिनरल्स मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स के जैसे काम करते हैं और पानी अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अब आप अगर एनसीईआरटी का फर्स्ट पेज पढ़ रहे हो, अपने इस चैप्टर का फर्स्ट पेज, तो वहां पे कहीं पे कोई डाउट आपको नहीं आना है और सब चीज क्रिस्टल क्लियर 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 एकदम समझ में आएगी।
क्लियर है बच्चे? सुनेंगे। अब हमें जब पढ़ना है, देखो आपकी एनसीईआरटी में दो तरीके से चैप्टर दिया गया है। एक बार चैप्टर की पूरी एनाटॉमी दी गई है। एनाटॉमी का मतलब कि ये पूरे स्ट्रक्चर को एक एक बार एक्सप्लेन किया गया है। एक बार बकल कैविटी की बात कर रहे हैं कि बकल कैविटी के अंदर कौन कौन से स्ट्रक्चर्स हैं, कैसे बकल कैविटी का पूरा फॉर्मेशन होता है। फिर वो इसोफेगस की बात कर रहे हैं, फिर वो स्टमक की बात कर रहे हैं, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन की बात कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं करूंगा कि पहले सारे स्ट्रक्चर्स पढ़ा दूं फिर पढ़ाऊं कि कहां पे डाइजेशन से क्या हो रहा है। नहीं, हम कैसे पढ़ेंगे, हम इस चैप्टर को ऐसे पढ़ेंगे कि एक पार्ट लिया, जैसे बकल कैविटी लिया, तो इसके सारे स्ट्रक्चर्स पढ़ लिए, प्लस यहां पे डाइजेशन का क्या मैकेनिज्म है, कैसे प्रोसेस चल रहा है, मतलब हम हर पार्ट के साथ साथ फिजियोलॉजिकल फंक्शंस भी पढ़ते जाएंगे। एनसीईआरटी में ऐसा नहीं दिया है। एनसीईआरटी में पहले एनाटॉमी एक्सप्लेन किया है, पहले एक एक स्ट्रक्चर्स को एक्सप्लेन कर दिया है, फिर वो बोल रहा है कि यहाँ पे डाइजेशन कैसे होता है, ऐसा एक्सप्लेनेशन दिया। तो हम ऐसा नहीं करेंगे बच्चे, हम क्या करेंगे, हम प्रॉपर हम प्रॉपर सभी चीजों के साथ साथ एक एक स्ट्रक्चर पढ़ते पढ़ते ही उस स्ट्रक्चर में क्या मैकेनिज्म चलता है वो भी पढ़ते जाएंगे एक साथ। क्लियर है? आइए तो हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने डाइजेशन के लिए जो सबसे पहला हिस्सा है, दैट इज माउथ। माउथ से कहानी शुरू करते हैं, जरा देखें आपके एनसीईआरटी में लाइन लिखा हुआ है कहीं ना, पहला हेडिंग बनाता हूं मैं, माउथ बकल कैविटी। जब मैं बात कर रहा हूं माउथ एंड बकल कैविटी की तो आपके एनसीईआरटी की लाइन लिख रहा हूं, जरूर कहीं ना कहीं लिखा है, आप पढ़ेंगे मिल जाएगा। Mouth is the anterior most, mouth is anterior most opening of digest. Mouth क्या है? Mouth is anterior most opening of digestive. Digestive system की जो सबसे एंटीरियर मोस्ट ओपनिंग होती है, that opening is called as mouth. इसे क्या बोलते हैं? माउथ। अच्छी बात यह है कि हमें सोचना नहीं है, अरे सब लोग अपना मुंह लेके बैठे हो ना, सब लोग लेके बैठे हो, नहीं लेके बैठे हो, तुमने कहीं और रख रखा है तो मेरा तो दिख रहा होगा, हाँ थोड़ा गंदा है बट समझ में आ जाएगा, देखोगे तो समझ में आ जाएगा, है ना। देखो जब बकल कैविटी की बात करें तो दैट दिस बकल कैविटी या सॉरी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, एलिमेंट्री कैनाल की, तो उसकी स्टार्टिंग कहां से होती है? माउथ से। ये जो ओपनिंग है, जब मैं बोल रहा हूं This opening, this अब ये सबसे पहली स्टार्टिंग में इंटीरियर पार्ट की तरफ है, एंटीना की तरफ है क्या? This starting, this opening is called as mouth. इसी को क्या बोलते हैं बेटा? माउथ बोलते हैं। और जब हम माउथ की बात कर रहे हैं तो हम माउथ को ओपन और क्लोज कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे इस माउथ को गार्ड करने के लिए, जब हम चाहेंगे माउथ बंद, जब हम चाहेंगे माउथ ओपन, समझ में आया? हमारे पास we have movable lips for the opening and closing of mouth. Mouth is guard by, mouth is guarded by movable upper and lower lips. इस माउथ की ओपनिंग एंड क्लोजिंग को रेगुलेट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे मूवेबल गार्ड पाया जाता है, upper and lower lip. Mouth is guarded by movable upper and lower lips which regulate opening and closing. कब खोलना है कब बंद करना है, इस मूवेबल लिप्स के हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग को हम गार्ड कर सकते हैं। यस और no, with the help of movable lips, lips पाई जाती है। और जैसे आप इस लिप्स के अंदर जाते हैं आपको एक खाली जगह दिखती। आप जैसे ही लिप्स के अंदर जाते हैं आपको एक खाली चैम्बर मिलता है, एक जगह मिलता है, that is called as cavity. That cavity is buccal cavity. Just after the lips, just after the opening mouth, just after the opening mouth and lips, just by after the opening mouth and mouth and guard lips, a cavity is present. A cavity is present which is called as buccal cavity.
जैसे आप इसके अंदर जाते हो आपको एक जगह दिखती है, खाली जगह दिखती है, जिसे क्या बोलते हैं हम लोग, बकल कैविटी बोलते हैं। ध्यान से सुनना, जब मैं इस बकल कैविटी को देखता हूं, इस खाली जगह को देखता हूं, तो मुझे इसमें ना दो स्पेस दिखते हैं। जैसे अगर मैं ओपनिंग को देखूं, आप खुद भी देखो, अपने देखो आप खुद ही, मैं खुद दिखा भी रहा हूं आपको। अब मेरी मजबूरी है बेटा, यही चेहरा है मेरा, यही थोबड़ा है, आपको यही देखना पड़ेगा, कोई बात नहीं, थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, है ना। आप अज्यूम कर लो Kareena Katrina, whatever do you want, but अगर देखना है तो यही देखना पड़ेगा ना। तो सपने में तो कुछ भी सोच लो, बट हकीकत में मुझे ही देखना पड़ेगा आपको। या बेस्ट ऑप्शन है, आप अपना चेहरा भी देख सकते हो शीशा लेके। देखो जरा, बातें करो, मतलब सॉरी बातें नहीं करते, फटाफट चैप्टर बड़ा है, निपटाते हैं इसको। यहाँ ध्यान से देखिए, जब भी मैं अपने शीशे में अपने चेहरे को देखता हूँ और मैं, मैंने मुंह खोला, लिप्स ओपन किया, मुझे सबसे पहले अंदर घुसते जो जगह है ना, उसमें होठों के ठीक आगे, होठों के ठीक आगे पीले रंग के कम चमचमाते दांत दिखते हैं। अरे मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तुम लोग बुरा मत मानना, तुम्हारे सफेद चमचमाते दांत दिखते हैं ना, तुम लोग कोलगेट सेंसोडाइन वाले। यस और नो? क्या होता है, हमारा अच्छा सा दांत दिखता है सफेद रंग का चमचमाता हुआ, जो हम कभी अंधेरे में जाते हैं, टॉर्च नहीं होता है तो मोबाइल की फ्लैश लाइट नहीं जलाते हम, हम यूं कर देते हैं और दांतों से ही लाइट आ जाती। यस और नो? वो हमने क्या किया, जैसे हमने बकल कैविटी के अंदर झांकने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले दिखाई देता है हमें दांत। यस और नो? यानी जब भी मैं अपने बकल कैविटी के अंदर जाता हूं, बकल कैविटी जो कैविटी की बात कर रहे हैं, इसमें मुझे दांत दिख रहा है और दांत जो है टीथ पूरा मेरे यहाँ पे इस कैविटी के अंदर का एक हिस्सा बना रहा है और टीथ की वजह से जो कैविटी है वो दो हिस्से में बट गई। आप देखो, टीथ के हिस्से से, टीथ की वजह से जो कैविटी है वो दो हिस्से में बट गई है। एक तो इस लिप्स और टीथ के बीच में, वहां पे भी तो खाली जगह है जहां मैं अपने ये अभी जीभ घुमा रहा था, टीथ और लिप्स के बीच में भी तो खाली जगह है। अरे है या नहीं है? है ना एक जगह। तो मैं बकल कैविटी को जब देखता हूं तो मुझे समझ में आता है कि एक हिस्सा ऐसा है जो टीथ और लिप्स के बीच में खाली जगह है और एक हिस्सा है जो टीथ के बाद का खाली जगह है, जो लार्ज खाली जगह है, main central cavity. Yes और नो? तो buccal cavity can be divided into two parts. Buccal cavity को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। One is vestibular cavity, one is vestibular cavity and another one is Buccal cavity. एक बन गया वेस्टिबुलर कैविटी और एक बन गया बकल कैविटी। तो प्रॉपर, सॉरी बकल बोल रहा हूँ, बकल नहीं, बकल कैविटी तो कंप्लीटली को बोले, oral cavity. One is vestibular cavity, another one is oral cavity. ध्यान से सुने, एक हो गया vestibule region. This vestibular cavity is the space present between दांत से गालों के बीच में, दांत और गाल के बीच में भी तो जगह है, दांत और गाल के बीच में जो जगह है और दांत और लिप्स के बीच में जो जगह है, that space is vestibule, that is vestibular space या वेस्टिबुलर कैविटी। इस कैविटी का काम क्या है sir? Why this cavity is present over here? आप कभी भी जब खाना चबाते हो तो आप देखोगे खाना जैसे आप चबाया तो खाने का कुछ हिस्सा तो अंदर जा रहा है मेजर कैविटी में, लेकिन कुछ हिस्सा इधर आता है जिसको आप फिर से वापस अंदर लेके जाते हो, फिर चबाते हो, फिर कुछ हिस्सा आता है। तो एक तरीके से बोलते हैं कि जो वेस्टिबुलर कैविटी है ना, वो आपके फूड को टेम्पररीली स्टोर करता है। स्टोरेज मतलब खा रहे हो आप, अब स्टोरेज का मतलब उनको बड़े अच्छे से पता होगा, आपने देखा हो, देखा होगा बहुत सी जगहों पे ये ट्रेंड है, 80 चुटकी 90 ताल, सुना है? 80 चुटकी 90 ताल रगड़ के बीड़ा मुंह में डाल और फिर खैनी का देख कमाल, सुना होगा है ना। जो लोग सुबह सुबह लोग क्या बोलते हैं उसको, सूखा खाते हैं, कुछ तो सूखा बोलते हैं, हमारे यूपी बिहार में उसको सुरती बोलते हैं, इसके बिना उनको फुर्ती नहीं आती इसलिए इसको सुरती बोलते हैं। जो फुर्ती की शुरुआत करता है सुरती, अरे सुरती फुर्ती सूखा जो भी है, वो लोग क्या करते हैं, लिया दबा लेते हैं यहाँ पे। अरे वो टेम्पररी स्टोरेज नहीं है, ऐसा मत समझना कि यहाँ पे कुछ टेम्पररी स्टोर कर रहे हैं। जब आप फूड खा रहे हो, कोई भी खाना खा रहे हो और आप मैस्टिकेट करते हो तो उस खाने का कुछ ना कुछ हिस्सा थोड़ी देर के लिए यहाँ पे आता है, इसे आप वापस ले आते हो, मैस्टिकेट करते हो, वापस ले आते हो, मैस्टिकेट करते हो, दिन लास्ट में आप इनगल्फ कर जाते हो, उसे निगल जाते हो। यस और नो, उसे क्या कर जाते हो, निगल जाते हो। तो हम जब बात करते हैं ना यहाँ पे वेस्टिबुलर कैविटी की, तो ये जो स्पेस है इसके अंदर वही फूड जब आप चबा रहे हो तो वो आता है, फिर वापस ले जाता है। तो यहाँ पे बोलते हैं कि इस वेस्टिबुल, वेस्टिबुल का काम क्या है, टेम्पररी स्टोरेज ऑफ फूड।
क्या काम है बेटा इसका? Temporary storage of food. Got the point? यहाँ पे फूड टेम्पररी स्टोर होता है। कहाँ पे? टीथ और गम्स के, सॉरी टीथ और चीक के बीच में और टीथ एंड लिप्स के बीच में। Temporary storage of food, not that important, बस एक बात थी, खत्म हो गई। Oral cavity is the main cavity, this is main large central cavity. ये क्या होता है? मेन होता है, लार्ज सेंट्रल कैविटी होता है। जब हम ओरल कैविटी के अंदर देखते हैं, झांकते हैं, तो हमें क्या-क्या चीजें दिखाई देती हैं। जब हम ओरल कैविटी के अंदर झांकते हैं तो क्या-क्या चीजें दिखाई देती हैं। हमें इसके अंदर मिलता है टीथ, मतलब हम दांत जो बॉर्डर है, अब इधर उधर वो बीच का बॉर्डर है तो हम उसे मान लेते हैं कि वो ओरल कैविटी का ही पार्ट है। तो ओरल कैविटी में हमें क्या-क्या स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, जरा देख। यहाँ से एसोसिएटेड है एक तो टीथ। देखिए कि स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे हम जो बात कर रहे हैं। आप मुंह खोलिए, सबसे पहले आपको टीथ जो दिख रहा है ये पार्ट हो गया। इस टीथ के ठीक अंदर गए तो वो लार्ज सेंट्रल कैविटी, जिसकी जो रूफ और बेस को देखें तो अगर बेस हम देख रहे हैं ना, ओरल कैविटी का जो बेस है, ये base is made up of tongue, तो टीथ है और यहाँ पे क्या है, टंग है। टीथ हो गया, टंग हो गया। इसका जो रूफ है, ओरल कैविटी का जो रूफ है, that roof part is called as palate. Roof part को क्या बोलते हैं हम लोग? पैलेट बोलते हैं। ओरल कैविटी में क्या-क्या हिस्से आ रहे हैं जरा देखिए। ओरल कैविटी में टीथ है, इसके अंदर ओरल कैविटी, उसका बेस, टंग, टंग, इसका रूफ, पैलेट, इतने हिस्से यहाँ पे आते हैं। क्लियर है बच्चे? बट एक चीज आपको और याद रखनी है, मैंने बोला है कि हम सिर्फ फिजियोलॉजी, मतलब एनाटॉमी और फिजियोलॉजी अलग नहीं पढ़ेंगे, एक साथ पढ़ेंगे। मैंने बना के भी दिखाया कि ओरल कैविटी के साथ यहाँ पे आपको बकल कैविटी वाली ग्लैंड्स भी पाई जाती है, and these buccal cavity glands are called as salivary glands. इन्हें क्या बोलते हैं? एक तो ये स्ट्रक्चर्स हैं, प्लस इनके अलावा इनके साथ जो एसोसिएटेड ग्लैंड है दैट इज सैलिवरी ग्लैंड।
अरे आप लोग कुछ भी खाते पीते हो तो जो लार का सिक्रीशन होता है, जो सलाइवा का सिक्रीशन होता है, वो सिक्रीशन एक ग्लैंड्स के द्वारा हो रहा है। Those glands are called as salivary glands. इनको क्या बोलते हैं? सलेवरी ग्लैंड्स बोलते हैं। ये हेल्प करती हैं सलाइवेशन में, या क्या काम करती हैं, क्यों करती हैं, सब समझ में आएगा। पहले ये बता दो अपने बकल कैविटी के अंदर स्ट्रक्चर्स क्या क्या है वो समझ गए। जैसे मैं बात करता हूँ बकल कैविटी की, याद आता है कि यहाँ पे दो कैविटी है, एक छोटी कैविटी है जो दांतों के साथ होठ और गाल के बीच में है, और एक कैविटी है लार्ज सेंट्रल कैविटी जो अंदर के तरफ है। यस और नो? जो बीच वाली जो ये छोटी सी कैविटी है, इस कैविटी में हम टेम्पररी स्टोरेज ऑफ फूड करते हैं, और जो लार्ज सेंट्रल कैविटी है, दिस इज द कैविटी जहां पे हमें टंग, टीथ, पैलेट और सलेवरी ग्लैंड्स मिलते हैं। अब यहां पे क्या होता है उसके लिए हमें इन सबको पहले समझना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा, इन सबके फंक्शंस को प्रॉपरली समझना पड़ेगा। तो आइए हम बकल कैविटी के अंदर इन चीजों को एक-एक करके समझते हैं कि क्या होता है। तो एक चीज तो हमें पता है, दांत से हमने क्या किया, हमने खाने को कट किया, बाइट कट करते हैं दांत से। कट करने करते ही वो दांत, वो फूड पार्टिकल आ जाता है दांत से कटने के बाद हमारे ओरल कैविटी पे, और उस ओरल कैविटी में जैसे हम च्यू करते हैं, कुछ खाना आया यहाँ पे वेस्टिबुलर कैविटी में, वापस ले गए। वापस कैसे लेके जाते हैं? With the help of tongue. Tongue movement के हेल्प से, या आपका चीक के अंदर जो बकुलेटर मसल है, नाम नहीं याद करना छोड़ दो, जो चीक की मसल है, जो लिप्स है, ये भी इमूवेबल, सॉरी सब सारे सारे मूवेबल पार्ट हैं। तो with the help of tongue activity, अपनी लिप्स की एक्टिविटी और चीक की एक्टिविटी से हम उस फूड पार्टिकल को अंदर लेते हैं, फिर से च्यू करते हैं, मल्टीपल टाइप च्यूइंग करते हैं। तो बाइटिंग एंड च्यूइंग किसका काम हो गया? टीथ का। Teeth is the something part of the buccal of the alimentary canal which is help, helping us in biting and chewing of food. And biting and chewing से क्या होता है? बाइटिंग एंड च्यूइंग से जो बड़ा सा फूड पार्टिकल था, that is, that is changes into the smaller food particle, smaller pieces of food particle, वो छोटे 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 पीसेस में टूट जाते हैं। यस और नो? टीथ के हेल्प से। टंग क्या कर रही है? उसको बार बार घुमा के अच्छे से उसका मैस्टिकेशन करा रही है, उसकी ग्राइंडिंग करा रही है टीथ के हेल्प से। क्लियर है बच्चे? और जो पैलेट रीजन है ये क्या करता है? बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Palate is the upper part, yes और नो? अगर आप लोगों को स्केलेटल सिस्टम किस जिन बच्चों ने पहले पढ़ा है उन्हें पता होगा, यहाँ पे पाई जाती है पैलेट बोन, पैलेटाइन बोन पाई जाती है यहाँ पे। तो एक ये हमारा अगर ये हाफ कर दें तो एक इधर है एक इधर है, समझना। मैं अगर ये लेके आऊं ऐसे दिखाऊं, कैमरे का ढक्कन यूज कर लेते हैं, कोई बात नहीं। सपोज करो अब यार ये ब्लैक है ना, बैकग्राउंड भी ब्लैक है, आपको मजा नहीं आएगा। वेट।
ये देखो, ये हो गया मेरे बॉडी का, अगर मैं बीच से लाइन खींचूं तो ये वर्टिकल लाइन यहाँ, यहाँ पे ना ये एक हड्डी ये है, दो हड्डियां हैं ये अलग अलग, एक हा, एक हिस्सा ये वाला है और दूसरा हिस्सा ये वाला है। ये दोनों हड्डियां यहाँ पे ऐसे हमारे नेजल बोन के ठीक नीचे जुड़ी हुई हैं, ऐसे ऐसे से अंदर। अभी बनाऊंगा स्ट्रक्चर दिखेगा, ये ऐसे जाके जुड़ी हुई हैं। These bones are palate bone, इन्हें क्या बोलते हैं? पैलेट बोन बोलते हैं, पैलेटाइन बोन बोलते हैं। ठीक है बेटा, इन्हीं पैलेटाइन बोन के वजह से हमारा जो बकल कैविटी है, बकल चैम्बर मतलब माउथ कैविटी जो सेपरेट होता है नेजल चैम्बर से। हमारे ऊपर यहाँ पे क्या है? नेजल चैम्बर नाक के साथ, और नीचे क्या है? बकल चैम्बर। तो इस बकल चैम्बर और नेजल चैम्बर के बीच में ये बोन है यहाँ पे, जो नाक वाले पूरे सिस्टम को जो यहाँ पे है ऊपर, इसको अलग कर रही है और माउथ वाले सिस्टम को अलग कर रही है, दिस पैलेटाइन बोन। और इसी पैलेटाइन बोन के वजह से हम इसे बोल देते हैं पैलेट। एक काम करिए, मेरे साथ जरा अपनी जीभ लीजिए और अपने ऊपर छत पे एक बार राउंड मार के आइए, दांत से बिल्कुल टिप से, अपने जीभ की टिप, अपने टंग के टिप से अपने दांतों को टच करिए और एक बार पीछे लेके जाइए जहां तक जाता है। आ, नहीं करना है, ऐसे टच करो। किया? जब आप इसको टच करके ऊपर लेके जाते हो तो आपको समझ में आता है कि जो रूफ पार्ट है ना, वहां पे दो हिस्सा दिख रहा है। एंटीरियर पार्ट या आगे वाला पार्ट तो ऊबड़ खाबड़ है, टच करो ना, आगे वाला पार्ट क्या है? ऊबड़ खाबड़ है, और ऐसा लग रहा है सर कि वहां पे कुछ ऐसा वेवी सा निकला हुआ है, वेव जैसे कुछ निकला हुआ है। हाँ सर पता चल रहा है, वेव जैसा कुछ निकला हुआ है, और वो भी अंदर के तरफ उसकी जो वेव्स दिख रही है, जो खांचे हैं, ऐसा लग रहा है कि अंदर से कुछ खांच खांच जैसी संरचना बन रही है। देख पा रहे हैं? स्टार्टिंग में पीछे वाला हिस्सा बिल्कुल प्लेन है, पीछे वाला हिस्सा बिल्कुल प्लेन है, आगे वाला ऊबड़ खाबड़ ऊबड़ खाबड़ दिख रहा है क्या बच्चे? यार मिल गया? अपनी जीभ को उठा के टच करोगे दिख जाएगा, है ना। हमारे पास ही ऑर्गन है तो जितना हम अपने साथ रिलेट करके पढ़ पाए उतना अच्छा है। यस और नो? यानी बकल कैविटी की छत ऊबड़ खाबड़ है। पता है बच्चे क्यों? ऊपर है, ऊपर है पैलेटाइन बोन, यहां से यहां से पैलेटाइन बोन, यहाँ पे पैलेटाइन बोन के ऊपर नीचे जो है वहां पे एक मांस का एक, वहां पे क्या मांस का एक पूरा कवर है, और वो कवर हम देख रहे हैं तो एक तरफ जो आगे की तरफ है वहां पे ऊबड़ खाबड़ है और उसकी जो खांचे हैं वो अंदर के तरफ आके दिख रही। पता है ये क्या करता है? आपके माउथ की ओपनिंग है ऐसे।
समझना, आपकी माउथ की ओपनिंग है ऐसी, यस और नो। और आपको जब भी खाना खाना होता है तो कितने लोग आप लोगों में से ऐसे हैं जो खाना ऐसे खाते हैं? देखना कैसे खा रहा हूँ, यूँ लिया, ऐसे खाते हैं। हम तो नॉर्मली देखते रहते हैं थाली में और यूँ खाया। अरे यस और नो। कुछ लोग ऐसे तो नहीं खाते रोबोट के जैसे, हाथ यहाँ आएगा फिर यूँ घूम के ऊँ यहाँ आया, ऐसे तो नहीं खाते ना। हम क्या करते हैं, थाली से बाइट तोड़ते हैं या कुछ मेस करना है, दाल चावल मेस किया अपना और यूँ उठा के खाया। चम्मच से खाते तो भले यूँ खाते, बट नॉर्मली हम लोग क्या कर रहे हैं, हाथ से ऐसे खाते हैं। यस और नो, यस और नो बच्चे। तो जब हम ऐसे खाते हैं ना तो उस समय जनरली हमारा ये जो, ये जो बकल कैविटी वाला हिस्सा है वो परपेंडिकुलर होता है, समवॉट परपेंडिकुलर नीचे की तरफ। तो चांसेस ऐसे होते हैं खाना गिर न जाए। चांसेस क्या होते हैं, खाना गिर न जाए। या फिर हम लोगों की आदत होती है हम खाना खाते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, अरे यार उस दिन ना बहुत मजा आया था, गए थे हम लोग, मुझे तो बहुत सही लगा यार, वो जगह बहुत सही थी। और उसी में से कभी-कभी कुछ लोगों के मुंह से खाना गिर भी जाता है, देखा आप लोगों ने। तो ये जो खाना है ना, ये बैकवर्ड आके गिरे नहीं, आपने बाइट काट ली, च्यू कर लिया, तो वो बाहर ना निकले, इसके लिए देखो कहाँ कहाँ से ऊपर की तरफ जो सरफेस है, जो बाहर की तरफ आ रहा है, वो आप देख रहे हो अंदर, मांस का अंदर इनवर्ड प्रोजेक्शन है, वो वहां पे फ्रिक्शन कॉज करता है, फूड पार्टिकल को रोकता है। और नीचे जो हमारी टंग सरफेस है, टंग सरफेस, ये टंग सरफेस भी अगर आप अच्छे से टच करोगे समझ में आएगा, तो ये भी बहुत ग्रेनुलर है, ये भी बिल्कुल स्लिपरी नहीं है, ये भी क्या है, ग्रेनुलर, जीभ की जो सरफेस है ऊपर वाली, ये भी क्या करती है, इसके फ्रिक्शन कॉज करती है, जिससे कि वो पार्टिकल, वो बोलस बाहर नहीं आ पाता। क्लियर है बच्चे? तो इसको वो प्रिवेंट करती है इस फूड के बैक फ्लो को। क्लियर है बच्चे? आइए सीखते हैं कि स्ट्रक्चर के बारे में। जब हम जाते हैं आपके सिलेबस में भी टीथ और टंग, अरे बाप रे, टीथ और टंग के बारे में तो आपके सिलेबस में भी है, बताना ही है। आइए अब हम बात कर रहे हैं ओरल कैविटी। पहले करते हैं ओरल कैविटी की छत, ऊपर से शुरू करते हैं। एंड ओरल कैविटी की छत है वो कहलाती है पैलेट। तो हम एक चीज तो समझ गए कि जो ओरल कैविटी है वो ये, ये हमारी माउथ पार्ट का या हमारी एलिमेंट्री कैनाल का वो हिस्सा है जहां पे हम खाने को चबाते हैं। अब खाने में भी हम कई चीज खाते हैं, हम कभी-कभी बहुत हार्ड चीजें खा रहे हैं, लोग नॉनवेज खा रहे हैं तो वो हड्डियां तोड़ रहे हैं, चबा रहे हैं। कुछ लोग हलवा खा रहे हैं, कुछ लोग अमरूद खा रहे हैं, तो उनके अंदर भी बहुत सॉलिड बीज पाई जाती है, सीड्स पाई जाती हैं। तो हम ना कभी सॉफ्ट चीज़ें, कभी हार्ड चीज़ें, दोनों चीज़ें खा रहे हैं और यहीं से खाना है। तो पता है इसकी कवरिंग बड़ी मोटी होती है।
इसकी कवरिंग क्या है? बहुत मोटी और मजबूत है। इसकी कवरिंग के बारे में याद रखना, वैसे तो मैंने एनिमल टिश्यू में पढ़ा दिया है। बकल, अगर मैं बकल कैविटी की कवरिंग के बारे में बात करूँ ना, तो ये होती है ओरल कैविटी या बकल कैविटी, जिसे मेनली हम बोलते हैं, ये होती है नॉन किरेटिनाइज। किरेटिनाइज्ड या नॉन किरेटिनाइज्ड, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नॉन किरेटिनाइज्ड नॉन किरेटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड, मतलब स्ट्रेटा वाले है, multi layer, stratified squamous epithelium, multi layer की बनी हुई, क्योंकि खाते हैं तो यहाँ पे हार्ड चीजें भी होती हैं, इसलिए इसकी कवरिंग क्या होनी चाहिए, मजबूत। तो ये क्वेश्चन यहाँ से नहीं है, ये एनिमल टिश्यू से है, बट मैंने यहाँ पे बता दिया, करेक्ट करता रहता हूँ आपको बताइए। Non keratinized stratified squamous epithelium से हम बात करें फिलहाल पैलेट की। The palate is the roof of oral cavity. Palate is roof of oral cavity. Right, made up of palatine bone. किसका बना हुआ है ये? Palatine bone. जब हम रूफ को देखते हैं तो रूफ में हमें दो हिस्से दिखाई देते हैं। Palate can be separated in two parts. Palate can be separated in two parts. Hard palate and soft palate. Palate can be separated in two part, hard palate and soft palate. Yes or no? तो हार्ड पैलेट वाला जो प्लेस है वो वो प्लेस है जो एंटीरियर मोस्ट पार्ट है और जिसकी जो सरफेस है वो इरेगुलर सरफेस है। Hard palate is anterior part, anterior.
part of oral cavity. ये क्या है? Anterior part of oral cavity. Hard palate is anterior part of oral cavity with with rough skin covering, skin covering with ridges, with transverse ridges. इसके ऊपर उभार पाए जाते हैं ट्रांसवर्स इनवर्ड, अंदर के तरफ। ये उभार किधर है? अंदर के तरफ है। ये कैविटी रफ स्किन कवरिंग पाई जाती है, जहाँ पे मेनली मैक्सिला और पैलेटाइन बोन जुड़ते है ना। पढ़े ना हमने, जबड़ा जो बनता है, maxillary bone and mandible, maxilla और मैंडिबल याद आएगा धीरे धीरे जब पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मेनली क्या है, ट्रांसवर्स रिजेस हैं इनवर्ड। मेन काम इनका क्या है, प्रिवेंट आउटवर्डिंग ऑफ फूड, मतलब ये फूड को बाहर नहीं जाने देते। This prevent outwarding of food, ये फूड को बाहर नहीं जाने देती है, बाहर ना निकल जाए खाना उसके लिए रोकती है। कौन रोकता है? हार्ड पैलेट। क्लियर है बच्चे? Soft palate is the membranous structure made up of loose connective tissue. Membranous covering made up of loose connective tissue, made up of soft या लूज कनेक्टिव टिश्यू का बना है, मसल्स का बना हुआ है। मसल्स कनेक्टिव टिश्यू होते हैं ना, सॉफ्ट मसल्स की कवरिंग। तो ये हुआ हमारे पैलेट की। क्लियर है बच्चे? पैलेट का एक स्ट्रक्चर भी ड्रॉ कर लेते हैं।
ये तो हो गया टीथ, और दोनों टीथ के बीच में यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो अगर आप पैलेट को टच पैलेट को टच कर पा रहे हैं तो बीच में है ट्रांसवर्स रिज, एक लाइन दिख रही है ना, वो लाइन है ये, दिख रहा है। और इसके दोनों तरफ आपको ऐसे ऊबड़ खाबड़ एरिया मिल रहे हैं जिसे हम पैलेटाइन रिजेस बोल सकते हैं या पैलेटाइन रूगी वर्ड देते हैं। पैलेटाइन रूगी। अब जब आप सुनिएगा बच्चे, जब हम लोग खाना खाते हैं ना तो हम लोग खाते हैं पका पकाया खाना, कुक्ड फूड, है ना। हम नॉनवेज भी खाते हैं तो जिंदा नहीं खाते, मरे हुए खाते हैं। तो हमारा खाना तो ऐसा नहीं है कि वो भागेगा, हम आराम से पकड़ के पका के खा लेते हैं, वो मरे होते हैं, डेड होते हैं, तो आप आराम से खा लेते हैं, प्लांट खा रहे हैं या एनिमल खा रहे हैं। लेकिन जो कार्निवोरस होते हैं वो तो जिंदा चीजों को खाते हैं, वो जैसे उनको पकड़ेंगे, अब वो तो अपनी जान बचाने के लिए भागेगा, तो वो भागते हैं ना, तो वो भाग ना पाए। हमारे पास भी बैकवर्ड फ्लो रोकने के लिए क्या है, पैलेटाइन रूगी। कॉर्निवोरस में पैलेटाइन रूगी बहुत ज्यादा डेवलप होता है, बहुत ज्यादा मस्कुलर होता है, जिससे कि उनकी पकड़ जो है उनके जॉ के अंदर जिसको भी वो पकड़ते हैं वो जोर से पकड़ पाते हैं। तो ये ज्यादा डेवलप कहाँ होता है, कॉर्निवोर्स में, मोर डेवलप्ड इन कॉर्निवोर्स। क्या गया है ये पैलेटाइन रूगी कहाँ पे ज्यादा डेवलप, कॉर्निवोरस में, क्योंकि वो लिविंग चीजें खाते हैं और जिसको भी वो खाएंगे वो अपनी जान बचाने की क्या करेगा, भागने की। तो वहां पे क्या है, वहां पे पाए जाते हैं पैलेटाइन रूगी। क्लियर है बच्चे, क्लियर है ये। और यहाँ पे इनके बीच में अगर हम देखें तो ये वाला जो हिस्सा है, ये ये वाला जहाँ पे मस्कुलर इनफोल्ड्स पाए जाते हैं, ये हिस्सा है सॉफ्ट पैलेट। आगे वाला क्या है, हार्ड पैलेट कहलाता है, जो पीछे वाला हिस्सा है वो सॉफ्ट पैलेट कहलाता है। तो ये वो इमेजिनरी डायग्राम जो आप लोग अपने होठ से टच कर रहे थे वो मैंने बना दिया है बच्चे। फिर भी यहाँ के पीछे वाला जो है ज़्यादा ही सॉफ्ट होता है, जैसे जैसे आप पीछे ज़्यादा सॉफ्ट।
ये जो पोर्शन बना ट्रांसवर्स रीजन के आसपास, ये हिस्सा कहलाता है सॉफ्ट सॉफ्ट पैलेट हो गया। अपर पार्ट ये जो है, ये पूरा हिस्सा, ये हिस्सा क्या हो गया? Hard palate. And this one part is soft palate. Clear है बच्चे? Hard palate and soft palate ऐसे आपने प्रॉपरली देख लिया पैलेट क्या है, क्या काम करेगा ये भी बता दिया, सॉफ्ट हिस्से का बना हुआ ये भी बता दिया। ये हो गई आपके roof of the buccal cavity की बात, पैलेट की। क्लियर? अब आगे रूफ के बाद बकल कैविटी की बात हो गई। अब बात करते हैं टंग की। Tongue is tongue is movable, movable membranous part of tongue is movable membranous part of buccal. Tongue क्या है? ये हमारी बकल कैविटी का मूव हो सकने वाला पार्ट है। क्लियर है? Movable membranous part of buccal cavity. अगर हम बकल कैविटी की बात करते हैं, अगर हम किसकी बात करते हैं बेटा? बकल कैविटी की बात करते हैं, तो our buccal cavity सॉरी टंग की बात करते हैं तो टंग इज एंडोडर्मल। जानबूझ के लिख रहा हूं कि आप समझ जाओ कि टंग ही वो जगह है जहां से एंडोडर्म की शुरुआत हो। मतलब पूछेगा नहीं आपसे कोई, लेकिन मैं आपको इसलिए इसकी बना बता रहा हूं कि ये वो बाउंड्री है जहां से एलिमेंट्री कैनाल कैसी हो गई है, एंडोडर्मल हो गई है। इस टंग के ऊपर का जो हिस्सा है वो आगे आगे का, वो कैसा है, वो है एक्टोडर्मल। क्लियर है? नॉन केराटिनाइज्ड एपिस्क्वेमस एपिथेलियम से ठीक है। जरा सुनिएगा, टंग जो है वो मूवेबल तो है, free from outside anterior side पे, but posteriorly it is buccal cavity में मूवेबल लिखा, tongue is free from outside but posteriorly but posteriorly attached to attached with base attached with lower part of buccal cavity by frenulum membrane. देखो जुबान क्या है ना, जो टंग है, टंग जो है एंटीरियर साइड से फ्री होती है, इसीलिए ज्यादा चलती है, इसीलिए क्या होती है, ज्यादा चलती है। पोस्टीरियर साइड से ये जुड़ी हुई है, कहाँ से, बेस वाले हिस्से। तो सर बेस तो इसका बना रहे थे, क्या इसके नीचे जगह खाली नहीं है? This is also part of oral cavity, yes और नो? और जब आप बात करते हैं यहाँ पे फ्रेनुलम मेम्ब्रेन की, तो ये तो आप देख सकते हो। आप जाना अपने घर में किसी के भी पास और बोलना अपनी जीभ को ऊपर करो। जब आप जीभ को ऊपर करोगे ना तो यहाँ पे एक बीच में पतली सी लाइन दिखती है। घर में ट्राई करना किसी का कि जीभ ऊपर करो, इसके बेस से एक पतली सी ऐसी लाइन दिख रही होगी, वही मेम्ब्रेन है बेटा फ्रेनुलम मेम्ब्रेन, वहीं से जीभ क्या है, जुड़ी हुई है बेस साइड से। The tongue is free from outside but posteriorly attached with the lower part of the buccal cavity. अब यहाँ पे पोस्टीरियरली लिखा है मतलब जीभ की बात कर रहे हैं, तो पोस्टीरियर मतलब जो पैर के तरफ है जीभ का वो हिस्सा, वो क्या है, फ्रेनुलम मेम्ब्रेन से क्या है, जुड़ा हुआ है।
टंग मूवेबल पार्ट है, आगे से फ्री है बट पीछे से फ्रेनुलम मेम्ब्रेन से है। ओरिजिन में कैसा है टंग? एंडोडर्मल नहीं पूछेगा आपसे कोई, बस बाउंड्री बताने के लिए कि यहाँ से स्टार्ट हुआ। क्लियर बच्चे? टंग्स के ऊपर जो ह्यूमन का टंग है, टंग के ऊपर पाए जाते हैं टेस्ट बड्स, है ना। बहुत अब नाम वाम तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, अब आप लोगों से कोई पूछता नहीं है, इसलिए वहां पे जाएंगे नहीं। Tongue has numerous taste buds. कुछ भी नाम वाम नहीं बताऊंगा, कुछ नहीं कि ये फिलीफॉर्म है, ये सरकम वैलेट है, कुछ नहीं, क्योंकि अब आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। बस क्या सीख लेना है, tongue has numerous taste buds on it, which helps in taste identification. तो किसमें हेल्प करते हैं? टेस्ट को पहचानने में हेल्प करते हैं, इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं? टेस्ट बड्स बोलते हैं। जनरली बच्चे बताऊं, ये जो टेस्ट बड्स होते हैं वो नेचर में होते हैं सेंसरी। ये नेचर में क्या होते हैं? सेंसरी। अगर टंग बना ही लिया जाए अब यहाँ पे जब हम बना रहे हैं स्ट्रक्चर, तो इसके ऊपर ना बहुत सारे क्या हैं, टेस्ट बड। अब इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ, चलो ऐसे समझो, टंग के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट सरफेसेस हैं। टंग के ऊपर क्या बच्चे, डिफरेंट डिफरेंट सरफेसेस, ऐसे समझना, डिफरेंट डिफरेंट सरफेसेस हैं इस तरीके से, और इन डिफरेंट डिफरेंट सरफेसेस के ऊपर यहाँ पे पाए जाते हैं टेस्ट बड। अच्छा, एक चीज़ मैं और दिखा सकता हूँ, अब मुझे नाम और वैरायटी तो बताना ही नहीं है, तो मुझे लोड ही नहीं है कि पैपिलास के ऊपर क्या पाए जाते हैं, टेस्ट बड। टंग के ऊपर क्या है, पैपिला। मैं लिख देता हूँ इसको, जरा देखना है ना, आपकी एनसीईआरटी से डेट करूंगा अभी। ये ये है पैपिला, और इन पैपिला के ऊपर पाए जाते हैं टेस्ट बड। ये जो व्हाइट वाले हिस्से हैं ये क्या है, टेस्ट बड।
क्लियर है बच्चे? टंग का कुछ हिस्सा जो है ना, टंग थोड़ी बड़ी है तो कुछ हिस्सा हो जाता है इसका फेरेंजियल, कुछ हिस्सा इसका कहाँ चलता है, फेरिंग्स के अंदर भी, क्या बोल देते हैं, फेरेंजियल। ये फेरेंजियल पार्ट, और ये हो गया आपका वो टंग। टंग के ऊपर, ये हमारे टंग के ऊपर क्या पाए जाते हैं, पैपिलास पाए जाते हैं। इन पैपिलास के ऊपर पाए जाते हैं टेस्ट बड। बट यहाँ पे दिख रहा है टंग है न्यूमरस टेस्ट बड्स, तो लिख दिया ऑन पैपिलास, तो लिखा नहीं, tongue has numerous taste buds on taste buds on papillas which help in taste identification, which help in taste identification. अब देखो होता क्या है, ये जो टेस्ट बड्स हैं ना, ये सभी टेस्ट बड्स नेचर में होते हैं सेंसरी, इनके साथ एसोसिएटेड होते हैं सेंसरी नर्व, और ये यहाँ से टेस्ट बड्स हैं, ये सारे टेस्ट को कलेक्ट करती हैं और कलेक्ट करके इसको बोले जाती हैं कहाँ पे, क्रेनियल नर्व्स के साथ जोड़, इससे ब्रेन जो है क्या खा रहा है, कैसा खा रहा है, ये आपको आइडेंटिफाई करके बताता है। ये सब क्या है, नेचर में सेंसरी होते हैं। तो टंग मेम्ब्रेनस पार्ट है, एक्टोडर्मल ओरिजिन में है, फ्रेनुलर मेम्ब्रेन से जुड़ा है, इसके ऊपर पैपिलास पाए जाते हैं और ये हेल्प करता है इसमें, इसके ऊपर जो टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं वो सेंसरी सेल्स के साथ जुड़े होते हैं, जिसकी वजह से ये हेल्प करते हैं आइडेंटिफिकेशन में। आप अपनी एनसीईआरटी उठा लो और एक बार फटाफट रीड मार जाओ, एक बार रीड मार जाओ। देखो जरा, मैं छोड़ूँगा नहीं, मतलब कोई भी चीज़ ऐसी छोड़ूँगा नहीं मैं, जिससे कि आप लोग बाद में बोलो कि सर ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। पेज नंबर 258 पे, पेज नंबर 258 पे टीथ के बारे में जहाँ पे लिखा हुआ है, मैं नीचे से नीचे वाला एक पूरा पैराग्राफ छोड़ दे रहा हूँ, नीचे वाला एक पूरा पैराग्राफ छोड़ रहा हूँ, उसके ठीक ऊपर पढ़ रहा हूँ, जहाँ पे 2123 लिखा है ना, उसके अगली line, the tongue is freely movable muscular organ. Tongue is movable membranous part या मस्कुलर पार्ट। अच्छा मुझे मस्कुलर लिखना था, मैंने मेम्ब्रेनस लिखा है, चलेगा, इसको मस्कुलर कर दो, मांसल होता है ना, मस्कुलर ज़्यादा बेहतर होगा। मेम्ब्रेनस से मेरा मतलब वही था कि आप समझ जाओ मोटी है, बट मस्कुलर ज़्यादा बेहतर वर्ड है। मूवेबल मस्कुलर लिख, muscular part is muscular part of buccal cavity.
Muscular organ attach to the floor of oral cavity by frenulum. Frenulum membrane से जुड़ा होता है। The upper surface tongue has small projections. Tongue की जो अपर सरफेस है इनके ऊपर स्मॉल प्रोजेक्शंस पाए जाते हैं। These projections called as, called as papilla, papilla, some of which bear taste bud. बहुत बढ़िया सी बात लिखी है, ये नहीं बोला कि स-, आ, सबके, sum of which taste bud. देखो जैसे मैंने यहाँ पे टेस्ट बड दिखाया है, यहाँ पे टेस्ट बड प्रेजेंट नहीं है, कुछ के अंदर टेस्ट बड पाया जाता है, कुछ के अंदर टेस्ट बड नहीं पाया जाता है। अच्छा बस ये खत्म हो गया। मैंने तो ये भी बता दिया कि ये सेंसरी होते हैं, नेचर में जाते हैं आगे, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है आगे बढ़। क्लियर हो गया भैया। हमारा ओरल कैविटी में हमने पैलेट का हिस्सा पढ़ लिया, हमने पढ़ लिया टंग का हिस्सा। अब चलते हैं कहाँ पे, अगले हिस्से में जहाँ हम बात करेंगे टीथ की। देखो टंग और पैलेट से क्वेश्चन हो सकता है थोड़े कम हो जाए, पर टीथ से सवाल आने के चांसेस NEET में बहुत ज़्यादा ज़्यादा। क्या है दांत, इससे सवाल पूछे बहुत ज़्यादा होते। टीथ is bony part of buccal, buccal या ओरल कैविटी का ये बोनी पार्ट होता है। बोनी पार्ट देखते ही क्या समझ में आ जाएगा, ये समझ में आ जाएगा कि ये नेचर में कैसा है, एक्टोडर्मली, एक्टोडर्मली और treated by odontoblasts. Teeth formation के लिए रिस्पॉन्सिबल है ओडोंटोब्लास्ट। जब भी हम दांत देखते हैं तो दांत के बनाने के लिए जो सेल रिस्पॉन्सिबल है that is odontoblast. नहीं दिया एनसीईआरटी में, बस सुन लो मेरी कुछ। ओडोंटोब्लास्ट सेल टीथ का फॉर्मेशन करती है और टीथ जब हमें दिखाई देता है, जो दांत हमें दिखाई देता है, दांत हमें जो दिखता है वो दिखता है व्हाइट पार्ट में। कैसा दिखता है? व्हाइट पार्ट में एक दांत बना। और ये जो आप जगह देख रहे हैं, इस जगह से।
दांत हमें बस ये ऊपर का हिस्सा दिखाई देता है, ये नीचे का पूरा हिस्सा कहाँ है? गम्स। का ही टीथ बना, ऊपर का हिस्सा तो ये ये सब कहाँ चला गया? गम्स के अंदर चला गया। ये अपर पार्ट हमें दिखता है, ये अंदर वाला हिस्सा नहीं दिखता। इसके अंदर भी अगर हम देखें ना तो इसमें भी दो पार्ट होते हैं दांत में। एक तो इसके ऊपर का पार्ट जिसे और एक होता है इसके अंदर का पार्ट जिसे बोलते हैं ऊपर का पार्ट, ये white part, this called as enamel, right, this upper white part. This part. This is enamel. और अंदर का पार्ट फिर जिसे हम बोलते हैं डेंटाइन। तो टीथ में मेजरली दो पार्ट हैं।
इस इनेमल को और इस डेंटाइन को मैं दोनों बनाया है, जब देखते हो ना ये को बोल रहा हूँ डेंट, मतलब डेंट दांत वाला हिस्सा, तो ये तो सिक्रीट हो जाता है ओडोंटो, किससे सिक्रीट हो जाता है? ओडोंटोब्लास्ट से। इनेमल वाला हिस्सा सिक्रीट होता है एमी, अमीलोब्लास्ट की सेल पाई जाती है जो यहाँ पे, ये नाम बस याद रख लेना। अगर आपसे पूछे डायरेक्टली टीथ, कंफ्यूज नहीं होना है, टीथ पूछे तो ओडोंटोब्लास्ट, अगर वो पूछता है इनेमल तो अमीलोब्लास्ट, डेंटाइन तो ओडोंटोब्लास्ट। और यहाँ से पता है बच्चे, बहुत बढ़िया सी बात सीखना है यहाँ से, यहाँ से नीचे से रूट के वाले हिस्से से यहाँ से ये नर्वस फाइबर है, जो नर्व फाइबर यहाँ पे होता कि आप लोगों ने सुना होगा कि दांत बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि कुछ लोग ना ये जो इनेमल पार्ट है जो मेनली मिनरल्स के डिपोजिशन से बना है, यहाँ पे कैल्शियम फास्फोरस बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं। कुछ लोगों को लगता है दांत चपकाने के लिए उसको लेके घिस दो, रगड़ दो, रगड़ दो, रगड़ते रहते, रगड़ते रहते, रगड़ते रहते। तो कुछ लोगों में ये लेयर जो है डीके होती रहती है, होती रहती है, और ये लेयर डीके होने की वजह से, पतली होने की वजह से हम जब भी कुछ गर्म ठंडा पीते हैं, खाते हैं, तो इस डेंटाइन के अंदर जो नर्व फाइबर्स हैं, इन नर्व फाइबर्स के पास तक सेंसेशन जाता है उस ठंडे और गर्म का। हम इसी को बोलते हैं सेंसिटिव टीथ। क्या बोलते हैं? सेंसिटिव टीथ। तो मेनली टीथ में मुझे बस आपको ये दो स्ट्रक्चर दिखाना था कि अगर आपसे सवाल पूछ रहा है इनेमल, क्योंकि टीथ के अंदर दो पार्ट हैं, एक क्राउन पार्ट, अपर पार्ट जो दिखाई देता है ये वाला, this upper part is enamel, और उसके अंदर है डेंटाइन जो सिक्रीट हुआ है ओडोंटोब्लास्ट। क्लियर है बच्चे? एक्टोडर्मल इन ओरिजिन, ओवरऑल अगर हम बात करें तो क्या लिखेंगे? एक्टोडर्मल इन ओरिजिन। बट हाँ, डेंटाइन का जो हिस्सा दिखता है डेंटाइन, वो एंडोडर्मल है, सॉरी मीजोडर्मल है, बोनी हिस्सा मीजोडर्मल है, बट कोई बात नहीं। टीथ के लिए बात करेंगे, बकल कैविटी में है, यहाँ पे ना कंफ्यूजन ना हो इसलिए हटा दे रहा हूँ, हटा दो। This is bony part of buccal cavity, पूछना तो हटा दो। यहाँ पे सिक्रीटेड बाय ओडोंटोब्लास्ट, नहीं इंपॉर्टेंट है बेटा, ये नाम याद रखना। एमिलोब्लास्ट देख के कंफ्यूज है, it is secreted by blast. Clear? हाँ, टीथ के अंदर जो इनेमल होगा वो एमिलोब्लास्ट बनेगा, बट टीथ का जो मेन कंपोनेंट है, जो मेजर कंपोनेंट है, वो कौन बना रहा है यार? डेंटाइन। अगर मैं कवर करता तो मैं पूरा यहाँ तक लेके आता। क्लियर है? इसलिए हमने क्या लिख दिया? ओडोंटोब्लास्ट लिख। क्लियर है? टीथ को कैटेगराइज किया जा सकता है। Teeth can be categorized on the basis of types of teeth.
Teeth can be categorize on the basis of many parameters. On the basis of many parameters. बहुत सारे पैरामीटर्स पे आप टीथ को क्या कर सकते हो, कैटेगराइज कर सकते हो। तीन क्या categorize on the very parameters. जैसे पहला पैरामीटर ले रहा हूं, पहला पैरामीटर ले रहा हूं on the basis of appearance. देखो आपको ना ये पैरामीटर और इसके एग्जाम्पल अब नहीं याद करने पड़ते, पहले याद करने पड़ते। तो हम यहाँ पे बेसिकली फोकस क्या रख के करेंगे, जो हम पढ़ रहे हैं, हम ह्यूमन पढ़ रहे हैं ना, ह्यूमन के फोकस पे ही करेंगे, ठीक है। ऑन द बेसिस ऑफ, पहला कैटेगरी किस पे कर रहे हैं, on the basis of appearance of teeth, कि टीथ कैसे अपीयर हो रहे हैं, on the basis of appearing of. Appearing की बात करें ना, टीथ तीन प्रकार के हो सकते हैं, मोनोफाइडोंट, दूसरा डाइफाइडोंट और तीसरा पॉलीफाइड। मतलब वो स्पीसीज के जीवन में दांत एक बार निकले, सिर्फ एक बार, once in a life time monophyodont, twice in a life time diphyodont, टूटता रहे निकलता रहे, टूटता रहे निकलता रहे, पॉलीफाइडोंट। हमें यहाँ पे फोकस किस पे करना है, हमें पॉलीफाइडोंट की तरफ नहीं झांकना, छोड़ दो इसे। हमें यहाँ पे मेनली फोकस करना है, फोकस वाली जगह मैं खुद दिखा देता हूं। यहाँ पे हमें किस पे फोकस करना है, डाइफाइडोंट पे। क्यों? क्योंकि ये पाया जाता है मैमल, यानी यही पाया जाता है ह्यूमन के अंदर। ह्यूमन की फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं तो ह्यूमन के अंदर ये वाला है, हम यहाँ पे फोकस करेंगे, है ना। समझेंगे भी, समझेंगे भी कि क्या हो रहा है on the basis of appearing. लेकिन हाँ, कुछ ही चीज समझाना है, फिर आपको एक कहानी बताता हूँ, आएंगे वहां। क्लियर है बच्चे? देखिए जरा क्या है, आते हैं कि ह्यूमन के जो टीथ है ना, अब मैं ह्यूमन अभी नहीं, अभी नहीं, रुक। ऑन द बेसिस, पहला पैरामीटर क्या था? On the basis of appearing of teeth. दूसरा on the basis of types, on the basis of, on the basis of variety of कि टीथ की वैरायटी कितनी। तो हम टीथ के वैरायटी की बात करते बेटा, तो ह्यूमन के अंदर दो वैरायटी के टीथ होते हैं, होमोफाइडोंट और टीथ के अंदर कितने वैरायटी, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज होती हैं। एक हो गया होमोफाइडोंट, एक हो गया हेट्रोफाइडोंट, है ना। होम, अच्छा क्या लिख रहा है, गलत कर रहा हूँ, होमोडोंट हेट्रोफाइडोंट, दिमाग हो जाता है खराब। एक हो गया होमोडोंट, एक हो गया heterodont. What is the meaning of homodont? जब all teeth are same type, all teeth are, all teeth are of same type. जब सभी दांत एक जैसे होते तो क्या बोल देते? होमोडोंट। हेट्रोडोंट क्या बोला जाता है? When all teeth are all when there is are different type of teeth.
जब वहाँ पे क्या है, डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ पाए जाते हैं। When there is different type of teeth, अलग अलग, यहाँ पे सेम टाइप, सब एक जैसा है। हमें फिर से यहाँ पे फोकस नहीं करना है, हमें इस वैरायटी में भी फोकस कहाँ पे करना है, यहाँ पे। बताऊँगा एक लाइन में, सवाल आएगा बेटा, बिलीव करो आएगा तो वही आएगा, क्योंकि वही आया है। When teeth are different type of, यहाँ पे ये ह्यूमन के अंदर भी हमें फोकस यहाँ पे क्यों करना है, क्योंकि ये के अंदर है। ह्यूमन के अंदर अगर आप टीथ की वैरायटी देखते हैं तो आप ह्यूमन के टीथ को चार वैरायटी में डिवाइड करते हैं। ह्यूमन की टीथ को कितने? चार वैरायटी में डिवाइड करते हो। कौन कौन सी वैरायटी? पहला बोला जाता है इंसीजर। पहला क्या होता है बेटा? इंसीजर। दूसरा, दूसरा होता है कैनाइन। पहला होता है इंसाइजर, दूसरा क्या हो गया बेटा? कैनाइन। तीसरा हो गया प्रीमोलर। और चौथा हो जाता है हमारा इंसाइजर का काम होता है बेटा कटिंग। इंसाइजर किस में काम आता है? कटिंग में, ये कट करने में आता है। कैनाइन का काम आता है रियरिंग एंड टियरिंग।
Rearing and tearing of flesh, जो फ्लेश होता है, मांस होता है, उसके लिए। जो प्रीमोलर है क्या करते हैं? ग्राइंडिंग। ये क्या करते हैं? फ़ूड को ग्राइंड करके, ये क्या करते हैं बच्चे? फ़ूड को ये कटिंग कर रहा है, कटिंग इन पीसेस, एक कर दिया रियरिंग एंड टीयरिंग। प्रीमोलर और मोलर क्या करते हैं? ये करते हैं ग्राइंडिंग ऑफ फ़ूड, फ़ूड को पीस देते हैं एकदम पतले पतले छोटे छोटे टुकड़ों में। ओवरऑल टीथ क्या करता है? मैस्टिकेशन, चबाने का काम। क्या फायदा होता है बताऊँगा अभी, जरा देखिए ह्यूमन में टीथ कितने वैरायटी के, हमने अभी बोला है फोकस हमें कहाँ कहाँ पे करना है। हमने पहला फोकस किया डाईफाइडॉन्ट पे, क्लियर है कि यहाँ पे क्या आता है, जो ह्यूमन की लाइफ टाइम में जो दांतों का सेट होता है वो दो बार आता है। एक हमने पढ़ लिया क्या, on the basis of variety heterophyodont पढ़ लिया कि यहाँ पे different different variety of teeth पाया जाता है। एक चीज और सीखिए, थर्ड पॉइंट यहाँ पे आपको फोकस करना है, एक और पैरामीटर है, on the basis of on the basis of attachment of attachment with jawbone, on the basis of attachment jawbone, जो जबड़े की हड्डी है उससे ये कैसे अटैच हुए। यहाँ पे जो कनेक्शन होता है इसको कैटेगराइज करते हैं, इसको कैटेगराइज करते हैं बेटा तीन पार्ट में, थीकोडॉन्ट, एक्रोडॉन्ट एंड प्लूरोडॉन्ट। नहीं, आपको बस मैं कैटेगरी बता रहा हूं, आपको बस क्या याद रखना है, फिर से वही बोल रहा हूं, नहीं पढ़ना है ये, बस आपका फोकस कहाँ रहना है, क्योंकि ये कहाँ है, ह्यूमन। ना इसको देखना है ना इसको देखना है, तो कोई मतलब नहीं है आपको, आपको सिर्फ मतलब एक जगह से रखना है, कहाँ से, ह्यूमन से और आपको थीकोडॉन्ट से। क्लियर है? तो अभी तक हमने जो देखा है, यहां से देखो, डाईफाइडॉन्ट ह्यूमन के दांत को अगर हम कैरेक्टराइज करें तो डाईफाइडॉन्ट कंडीशन आ गया, फिर हेटेरोडॉन्ट कंडीशन आ गया और फिर थीकोडॉन्ट कंडीशन आ गया। तो सबसे पहला जो सवाल आपसे पूछा जाएगा पहले वो सवाल कर लेते हैं।
ह्यूमन टीथ तीन ऑप्शन होगा वहाँ पे, आप डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन देखोगे, वहाँ पे आपको क्या खोजना है, हेट्रोडोंट, डाइफाइडोंट, हेट्रोडोंट, डाइफाइडोंट और कोडोंट। क्लियर है? क्लियर है बच्चों? ह्यूमन टीथ इज कैसा, कैसा है इंसान का दांत? तीन कैटेगरी। और आपसे सवाल बेटा पूछा जाएगा ना तो बस यही पूछा जाएगा, इसलिए आपको लोड नहीं लेना। सर क्या क्या पढ़ाया? मैंने कुछ पढ़ाया, मैंने कैटेगरी बताया है, बस बोला है याद इतना रखना है, बस ये। क्लियर है बच्चे? अब यहाँ पे हमें कुछ सीखना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे ये तो हो गया दांत के ऊपर बेस्ड जो इजी क्वेश्चन है, आप यहाँ से कर लोगे खटाखट। बट यहाँ पे हमें बात करनी पड़ती है एक चीज कि जब हम ह्यूमन टीथ को देखते हैं, ओवरऑल हम क्या करते हैं, ह्यूमन टीथ को देखते हैं तो ह्यूमन के अंदर टीथ एक बार आता है, ह्यूमन के अंदर एक बार दांत आते हैं, बच्चे को देखा होगा आपने, फिर वो आते हैं और वो टूट जाते हैं, टूटने के बाद कुछ टाइम के बाद दोबारा से आते हैं, होता है ऐसा। तो जो ह्यूमन टीथ है ना, इसे हम डिवाइड करते हैं दो हिस्से में। एक हिस्से को हम बोलते हैं मिल्क टीथ, या ये आता है और चला जाता है, गिर जाता है, इसलिए इसे डेसीडुअस टीथ क्या बोलते हैं बेटा? मिल्क टीथ या डेसिडुअस टीथ बोलते हैं। या हम बोलते हैं कि ये क्या है, टेम्पररी टीथ हैं, जो एक बार आते हैं फिर जाते हैं, जब दोबारा आते हैं तब आते हैं परमानेंट, तो इन्हें हम टेम्पररी टीथ। तो ये कुछ कैटेगरीज हैं, इन कैटेगरीज में हम इनको लिख देते हैं। मिल्क टीथ बोल दिया, डेसिडुअस टीथ बोल दिया, टेम्पररी टीथ बोल दिया, व्हाटएवर जो भी। और एक दूसरा सेट है यहाँ पे, जहाँ पे हम बात करते हैं किसकी, यहाँ पे हम बात करते हैं परमानेंट, परमानेंट या आप इसे बोलते हो एडल्ट।
आप इसे क्या बोलते हो? Milk teeth, deciduous teeth, temporary teeth, या आप इसे बोलते हो परमानेंट या एडल्ट टीथ। क्लियर है बच्चे? जब हम दांतों को देखते हैं तो ना हम ह्यूमन के अंदर दांतों की स्टडी करते हैं डेंटल फॉर्मूले से। किससे करते हैं? डेंटल फॉर्मूला। और वो जो डेंटल फॉर्मूला डिजाइन किया जाता है उसके लिए एक थ्योरी होती है जिसे बोलते हैं डेंटल डॉक्ट्राइन, है ना, डेंटल डॉक्ट्राइन। और डेंटल डॉक्ट्राइन आपको बीडीएस में पढ़ने को मिलता है, एमबीबीएस की स्टडी में नहीं मिलता। जब आप बीडीएस करते हैं तो आपको मिलता है डेंटल डॉक्ट्राइन पढ़ने के लिए। और वो डेंटल डॉक्ट्राइन क्या बोलता है जरा सुन लीजिए। डेंटल डॉक्ट्राइन बोलता है कि अलग-अलग स्पीसीज के अंदर जिनके अंदर जॉज हैं, जबड़े हैं, उनके अंदर ऊपर के जबड़े और नीचे के जबड़े में, मतलब अपर जा या लोअर जा में नंबर ऑफ टीथ वैरी कर सकते हैं। It is not, not necessary that the upper jaws and lower jaws both have same number of teeth in any animal. ऐसा नेसेसरी नहीं है, मतलब हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। जैसे हमारे अंदर 16 दांत ऊपर 16 दांत नीचे, तो जरूरी नहीं कि सबके अंदर अगर कहीं 10 ऊपर है तो 10 ही नीचे है, नहीं, वैरी कर सकता है। बट व्हाट इज नेसेसरी, जरूरी क्या है कि उसके अपर रैमस में, मतलब ऊपर वाला जो दांत का सेट है, या लोअर रैमस में जो नीचे वाला दांत का सेट है, इसके अंदर अपर या लोअर के हाफ में एक साइड जितना होगा दूसरे साइड भी उतना होगा। समझ में आया क्या बोला? दोबारा से, जरूरी नहीं है कि ऊपरी जबड़े में जितने दांत हो नीचे वाले जबड़े में भी उतने ही दांत होंगे, पहली बात। लेकिन यह जरूरी है कि ऊपर वाले एक हाफ में जितने दांत होंगे ऊपर के दूसरे हाफ में भी उतने ही दांत होंगे, नीचे वाले एक हाफ में जितने दांत होंगे नीचे वाले दूसरे हाफ में भी उतने ही दांत होंगे। यानी ऊपर और नीचे का नंबर बराबर हो ना हो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन एक हाफ में जितना दांत है दूसरे हाफ में उतने ही दांत होंगे, ये कंपल्सरी। क्लियर है बच्चे? और इसी के हेल्प से हम बनाते हैं क्या? डेंटल फॉर्मूला। क्या बनाते हैं? जब भी हम स्टडी करते हैं तो हम बनाते हैं डेंटल फॉर्मूला। जरा देखिए, डेंटल फॉर्मूला, और डेंटल फॉर्मूला कैसे बनाते हैं जरा उसकी बात कर। डेंटल फॉर्मूले में अपर रैमस।
लोअर रैमस, ये नंबर लिखते हैं। यस और नो? हम ह्यूमन के अंदर तो अच्छी बात है कि लफड़ा ही नहीं है, तो हमें पढ़ने में भी समस्या है नहीं। ह्यूमन के अंदर अपर रैमस और लोअर रैमस, दोनों रैमस में नंबर ऑफ टीथ क्या है? इक्वल। वैरायटी ऑफ टीथ क्या है? इक्वल। हम इसको कैसे दिखाते हैं कि अपर रैमस और लोअर रैमस में जब हम ह्यूमन की बात करते हैं तो हम बोल देते हैं कि भाई सबसे पहले लिखेंगे इंसीजर, फिर लिखेंगे कैनाइन, फिर लिखेंगे प्रीमोलर, फिर लिखेंगे मोलर। एक ऊपर या नीचे, इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर या मोलर, ऐसे लिखते हैं नंबर, ऐसे। और इसके हिसाब से जब हम डेंटल फार्मूला बनाते हैं तो अगर हमने डेंटल फार्मूला बनाया किसका, एक चाइल्ड का, बच्चे का, छोटा बच्चा, वाइट सही करूं अच्छा रहेगा, एक चाइल्ड, एक बहुत छोटे बच्चे का लिख रहा हूं, तो उसके ऊपर आता है दो इंसीजर, कैनाइन के जगह पे वन, जीरो, वन, जीरो इंटू, हमेशा जो डेंटल डॉक्ट्राइन बोलती है वो डेंटल फॉर्मूले में हमेशा क्या लिखते हैं, हाफ सेट का लिखते हैं, इसलिए हम डबल कर देते हैं कि भाई एक फुल सेट ये, एक फुल और दो लिखने का मतलब है दोनों जगह मल्टीप्लाई। क्लियर है बच्चे? तो एक छोटे बच्चे के अंदर जो चाइल्ड जिसको हम बोल रहे हैं, इसके अंदर हम दांत देखते हैं तो हमें दांत कितने मिलते हैं, मिलते हैं दो इंसीजर, एक कैनाइन, प्रीमोलर एक भी नहीं, मोलर दो। कहां पे? एक हाफ में। वेट, एक तरफ दो और एक तीन और दो पांच, पांच दांत एक तरफ, पांच दांत एक तरफ, दस दांत, नीचे भी दस दांत, तो टोटल इसके अंदर हो जाते हैं बीस दांत। ध्यान से देखना, ये कुछ बढ़िया सी बात बताऊंगा। नंबर ऑफ टीथ इज ट्वेंटी, लेकिन जब यही seventeen year old, eighteen year old होता है, जब यही बच्चा अट्ठारह साल का है, तो देखना क्या हो जाता है, वन वन इंटू बीस दांत थे, सत्रह अठारह साल के आसपास आते हुए उसके ये दो दांत जो पहले से थे, ये एक दांत जो पहले से थे, यहाँ जहाँ पे कुछ भी नहीं था यहाँ पे दो दांत आ गए, तो दो और दो चार दांत आ गए, प्लस अगर मैं मिलाऊं पूरा तो चार दांत आए हैं एक हाफ में, तो दोनों हाफ में आठ दांत आ जाते हैं, इसके हो जाते हैं ट्वेंटी एट, अट्ठाईस दांत। थर्ड पोजीशन।
थर्ड पोजीशन में चाइल्ड हो गया, सेवनटीन ईयर ओल्ड हो गया, एडल्ट के अंदर। टोटल कितने हो गए? बत्तीस दांत। ध्यान से देखो, two one two three, two one two three. मुझे दिखाना क्या था आपको, मुझे दिखाना क्या था कि बच्चे के अंदर जो पहली बार जो दांत आते हैं, तो जो छोटा बच्चा था, यहाँ पे देखना, ये जो छोटा बच्चा था ना बच्चा चाइल्ड, इसके अंदर जो पहली बार ये दांत आए हैं ना, ये these twenty teeth are the teeth which are milk teeth, deciduous teeth या टेम्पररी टीथ। ये जो बीस दांत आए हैं ना उसके अर्ली लाइफ में, ये जो इनिशियल बीस दांत आते हैं, ये बीस दांत क्या हैं? वो वो दांत हैं जो मिल्क टीथ हैं, जो डेसिडुअस टीथ हैं, जो टेम्पररी टीथ। ये क्या है? मिल्क टीथ है, डेसिडुअस या टेम्पररी टीथ है, वो है बीस दांत। यहां से जो परमानेंट टीथ की बात करते हैं तो बीस दांत तो हो गए ये। एडल्ट पर्सन के अंदर अगर टोटल आप टीथ देखें, इसके अंदर एडल्ट पर्सन के अंदर, तो इसके अंदर ये तीस बत्तीस दांत है। यानी बीस दांत तो वो है जो आए और टूट गए, बीस दांत तो वो है जो आए और टूट गए। परमानेंट टीथ जब मैं देख रहा हूं तो मुझे मिल रहा है, जरा ध्यान से देखना तभी समझ में आएगा, तो मुझे मिल रहा है बत्तीस दांत। जब मैं परमानेंट टीथ देख रहा हूं कि टोटल कितने दांत हैं, तो टोटल नंबर ऑफ टीथ है थर्टी टू। यहां से अभी अभी आपने सीखा कि इसमें से बीस दांत तो क्या है, इसमें से जो बीस है, बीस है वो क्या है, ये थे टेम्पररी, जो आए, अरे यस और नो, जो आए इनिशियल लाइफ में, जब वो चाइल्ड चिल्ड्रन स्टेज में चाइल्ड है, उसके अंदर आए और टूट गए, आए और टूट गए, वापस से आए, ये बीस। लेकिन जो बारह यहां से आए हैं, जो ये बारह हैं, और पता है ये कौन से बारह हैं, आओ दिखाता हूं। अगर आप देख पा रहे हो बच्चे, तो चाहे वो जो बालक है वो इस स्टेज में है या इस स्टेज में है, यहां से तो उसके लाइफ पे कोई फर्क पड़ा ही नहीं, ये तो कांस्टेंट बने हुए।
चेंज कहाँ पे आया? अर्ली लाइफ में उसके कुछ भी जो दांत नहीं थे वो यहाँ पे आ गए, यहाँ पे चेंज आया। चाइल्ड और एडल्ट में करे तो, और चेंज आया यहाँ पे। यहाँ पे जो चेंज दिख रहा है आपको ध्यान से देखना, यहाँ पे तो आपको बाकी जगहों पे तो कोई चेंज दिखा नहीं, आपको चेंज दिखा बेसिकली इन दोनों जगहों पे। यहाँ पे जीरो थे, यहाँ पे दो थे, कोई भी दांत नहीं था उस बच्चे के पास, प्रीमोलर नहीं था। यहाँ पे उस बच्चे के पास दो दो प्रीमोलर आ गया एक सेट में, तो टोटल दो और दो चार दांत एक हाफ में, तो आठ दांत उसके पास एडल्ट स्टेज में प्रीमोलर वाले आए जो परमानेंट है। यस और नो? एट, ये एट टीथ क्या है उसके? प्रीमोलर है। बारह में से एट प्रीमोलर हैं। चार दांत ये वाले हैं जो मोलर हैं, जो थर्ड मोलर है। चार दांत कौन सा है? मोलर, जिसे हम लोग थर्ड मोलर बोलते हैं। और आपने सुना होगा बोलते हैं, एक वर्ड देते हैं अक्ल दाढ़। क्या बोलते हैं? अक्ल दाढ़, विजडम टीथ। वो ये है, ये विजडम टीथ का नंबर है कि बारह में से आठ हो गए प्रीमोलर और चार हो गए मोलर। यही जो तीसरा, दो दो तो पहले आ गए थे ना, दो दो तो पहले आ गए थे, जो तीसरा आ रहा है, तीसरा आ रहा है, इस तीसरा जो third molar is called as wisdom teeth. Third molar को तीन मोलर होते हैं, इन तीन मोलर में से जो थर्ड मोलर है जो लेटर ऑन लाइफ में आता है, this third molar is called as wisdom. समझ में आया? इसी को क्या बोलते हो? विजडम टीथ। रुकना बच्चे, हम जब बात कर रहे थे डाइफाइडोंट और मोनोफाइडोंट का, तो हमें क्या दिखा? हमें दिखा कि इसके अंदर बीस दांत ऐसे हैं जो दो बार आ रहे हैं, क्योंकि वो टेम्पररी हैं। यस और नो? ये बीस दांत क्या हैं जो दो बार आ रहे हैं, टेम्पररी हैं, बीस। इसके वजह से जो डेंटिशन हुआ वो क्या हो गया? वो हो गया डाइफाइडोंट। इसकी वजह से डेंटिशन क्या हो गया? डाइफाइडोंट। तो बत्तीस दांत में से बीस डाइफाइडोंट है, इसलिए हम ह्यूमन को डाइफाइडोंट लिख देते हैं। लेकिन हमें अंदर अंदर ये बात पता है कि ह्यूमन के अंदर भाई मोनोफाइडोंट भी हैं। कितने? बारह दांत कैसे हैं? बारह दांत कितने हैं इसके अंदर? मोनोफाइडोंट। क्लियर है भैया?
क्लियर है क्या? ह्यूमन के टीथ की कहानी हो गई। बकल कैविटी में टीथ की जो स्टोरी पढ़नी थी, जो हमें पढ़नी थी टंग की, जो हमें पढ़नी थी पैलेट की, ये पूरी कहानी हो गई। तो बकल कैविटी का स्ट्रक्चर हमने कर लिया पूरा। अब हमने स्ट्रक्चर पूरा किया, मैंने क्या बोला कि हम एक एक पार्ट में कहाँ पे क्या डाइजेशन होगा वो भी पढ़ेंगे, है ना। तो आइए हमने एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर देख लिया, ग्लैंड का स्ट्रक्चर देखते हैं, जहाँ पे हम बात करेंगे सैलिवरी ग्लैंड का। सैलिवरी ग्लैंड से क्या केमिकल आता है और कैसे यहाँ पे डाइजेशन होता है, उसकी बात शुरू करते हैं। जब हम यहाँ से देखना शुरू करते हैं बच्चे, तो हमारे बकल कैविटी के साथ एसोसिएटेड ग्लैंड्स होते हैं। अब मैं यहाँ की ग्लैंड बता देता हूँ, पहले ही बोला था मैं एक साथ ही करता चलूँगा। बकल कैविटी ग्लैंड जो वो कौन है, यहाँ पे ग्लैंड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे पाई जाती हैं आपकी सैलिवरी। कौन सी ग्लैंड्स पाई जाती हैं बेटा? बकल कैविटी ग्लैंड की बात करूँ तो यहाँ पे स्पेसिफिक कोई ग्लैंड तो है नहीं, बट यहाँ पे क्या पाई जाती? सैलिवरी ग्लैंड। क्या पाई जाती है यहाँ पे? सैलिवरी ग्लैंड। ये सैलिवरी ग्लैंड्स क्या करती हैं? सलाइवा का सिक्रीशन करती हैं। सैलिवरी ग्लैंड क्या करती हैं? सलाइवा का सिक्रीशन। जब मैं सैलिवरी ग्लैंड्स की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे सैलिवरी ग्लैंड्स में क्या-क्या पाया जाता है सुन लीजिए। तीन टाइप की ग्लैंड्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात करूंगा कुछ। तीन टाइप की ग्लैंड्स हैं, जहाँ पे एक है पैरोटिड, दूसरी है सब क्या है सब मैक्सिलरी, सब लिंग, पैरोटिड और सब मैक्सिलरी। ये तीन ग्लैंड्स हैं। ये क्या है बच्चे यहाँ पे? तीन ग्लैंड्स हैं। क्लियर? ये तीनों ग्लैंड्स का जो सिक्रीशन है वो मिलके बनाता है सलाइवा। इन तीनों ग्लैंड्स का जो सिक्रीशन है ना, इन तीनों ग्लैंड का सिक्रीशन क्या बनाता है? सलाइवा।
क्लियर है? और आप सुनिए, जो तीनों ग्लैंड्स हैं, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और ये इसके ऊपर क्वेश्चन भी बना चुके हैं NEET. देखो कुछ यहाँ अगर आपको यहाँ पे टीथ में क्वेश्चन बताऊं तो टीथ में क्वेश्चन बना के दिया कि ह्यूमन के अंदर कितने मोनोफाइडोंट टीथ प्रेजेंट है, और आप हिल जाते हो, अरे यार ह्यूमन के अंदर, ये तो सवाल ही गलत है, ह्यूमन के अंदर तो डाईफाइडोंट पाया जाता है, मोनोफाइडोंट कहाँ से? मैंने बताया नहीं, ये सवाल बना चुके हैं NEET वाले, खेल चुके हैं बेटा, इसका जमाना गया, 21 22 21 23 का जमाना गया, अब यहां से खेल रहा है वो। अब वो ये पूछ सकता है जरा बताओ इसमें कितने मोलर कितने प्री मोलर हैं, तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको सिखा दिया, ये क्वेश्चन बन चुका है पहले। क्लियर है? नहीं तो जनरली एक ही सवाल था उनके पास, यही ह्यूमन टीथ इज ये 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 चौथा option all of these, all of these आप टिक कर लेते थे, मस्त रहते थे। अब वो टाइम चला गया। अच्छा मैंने थीकोडोंट का मतलब नहीं बताया ना यहाँ पे, थीकोडोंट का मतलब बता दो, बाकी सबका तो लिखा है, थीकोडोंट में नहीं लिखा, गलती से चला गया। यहाँ पे जहाँ पे teeth is present in socket, एक काम करता हूँ, एक काम करता हूँ यहाँ पे ना आपको एक बार सिखा देता हूँ, वो लिखा नहीं है, क्या है यहाँ पे, teeth is present in jaw socket, teeth is teeth is present in jaw socket. यहाँ पे दांत कहाँ पे है, दांत कहाँ पे प्रेजेंट है, सॉकेट के अंदर प्रेजेंट है ये वाला, और यही पाया जाता है ह्यूमन। यस, और हमें क्या करना है, यही कहाँ पे पाया जाता है ह्यूमन में, आपको इस पे फोकस रखना है। क्लियर है बच्चे, आपको कहाँ रखना है, इस पे फोकस रखना है। यहाँ देखो आगे बकल कैविटी, बकल कैविटी की जो ग्लैंड होती है वो होती है सलिवरी ग्लैंड्स। यहाँ पे भी सवाल बन चुका है, बहुत ध्यान से सुन। क्या लैंग्वेज यहाँ पे दिया, salivary glands are present, salivary glands are present outside of buccal cavity. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सलिवरी ग्लैंड्स कहाँ पे हैं, क्या ये बकल कैविटी के अंदर इनका सिक्रीशन आ रहा है, बट ये खुद कहाँ प्रेजेंट है, आउट ऑफ बकल कैविटी। ये खुद कहाँ होती है, बकल कैविटी के बाहर। Salivary glands are present outside of buccal cavity, present outside of the buccal cavity. Salivary gland खुद कहाँ है, बकल कैविटी के बाहर। होता क्या है, डक्ट्स, डक्ट्स के थ्रू, थ्रू ड्रग, डक्ट्स, डक्ट्स के थ्रू क्या होता है, ducts saliva secreted into buccal cavity. Duct के मदद से जो सलाइवा इनका वो बकल कैविटी के अंदर डाला जाता है, भेजा जाता है। जब हम बात कर रहे हैं बच्चे जरा देखना, बकल कैविटी में तीन ग्लैंड हमने एसोसिएटेड बताया है। एक बताया है पैरोटिड, पैरोटिड को चीक ग्लैंड भी बोलते हैं, यहाँ गाल के पास पाई जाती है। कहाँ पे पाई जाती है? गाल के पास। पोजीशन की बात करूं तो यहाँ गालों के पास यहाँ पे बड़े-बड़े पाए जाते हैं। कभी आप लोगों ने सुना है एक बीमारी है जिसे हम लोग बोलते हैं गलसुआ। गलसुआ बीमारी के बारे में सुना है आप लोगों ने? गलसुआ में क्या होता है, लोगों के गाल जो हैं वो सूज जाते हैं। यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे हो जाता है इन्फेक्शन, और इन्फेक्शन की वजह से लोगों के गाल क्या हो जाते हैं, फूल जाते हैं, माइक्रोबियल इन्फेक्शन की वजह से, जिसे गलसुआ बोलते हैं, मम्प्स बोलते हैं। तो वो जो मम्प्स का इन्फेक्शन है ना, वो यहीं होता है, वो पैरोटिड ग्लैंड के अंदर ही होता है। क्लियर है बच्चे? वो कहाँ होता है? वो पैरोटिड ग्लैंड के अंदर ही होता है। क्लियर है? तो हम जब बात कर रहे हैं तो पैरोटिड ग्लैंड की बात हो गई। सब लिंगुअल, लिंगुआ मतलब होता है टंग, लिंगुआ मतलब क्या होता है? टंग। तो जीभ के ठीक नीचे इस वाले हिस्से में, जीभ के नीचे ओरल कैविटी के अंदर नहीं, आउट ऑफ ओरल कैविटी कहीं यहाँ पे पाई जाती हैं ये सब लिंगुअल। सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर क्या है? ये है मैंडिबल। तो ये मैक्सिला और मैंडिबल के नीचे, ये भी यहाँ पे नीचे लोअर साइड में यहाँ पे कहीं पे पाया जाता है, मैंडिबल या मैक्सिला के नीचे। जनरली ये दोनों का जो ज्वाइंट है ना, इस ज्वाइंट पे यहाँ पे पाया जाता है, यहाँ पे, यहाँ से सिक्रीशन। तो सिक्रीशन करने वाले जो ग्लैंड्स हैं, ये ग्लैंड्स कहाँ हैं? आउटसाइड ऑफ बकल कैविटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, present outside of buccal cavity. हाँ, लेकिन इनका सिक्रीशन कहाँ आ रहा है? सिक्रीशन आ रहा है बकल कैविटी में। कैसे आ रहा है? इनकी डक्ट्स होती हैं, इनके डक्ट्स के हेल्प से आता है। पोजीशन समझ गए है ना? एक काम करते हैं, ग्लैंड पोजीशन डक्ट, ऐसा हम एक टेबल बना लेते हैं। सवाल आता है इस पे, तो ग्लैंड पोजीशन डक्ट की एक टेबल बना लेते हैं और उसके हिसाब से कर लेते हैं। ग्लैंड पोजीशन डक्ट।
यहाँ पे हम लिखेंगे ग्लैंड्स का नाम, यहाँ पे हम बात करेंगे पोजीशन का और कौन सी डक्ट होती है, डक्ट का नाम। तो ग्लैंड्स, पोजीशन और डक्ट्स की बात यहाँ। ग्लैंड्स में जो पहला ग्लैंड हम ले रहे हैं, देखो कितना आसान है। पहला ग्लैंड ले रहा हूं मैं पैरोटिड। ये जो पैरोटिड ग्लैंड है ना, इस पैरोटिड ग्लैंड का जो पोजीशन है वो है नियर आई, ओ सॉरी कान बोलते हैं ना, near ear on cheek. Near ear on cheek, गालों के ऊपर कान के पास होता है। इसका डक्ट का नाम है, इंपॉर्टेंट है बेटा, डक्ट के नाम याद रखना, स्टेंसन्स डक्ट। डक्ट का नाम क्या है? स्टेंसन्स डक्ट। ये लो, ये दूसरा सेकेंड पोजीशन, सबलिंगुअल डक्ट ग्लैंड। नाम क्या बता रहा है? सबलिंगुआ मतलब बिलो टंग। क्या नाम बता रहे हैं? इसका पोजीशन कहाँ आएगा? Below tongue. Below tongue, tongue के नीचे। इसके डक्ट का नाम है बार्थोलिन डक्ट। बार्थोलिन डक्ट, या इसका एक और नाम है डक्ट ऑफ रिविनस भी बोलते हैं। बार्थोलिन डक्ट या डक्ट ऑफ रिविनस भी बोलते हैं। And the third and the last one is, इसको दोनों नाम दिया जाता है बेटा, ये मैक्सिला और मैंडिबल दोनों के ज्वाइंट के नीचे होता है, इसलिए इसे मैंने यहाँ पे जैसे सब मैक्सिलरी लिखा है, आप इसे सब मैक्सिलरी बोलिए या आपकी इच्छा हो तो आप इसे सब मैंडिबुलर बोलिए।
सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर बोलिए, ये हो गया। ये पाया जाता है आपके कहाँ पे, ये पाया जाता है बिलो जॉस, जॉ बोन, जॉ बोन्स के नीचे, और इसकी डक्ट का नाम है, ये एम और एम है, इसको उल्टा करना होता है, एम और एल को उल्टा करोगे तो क्या आ जाएगा, डब्लू, वार्टन्स डक्ट, है ना। देखो एनसीईआरटी में बेटा ये दिया नहीं है, आपको ईमानदारी से बता दूँ एनसीईआरटी में ये ग्लैंड्स के नाम दिए नहीं हुए हैं, लेकिन उतनी ही ईमानदारी से बता दूँ कि आपको ये याद करने पड़ेंगे, आपको ये पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि क्वेश्चन बनने की संभावनाएँ हैं आपकी एनसीईआरटी में नाम ले रखा है। इस वजह से एनसीईआरटी में जिस चीज का भी नाम लिख रखा है ना, वो एनसीईआरटी वाला पूछने के लिए फ्री है, आप उस पर क्लेम नहीं कर सकते यार एनसीईआरटी में लाइन नहीं है। तो हम यहाँ पे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ रहे हैं, हमने ग्लैंड्स के नाम ही तो पढ़े हैं। नाम भी कितने कठिन है देख लो ना, parotid, sublingual, submaxillary. Position parotid gland, गलसुआ से याद है गालों के ऊपर पाया जाता है, कान के पास। <coughs> इसकी डक्ट कौन हुए, पी, पीएल, पैरोटिड की स्टेंसन्स डक्ट, सबलिंगुअल की आप बोल देते हो रिविनस डक्ट, और सब मैक्सिलरी में उल्टा कर दो वार्टन्स डक्ट। दो बार पढ़ लोगे याद हो जाए, समझ में आ रहा है। और इन तीनों का कलेक्टिव सिक्रीशन आता है इन डक्ट्स के थ्रू, स्टेंसन्स डक्ट, बार्थोलिन डक्ट और वार्टन्स डक्ट के थ्रू, कहां पे, बकल कैविटी के अंदर। कहां आता है, बकल कैविटी के अंदर। और इसके सिक्रीशन को कलेक्टिवली क्या बोलते हैं हम, हम इसे बोल देते हैं सलाइवा, लार। ये हमारी लार ग्रंथियां हैं, सलाइवरी ग्लैंड है जो सलाइवा बनाती हैं। अब इस सलाइवा के अंदर क्या-क्या पाया जाता है, यहां बड़ी फोकस की बात है कि सलाइवा का कॉम्पोजिशन क्या है। नहीं दिया है आपके एनसीईआरटी में, एक बार मुझे देखने तो दे रखा है क्या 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 दे रखा है। इनका जो कंप्लीट आप देख रहे हो सलाइवा को जब देखते हो तो इनका जो कंप्लीट सिक्रीशन आ रहा है जिसे सलाइवा बोल रहे हैं, इस सलाइवा के अंदर पाए जाते हैं कुछ तो इलेक्ट्रोलाइट्स, है ना। एनसीईआरटी की बात करूं, एनसीईआरटी के हिसाब से बात करें अगर अपन, तो यहाँ पे कुछ क्या है बच्चे, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जैसे potassium ion, chloride ion, bicarbonate ion, ये सब आयंस हैं। और ये आयंस पॉजिटिव और निगेटिव, ये आयंस मिलके इसका पीएच जो है वो 6.8 के पीएच के आसपास रखते हैं। 6.8 पीएच का मतलब समझ में आया, ये क्या है, स्लाइटली एसिडिक है, हाईली एसिडिक नहीं है। कैसा है ये, स्लाइटली एसिडिक पीएच, याद रखना है आपको ये।
इसका पीएच कैसा हो जाता है? Slightly acidic pH due to presence of electrolyte. In electrolytes के अलावा यहाँ पे पाए जाते हैं एंजाइम्स। यहाँ पे क्या पाए जाते हैं? यहाँ पे और पाए जाते हैं एंजाइम्स। ध्यान से दे, यहाँ पे एंजाइम्स भी पाए जाते हैं। एंजाइम्स में यहाँ पे एक तो है लाइसोजाइम, एक तो क्या हो गया यहाँ पे लाइसोजाइम। ये लाइसोजाइम कैसे काम करता है? एंटीबैक्टीरियल। ये अगर आप जो खाना खा रहे हैं उस खाने में अगर थोड़े बहुत बैक्टीरिया हैं, बिल्कुल सड़ा खा रहे हैं तब तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे एंटीबैक्टीरियल एंजाइम है लाइसोजाइम, थोड़े बहुत बैक्टीरिया हैं तो लाइसोजाइम उनको मार देगा। क्या करेगा? मार देगा। प्लस यहाँ पे एक एंजाइम और है जिसे हम बोलते हैं टाइलिन, या आप इसे दूसरा नाम देते हैं सैलिवरी एमाइलेज। ये टाइलिन या सैलिवरी एमाइलेज क्या करता है? ये स्टार्च को डाइजेस्ट करता है। करेंगे अभी हम लोग, ध्यान से देखें। पहले इलेक्ट्रोलाइट समझ लिया, एंजाइम समझ लिया, ये दो चीज समझ में आ गई। इसके अलावा इसमें थायोसाइनेट भी है, बहुत सारी चीजें हैं। यहाँ पे एंटीबॉडीज भी पाई जाती हैं। मैं इसको अलग से मेंशन जरूर करूंगा कि आपके बॉडी के अंदर अगर कोई वायरस आ रहा है तो उसके प्रोटेक्शन के लिए आपके पास यहाँ पे ऑलरेडी क्या है, एंटीबॉडी है, आईजीए एंटीबॉडी भी पाई जाती है। एक बार सवाल इस पे भी पूछा जा चुका है कि सलाइवा के अंदर कौन सी एंटीबॉडी पाई जाती है? कौन सी एंटीबॉडी बेटा? आईजी, आईजीए एंटीबॉडी पाई जाती है। इस पे भी सवाल आ चुका है। तो क्या-क्या चीजें हो गई आपके सलाइवा में? कुछ तो आयंस हो गए, इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, H plus, K plus, C L minus, H C O three minus, ये सब मिलके स्लाइटली पीएच कंडीशन लेके आते हैं। यहाँ पे एंजाइम प्रेजेंस है, लाइसोजाइम जो एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी कर रहा है, मैंने लिखा नहीं, बट यहाँ पे आप देखेंगे तो थायोसाइनेट भी पाया जाता है इन आयंस में, वो भी इसके साथ मिलके एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी शो करता है। एंजाइम में टाइलिन हो गया, एंटीबॉडीज पाए जाते हैं, इतना बहुत है। ये सब मिलके ध्यान देना, यहाँ पे अब आपने खाना, अब आपके डाइजेशन की बात कर रहे थे, ग्लैंड की बात हो गई, पूरी बात समझ में आ गई। अब मैं आपको सिखाता हूं डाइजेशन। जरा देखो डाइजेशन होता कैसे। डाइजेशन कहाँ पे? Digestion in mouth. Digestion in mouth. जब आप माउथ के अंदर डाइजेशन की बात करते हैं तो माउथ के अंदर जो डाइजेशन का प्रोसेस है, यहाँ पे माउथ के अंदर डाइजेशन के दोनों प्रोसेसेस चल रहे हैं। दोनों का मतलब आप जब माउथ के अंदर देखते हो तो यहाँ पे मैकेनिकल प्रोसेस भी चल रहा है।
यहाँ पे फूड का मैकेनिकल डाइजेशन भी चल रहा है और यहाँ पे फूड का बायोकेमिकल डाइजेशन भी। हाँ, हमने सीखा तो था कि डाइजेशन इन्हीं दो प्रोसेस के हेल्प से होगा। तो यहाँ पे फूड का मैकेनिकल डाइजेशन और बायोकेमिकल डाइजेशन दोनों चलता है। ये कैसे चल रहा है? मैकेनिकल डाइजेशन जो है वो किया जा रहा है टीथ के द्वारा। टीथ जो हैं वो फूड को क्या कर रहे हैं? मैस्टिकेट कर रहे हैं। यहाँ पे उस प्रोसेस को बोल रहे हैं जो मैकेनिकल डाइजेशन चल रहा है। कौन चला रहा है? Mechanical digestion is done by teeth. और टीथ के द्वारा जो मैकेनिकल डाइजेशन का प्रोसेस है, दैट प्रोसेस इज मैस्टिकेशन। बहुत इंपॉर्टेंट। क्या है वो प्रोसेस? मैस्टिकेशन या chewing. The process is mastication और चीविंग। यहाँ पे क्या चल रहा है? खाने को चबाना। समझना, खाने का चबाना, चबाया जाना क्यों जरूरी है? आप लोगों ने सुना होगा कि आप खाने को जितना ज्यादा चबा के, जितना ज्यादा चबा के उसको खाएंगे उतना जल्दी डाइजेस्ट हो जाएगा। इसकी बात सुनते हैं। आजकल के नॉर्मल लाइफ में ऐसा नहीं है। लोगों को सबको बहुत तेजी है और लोग अपनी तेजी की वजह से खाने को आधा अधूरा चबाया, दो चार बार इधर उधर घुमाया मुंह में और निगल जाते हैं, इनगल्फ कर जाते हैं। ये एक गलत प्रोसेस है, ये एक रॉन्ग प्रोसेस है, क्योंकि ऐसे अगर आप खाना खाते हो तो आपके फूड के डाइजेशन में टाइम ज्यादा लगता है। आप सीखेंगे कि यार खाना चबाने से खाने के डाइजेशन का क्या मतलब है, क्या फायदा है। आओ सिखाता हूं। देखो, आप मान लो आपके पास खाने का इतना बड़ा पार्टिकल है, है ना, आपने यूं मुंह खोला और काट लिया रोटी यूं बड़ा सा, इतना लंबा चौड़ा पीस आपने, इतना लंबा चौड़ा बाइट आपने काट लिया। अब अगर आप सोचो कि आप ये बाइट काटने के बाद इसको मुंह में एज सच रखते हो, ऐसे कि ऐसे ही, और चाहते हो कि ये जल्दी डाइजेस्ट हो जाए, तो डाइजेशन कौन करा रहा है? डाइजेशन करा रहे हैं केमिकल्स। सुनो बच्चे, वो केमिकल्स आते हैं और वो केमिकल्स इसके सरफेस पे, वो केमिकल्स इसके सरफेस पे यहाँ पे वो हार्मोन क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं।
और ये हार्मोन यहाँ पे इकट्ठे होके इस फूड का डाइजेशन स्टार्ट करते हैं इस सरफेस से धीरे धीरे अंदर, है ना, खाना इसको डाइजेस्ट करते हैं। तो इनको जो सरफेस एरिया मिलता है वो मिलता है इतना काम करने के लिए जो बोलस का था। लेकिन अगर आपने इसको मैस्टिकेट कर दिया और इसी बोलस को मैस्टिकेट करके, इसी टुकड़े को मैस्टिकेट करके आपने अगर ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़, ज्यादा छोटे ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया, यही फूड पार्टिकल है, इसी को चबाया है आपने, मैस्टिकेट किया है और ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया, तो तोड़ने के बाद इसे क्या मिलता है? तोड़ने के बाद इसे एंजाइमेटिक एक्टिविटी के लिए क्या सरफेस मिलता है? अब वो एंजाइम्स को छोटे छोटे पार्टिकल्स मिलते हैं और इसके वजह से जो एंजाइमेटिक एक्शन का सरफेस एरिया है मैस्टिकेशन की वजह से वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। क्या किया आपने, पूरा बोलस था, आपने इसका मैस्टिकेशन किया, इसका चीविंग। समझेंगे एक एक बात को अच्छे से, मैस्टिकेशन या चीविंग, आप इसको चबा गए, तो चबाने की वजह से क्या होता है, surface area in any time, surface area of food increase many time, कई गुना उस फूड का सरफेस एरिया क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिससे कि एंजाइमेटिक एक्शन उस पर क्या होता है, तेज हो जाता है। तो फास्टर एंजाइम एक्शन, इससे क्या हो जाता है, एंजाइमेटिक एक्शन क्या हो जाता है, उस पर फास्ट हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चे, इस पे एंजाइमेटिक एक्शन क्या हो जाता है, फास्ट हो जाता है, जिससे ये खाना तेजी से डाइजेस्ट होता है। तो सबसे पहले आपने क्या किया, यहाँ पे मैस्टिकेशन करके क्या कर दिया, सरफेस एरिया इंक्रीज कर दिया। समझ में आ रहा है? By chewing surface area of food is, food का सरफेस एरिया क्या कर दिया आपने, इंक्रीज कर दिया।
जैसे ही खाना आपके बकल कैविटी में आता है, जैसे ही खाना कहाँ आता है, आपके बकल कैविटी माउथ के अंदर आया, आपके माउथ के अंदर टंग है, याद करो टंग, टंग के ऊपर पाए जा रहे थे रिसेप्टर्स, पैपिलास थे, टेस्ट बड्स थे। टंग को पता चल जाता है कि मुंह के अंदर कुछ खाना आ गया है, कुछ खाने पीने का सामान आ गया है। जरूरी नहीं कि खाना आए, बहुत से बार खाने के बारे में सोचने से, बहुत से बार खाने के कोई अच्छा आपका पसंदीदा खाना है उसकी स्मेल आने से, बहुत से बार अच्छे खाने के बारे में बात करने से, बात कर लें, देख लें, सुन लें उसके बारे में या सूंघ लें कहीं से भी, अगर आपके मनपसंद के कुछ फूड है, खाने की बात आती है, तो जो बायोकेमिकल डाइजेशन है ना, ये चालू हो जाता है। मतलब यहाँ से जो सैलिवरी ग्लैंड्स हैं, है ना, सैलिवरी ग्लैंड्स पे, अब हम मान रहे हैं कि भाई आपका वैसा वाला खाना नहीं है, आप खाना खा रहे हो, बाइट आया है, बाइट आया, जीभ पे गया, टंग पे गया, खाना आया तो कहाँ गया बेटा, टंग पे गया। टंग के ऊपर है पैपिलास, पैपिलास के ऊपर है टेस्ट बड्स, इन टेस्ट बड्स ने डिटेक्ट किया कि खाना आ गया है और इन्होंने ब्रेन को मैसेज भेजा, क्रेनियल नर्व को। ब्रेन का सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम या पैरासिम्पैथेटिक, इस पे भी सवाल बनता है, है ना, पैरासिम्पैथेटिक या सिंपैथेटिक। यहाँ पे याद रखना कौन सा नर्वस सिस्टम इंपॉर्टेंट है, इसलिए साथ साथ ही लिखता हूं। यहाँ पे पैरासिम्पैथेटिक ब्रेन के पास जो क्रेनियल नर्व्स गई थी उसमें से पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होके किसको एक्टिवेट कर देता है, सलाइवेशन। ये एक्टिवेट क्या कर देता है, सलाइवेशन। मतलब सलाइवरी ग्लैंड का, सलाइवरी ग्लैंड का जो सलाइवा था, सलाइवेशन चालू कर देता है, मतलब सलाइवा का सिक्रीशन चालू कर देता है, जिससे ये जो सलाइवा है, ये सलाइवा आता है, जिससे ये सलाइवा जिससे ये सलाइवा आ जाता है। कैसे? Through glands, sorry through ducts. अब तो डक्ट्स के नाम भी पता है, थ्रू डक्ट्स ये सलाइवा आ गया यहाँ पे। बकल कैविटी के अंदर, माउथ के अंदर पहले से आपने चबाया हुआ खाना रखा हुआ है, क्यू फूड रखा हुआ है, सलाइवा आ गया। ये दोनों चीजें आपस में मिक्स होती। क्यू फूड और जो सलाइवा है, ये सलाइवा, ये च्यू फूड और सलाइवा आपस में क्या होते हैं, मिक्स होते हैं।
इनकी होती है मिक्सिंग। क्या होती है बच्चे? मिक्सिंग होती है, ध्यान से देख। इनकी मिक्सिंग होने से इसको चबाए हुए खाने के साथ जब सलाइवा मिक्स हो जाता है, इसे अब हम बोलना शुरू करते हैं बोलस। इसे क्या बोलते हैं? बोलस। देखो आपसे ये भी सवाल बन सकता है, एनसीईआरटी में दिया है, कहाँ पे बोलस बोलेंगे, कहाँ पे काइम बोलेंगे, कहाँ पे काइल बोलेंगे। तीन नाम आपको मिलेगा फूड की सिचुएशन के साथ, बोलस, काइम और काइल। हम बोलते कहाँ से हैं? मुंह से, तो मुंह के अंदर बोलस बोलते हैं। बोलस जहां से बोला जाता है वहां पे क्या बोलस बोल दिए। हुआ क्या, यहाँ पे जो च्यूड फूड था हमारा उसके साथ सलाइवा मिक्स हो गया है, और इस सलाइवा के अंदर आपको पता है यहाँ पे एंजाइम भी है। तो यहाँ पे इस बोलस के अंदर जो भी फूड है, अगले पे चलते, इस बोलस के अंदर अब चूंकि हमने खाने की जब हम बात किए थे, जब हमने खाने की बात की थी, तो इस बोलस के अंदर जो हमारा कॉम्प्लेक्स है तो कॉम्प्लेक्स ही ना, बस ये कैसा है, चबाया हुआ। जो हमारा कॉम्प्लेक्स चबाया हुआ खाना है, इस बोलस के अंदर, इस कॉम्प्लेक्स च्यूड फूड के अंदर क्या सिचुएशन है, <coughs> यहां पे आपको मिल जाता है कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, यहां पे आपको मिल जाता है कॉम्प्लेक्स फैट्स एंड लिपिड, है ना। इसके अंदर हमने पहले डिस्कस कर लिया ये फूड के अंदर। यहां पे है, अलग से करूंगा कलर थोड़ा सा चेंज, यहां पे है कॉम्प्लेक्स पैरा पॉलीसैकेराइड। हम जो कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड ले रहे हैं, हम ये मान रहे हैं कि हमने खाना खाया है, तो मेनली वो कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड यहाँ पे स्टार्च के फॉर्म में ही आ रहा है। हम जब खा रहे हैं, किस फॉर्म में आ रहा है? स्टार्च के फॉर्म में। इस बोलस के साथ जो मिक्स हुआ है सलाइवा, इस बोलस के साथ जो सलाइवा मिक्स हुआ है उसके अंदर है सैलिवरी एमाइलेज। बिल्कुल नाम याद रखेंगे, सैलिवरी एमाइलेज, या इसी को टाइलिन भी बोलते हैं।
इसको क्या बोलते हैं? टाइलिन। ये टाइलिन या सलेवरी एमाइलेज ये बेसिकली किसके ऊपर काम करता है? सिर्फ स्टार्च पे। ये देखो प्रोटीन और लिपिड के ऊपर कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ किसका डाइजेशन हो रहा है? स्टार्च का। इसका डाइजेशन करके 30% of the starch is digest. कितना? 30%। पूरा पूरा डाइजेस्ट नहीं कर पाता ये, 30% मतलब पार्शियल डाइजेशन हो गया स्टार्च का। और ये बोलस जो है, बोलस के अंदर क्या हुआ, ये पूरा प्रोसेस अगर मैं देखूं तो मैं बोलूंगा कि यहाँ पे हुआ क्या। यहाँ पे पहली बात जो सबसे इंपॉर्टेंट हुआ, partially, partial digestion of, partial digestion of starch. Starch का क्या हो गया? पार्शियल डाइजेशन, यस और नो, प्लस अनडाइजेस्टेड प्रोटीन है फैट, ये वही रह गए। बोलस के अंदर, माउथ के अंदर डाइजेशन सिर्फ किस चीज का हुआ है? इस कॉम्प्लेक्स पार्ट का, यस और नो, सॉरी इस कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड का सिर्फ डाइजेशन इसका हुआ है और कोई डाइजेस्ट नहीं, जो जैसा था वैसा ही। यहाँ पे ध्यान देने वाली एक बात और है, यहाँ पे जो डाइजेशन हुआ है ना, इस डाइजेशन के समय जो पीएच था वो था 6.8। इस डाइजेशन के पॉइंट टाइम पे जो पीएच है वो है 6.8, स्लाइटली एसिडिक। दो चीजें चाहिए होती हैं यहाँ पे, आपको याद भी रखना है, स्लाइटली एसिडिक पीएच चाहिए होता है इस सलेवरी एमाइलेज को काम करने के लिए। तो एक चीज तो ये हो गया, डाइजेशन में यहाँ पे क्या हो गया, स्लाइटली एसिडिक कंडीशन। दूसरी चीज आपको याद क्या रखना है हमेशा कि जो सलेवरी एमाइलेज है ओनली डाइजेस्ट कुक्ड कार्बोहाइड्रेट, बहुत इंपॉर्टेंट। ये हमेशा किसको डाइजेस्ट कर सकती है? कुक्ड कार्बोहाइड्रेट को, ये रॉ वाले को डाइजेस्ट नहीं कर सकती। अब इसको मैं समझा सकता हूं आपको, बहुत छोटा सा एग्जांपल है, सुनिए। ये डायरेक्ट सवाल बनता है कि सलेवरी एमाइलेज कैसे कार्बोहाइड्रेट को, तो जो बेक्ड होगा, जो कुक्ड होगा, कच्चा रॉ वाले को नहीं कर पाता। क्यों बताता हूं रीजन, आप खुद टेस्ट करना घर पे।
मम्मी के पास जाना, मम्मी जो आटा दे मतलब गूंथ रही है ना जिससे रोटी बनाएँगी, आप मम्मी से बोलना मम्मी थोड़ा सा आटा दे दो मुझे। क्या करोगे? मुझे टेस्ट करना है कुछ, क्योंकि ये आटा है क्या, इस आटे के अंदर है क्या? आटे के अंदर मेनली क्या है? कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड्स। तो आप बोलोगे कि मुझे तो पॉलीसैकेराइड का टेस्ट करना है, आपने उस पॉलीसैकेराइड को मुँह में डाला, चबाना शुरू किया, पॉलीसैकेराइड को क्या किया? चबाना शुरू किया। आप चबाते जाओ चबाते जाओ, आटे को चबाते रहो, आपको कोई टेस्ट नहीं आएगा, नो टेस्ट। लेकिन आप उसी आटे की रोटी बना लो। मम्मी जब रोटी बना ले तो मम्मी से बोलो मम्मी एक बार एक काम करना है, गरम गरम सा रोटी का पीस देना, एक रोटी का टुकड़ा लो और उसको खाओ, एंड कीप चीविंग, चबाते रहो, मेस्टिकेट करते रहो, चबाते रहो, चबाते रहो, चबाते रहो। After some time you will taste that कि वो थोड़ा थोड़ा सा आपको मीठा लगने लगा है। क्यों? क्योंकि आपके मुँह में जैसे ही खाना आया, सलाइवा आया, सलाइवा से, सलाइवा के अंदर क्या है? सलेवरी एमाइलेज है। सलेवरी एमाइलेज ने क्या किया, यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स स्टार्च था, इस स्टार्च को उसने पार्शियली डाइजेस्ट कर दिया इस एसिडिक पीएच पे। ये भी लिख दूं क्या, डाइजेस्ट करके क्या बनाता है, लो लिख ही देता हूं। उसने उसको डाइजेस्ट करके बना दिया माल्टोज शुगर, और ये माल्टोज के वजह से ना आपको मीठा लगता है रोटी, है ना। उसने किसमें कन्वर्ट कर दिया, माल्टोज और अल्फा डेक्सट्रिन में, और इसी माल्टोज के वजह से आपको स्वीट टेस्ट आता है। लो, चाह नहीं रहा था लिखना लेकिन है, कोई बात नहीं, क्या समझ में आनी चाहिए। जो भी लाइन है, जो भी वर्ड है, अब उसके लिए जहाँ तक जाना है अपन जाएँगे। उसके लिए वो क्या लगने लगता है आपको, स्वीट टेस्ट का लगने लगता है। तो समझ में आया माउथ के अंदर कितना डाइजेशन हुआ। माउथ के अंदर जो बोलस बना है, जो बोलस बना है, अब ये ऐसा नहीं कि ये अलग से प्रोसेस हो रहा है, बोलस के ऊपर ऐसे एंजाइम चिपके और यहीं पे प्रोसेस हो रहा है। बोलस के ऊपर एंजाइम, क्योंकि यहाँ पे मैस्टिकेटेड है और ये सलिवरी एंजाइम, यहीं पे ये प्रोसेस चल रहा है, चल रहा है, इसी जगह पे प्रोसेसिंग हो रही है, हो रही है, हो रही है। होने के बाद क्या हुआ, यहाँ पे ये दोनों पार्ट प्रोटीन और ये ये तो अनडाइजेस्टेड रह गए, लेकिन इसमें जो पॉलीसेकेराइड था वो कन्वर्ट हो गया डेक्सट्रिन और माल्टोज में। किसमें कन्वर्ट हुआ बेटा? वो कन्वर्ट हो गया डेक्सट्रिन एंड माल्टोज में, और वहाँ से माल्टोज की वजह से आपको स्वीट टेस्ट आने लगा। यानी अब जो आपके माउथ के अंदर जो आप चबा रहे थे वहाँ पे तुरंत ही साइमल्टेनियसली काम हो रहा था, उस बोलस की सिचुएशन क्या हो गई कि उसके अंदर पार्शियली डाइजेस्टेड स्टार्च है और अनडाइजेस्टेड प्रोटीन और फैट है, और अब ये फूड पार्ट बढ़ेगा आगे के तरफ। कहाँ पे बढ़ेगा? आगे के तरफ बढ़ेगा। आइए इसे आगे बढ़ाते हैं, अगले हिस्से में जाते हैं। And this food particle will be transported to the next part.
यहाँ पे लिखना पड़ेगा तभी आएगा मजा। यस और नो? अभी हमारे बोलस के अंदर क्या-क्या चीजें हैं, अभी हमारे बोलस के अंदर क्या-क्या चीजें हैं, ये बताऊं मैं, ये पूरा हमारे बोलस की सिचुएशन अब क्या हो गई है, ये है हमारा बोलस यहां से बकल कैविटी के अंदर। यस और no? And this bolus is transported to the next part. The next part is pharynx. आ जाओ, pharynx. Bolus with partially, bolus with partially digested, bolus with partially digested, bolus with partially digested carbohydrate, bolus with partially digested carbohydrate and bracket maltose. सवाल ये क्या बनता है? Bolus with partially digested carbohydrate, maltose plus alpha dextrin and undigested and undigested protein and undigested proteins and fats. Partially digested क्या बेटा? Carbohydrate and undigested protein and fats comes to posterior part. अब मैंने posterior लिखा है, समझ जाओगे ना, पैर के तरफ चल रहे हैं। Comes to posterior part of alimentary canal, alimentary canal, that is posterior part of alimentary, क्या बोल रहे हैं? Come to posterior part of alimentary, that is pharynx. कहाँ जाएगा खाना? फैरिंक्स में चला आएगा। जरा फैरिंक्स के बारे में समझते हैं। फैरिंक्स में जहां पे खाना आया है, आप याद करिए आपकी जो माउथ था ना, माउथ मुंह बनाया था आपने, माउथ कुछ ऐसा है।
लाओ। यहाँ पे आप बेसिकली समझिए मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। माउथ ऐसे है, बता ही सकते, ये लो mouth, mouth opening is the transverse slit ऐसे। और एलिमेंट्री कैनाल कैसी है आपके आगे की एलिमेंट्री कैनाल कैसी है? पूरी ऐसी लॉन्गिट्यूडनल, ये है ऐसा और ये है ऐसा। तो इस पाइप को जोड़ने के लिए हम लोग हमेशा यहाँ पे जब भी ज्वाइन करते हैं तो ज्वाइनिंग के लिए एक लगाते हैं ना ऐसी pipe. This is actually the pharynx, यही है फैरिंक्स। समझ में आ रहा है क्या किया हमने? Mouth is a transverse slit. अब लिख रहा हूं यहाँ पे, अब लिखूंगा तो समझ में आएगा आपको। माउथ इज माउथ स्लिट, जो मुख छिद्र है, is transverse slit, is transverse slit and alimentary canal, element perpendicular to it. Alimentary canal क्या है इसके ठीक परपेंडिकुलर है। तो, तो join buccal cavity, join buccal cavity esophagus, buccal cavity को ईसोफेगस से जोड़ने के लिए a curve, a curved tube is present called as pharynx. इसी कर्व ट्यूब को क्या बोलते हैं आप? फैरिंक्स। क्लियर है बच्चे? <coughs> जब हम पोजीशन की बात करते हैं ना, जब हम पोजीशन की बात करते हैं इस फैरिंक्स के, तो हमें पता चलता है ये जो curve tube, this is pharynx, this is pharynx. Clear है बच्चे? इस फेरिंग्स के रीजन में यहां से आके फिर से स्टार्ट हो जाए इसोफेगस। क्लियर है? सुनेंगे बच्चे बहुत ध्यान। ये जो फेरिंग्स का रीजन है, ये हमारा बकल कैविटी है, इसी के ऊपर हमारा नेजल चैम्बर, इसी के ऊपर हमारा क्या पाया जाता है? नेजल चैम्बर। आता हूं वो, इसी के ऊपर क्या हमारा नेजल, ठीक है। इस नेजल चैम्बर के दो ओपनिंग होती इस बकल कैविटी, सॉरी इस फेरिंग्स रीजन के अंदर। This opening is called as nasopharynx. जहां पे ये पाया जाता है ना, ये ओपनिंग पाई जाती है। थोड़ा सा और इस, इस हिस्से में दो ओपनिंग पाई जाती है। और आपको पता है यहाँ पे एक ऐसे स्ट्रक्चर लगी, ये वो लाइनिंग है ना, जहाँ से ये लाइन शुरू हो रही, ये वो लाइनिंग है, बाउंड्री है जो बोल बकल कैविटी खत्म। थोड़ा यहाँ ये बकल कैविटी खत्म, ये ऊपर का हिस्सा है बेटा नेजल चैम्बर। ध्यान से देख लो, छोटी छोटी बातें हैं। नेजल चैम्बर, ठीक है। और यहां से अगर मैं इस बकल कैविटी की लाइनिंग खींचूं, आने दूं, तो ये हो गया वो हिस्सा जो ओरल कैविटी, मतलब हमारे माउथ के सामने। यहाँ पे भी बेस वाले रीजन पे आपने टंग रखा।
ये टंग है, तो ठीक इसके सामने वाला। और इसके नीचे अगर आपको पता है तो साउंड बॉक्स के साथ ना, ईसोफेगस के साथ साथ यहाँ पे लैरिंग्स भी, का जो अपर पार्ट है, this is called as larynx. अगर मैं आपको पूरा बताऊं अच्छे से, जो अभी सिखाऊंगा अभी समझाऊंगा अभी, तो ये है एयर पाइप। ये क्या बेटा? एयर पाइप। और ये है एयर पाइप, या इसे बोलते हैं ट्रैकिया। ठीक है, देखते रहना। ट्रैकिया का जो सबसे ऊपर का हिस्सा होगा, रेस्पिरेशन में ही समझाऊंगा इस, इसे बोलते हैं हम लोग लैरिंग्स या साउंड बॉक्स। यही हमारे ये जो जो टच करते हैं, जो हिलता है ना, कुछ निगलो, कोशिश करो कुछ निगलने की, और निगलते हुए इसको टच करके गर्दन को रखो और निगलो, है ना। तो दो चीजें आपको फील होता है। आप अगर इसको टच करके कुछ बोलते हो ना इस गुंडी को, तो आपको लगता है कि इस पे वाइब्रेशन हो रहा है, क्योंकि यही है साउंड बॉक्स, यहीं से आवाज निकालते हो, यही है लैरिंग्स। ठीक है, इस लैरिंग्स के ठीक पीछे जो हिस्सा जुड़ा हुआ है ना फेरिंग्स का, वो भी है जो इसके साथ एसोसिएटेड स्ट्रक्चर है, ये भी ध्यान रखना और ये भी ध्यान रखना। तो फेरिंग्स जो है वो बेसिकली आपको तीन पार्ट्स में क्लियर कट डिवाइडेड दिखाई देता है। एक पार्ट हो जाता है जो नेजल चैम्बर के साथ जुड़ा है, एक पार्ट हो जाता है जो किसके साथ जुड़ा है, नेजल चैम्बर के साथ जुड़ा है, इसे आपने क्या बोल दिया, नेजोफेरिंग्स। ये नेजोफेरिंग्स हो गया। ये हिस्सा जो ओरल कैविटी का हिस्सा बन रहा है, तो खाना यहां से आएगा, ये हिस्सा यहां तक का, ये ओरोफेरिंग्स। तो फेरिंग्स तीन पार्ट में बड़े क्लियर डिवाइडेड होता है, ध्यान से देख। वन इज फेरिंग्स, क्यों सिखा रहा हूं क्योंकि अगले चैप्टर में भी जरूरत है, तो मैं यहीं से कनेक्शन बनाते चलूं। ओरोफेरिंग्स, और जो नीचे फूड पाइप का जो हिस्सा है जो इसके साथ जुड़ा है, this this is the laryngo.
और मुझे आपको यहाँ से ना एक चीज और दिखाना कि आप बोल रहे हैं कि अगर हम फूड पार्टिकल की बात कर रहे हैं, मेरे साथ देखना बच्चे, समझ में आएगा। आप अगर फूड पार्टिकल की बात करें तो ये पार्टिकल भी यहीं से आ रहा है, फैरिंक्स से ही आ रहा है, यस और नो। और इसी के अंदर जो एयर आ रहा है, हवा भी, हवा भी इसी से आ रही है, यस और नो। खाना भी इसी से, हवा भी इसी से। मुझे बस यही लाइन दिखाना था कि NEET वाले यही लाइन पूछते हैं <coughs> कि अगर आप बात कर रहे हैं फैरिंक्स, तो अब तो आप देख के बता सकते हैं यहां से कि हाँ क्लियर है क्या, pharynx is pharynx is common pathway for food and air. Pharynx is common pathway for food and air both. ये दोनों के लिए क्या है, कॉमन पाथवे की तरह से काम करता है। क्लियर है बच्चे, क्लियर है? फैरिंक्स का पूरा स्ट्रक्चर हमने बना के दिया, सॉरी पूरा स्ट्रक्चर, ये जो हिस्सा जो इसके साथ जुड़ा है वो हो गया लैरिंगोफैरिंक्स, पूरा स्ट्रक्चर बन गया। क्लियर है बच्चे? Food and air both. यहाँ पे अगर मैं फैरिंक्स की बात करूं तो आपको बताऊं कि जो फैरिंक्स की ट्यूब है ना, जो उसकी ट्यूब वो स्ट्रक्चर है ऐसे, इस स्ट्रक्चर का, स्ट्रक्चर में दोनों हिस्से हैं। इसके अंदर कुछ वॉलेंट्री पार्ट भी है और कुछ क्या है, इनवॉलेंट्री पार्ट भी है। ये दिखाता हूं, ये क्या करता है, कॉमन पाथवे पर फूड एंड एयर। यहाँ पे जैसे ही हम इसके आगे जाते हैं ना, ईसोफेगस के साथ ही एक्सप्लेन करूंगा, कोई बात नहीं। तो जो बोलस है वो बोलस यहाँ से ट्रांसफर होते हुए यहाँ पे आ चुका है, यस और नो, यहाँ पे आ चुका है। और खाना जो है इस रास्ते से, बोलस अपना इस रास्ते से कहाँ आ जाएगा, इसोफेगस। तो देख लो भैया, फैरिंक्स में आया था खाना, फैरिंक्स क्या है कैसे है सिखा दिया। फैरिंक्स में बोलस आया था और वो बोलस ट्रांसफर हो गया इसोफेगस से। यहाँ से फूड जो है दोनों के लिए रास्ता है। और फिर यहाँ से होगा क्या, आप समझ गए कि जो फूड है, जिसे अभी आप क्या बोल रहे थे, बोलस बोल रहे थे, फॉर्म में आपका बोलस के फॉर्म में, bolus is transported to.
Your bolus is transported to oesophagus. अब ये खाना कहाँ भेज दिया गया है? इसोफेगस के। क्लियर बच्चे? बोलस था वो खाना बढ़ते बढ़ते अब आ गया है इसोफेगस के। क्लियर है? अब देखें इसोफेगस के बारे में, इसोफेगस की क्या कहानी है, क्या स्टोरी, ये डिस्कस। इसोफेगस की बात करते हैं बेटा, आ जाओ। चलो बच्चों, तो नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं इसोफेगस। इसोफेगस क्या है? इसोफेगस नॉर्मली एक पाइप के जैसा, एक पाइप है एक्चुअली। क्या ये एक पाइप है, नॉर्मल सी ऐसे एक्सटेंडेड पाइप। देखेंगे और समझेंगे जरा इस बात को। वैसे मैंने आपको दिखा तो दिया है, यहाँ पे आपको इसोफेगस दिखाया है, ऐसी सी पाइप है। ये पाइप एक्चुअली कर क्या रही है, मैंने आपको बताया था कि जो हमारी ये ट्रांसवर्स स्लिट था माउथ, माउथ के साथ जो हमारा एलिमेंट्री कनाल है वो 90 डिग्री पे है, इसको हमने ऐड कर लिया था फेरिंग्स से, ठीक है। फेरिंग्स जो है वो बोलस को इसोफेगस में ट्रांसफर कर देता है, जो माउथ के अंदर है बोलस, याद करिए माउथ के अंदर हमने बोलस बनाया था बच्चे, बोला था कि इसको बोलस बोलते हैं, ये रहा। इस बोलस को वो ट्रांसफर कर देता है इसोफेगस में। ये प्रोसेस कहलाता है, जो फेरिंग्स के साथ रिलेटेड प्रोसेस है इस डाइजेशन का, ये प्रोसेस कहलाता है डीग्लूटेशन। आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे आपको 100% मिल जाएगा डीग्लूटेशन। डीग्लूटेशन या स्वैलोइंग, तो क्या बोलते हैं? स्वैलोइंग, खाने को निगलना। क्लियर बच्चे? तो ये डीग्लूटेशन या स्वैलोइंग प्रोसेस से जो फूड पार्ट है, जो बोलस बोला जा रहा है, वो आ गया है ईसोफेगस में। ईसोफेगस में क्या होता है ये हमें देखना है। हम बोल रहे हैं ईसोफेगस क्या है, एक लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है। What is oesophagus? Oesophagus is long tube, एक ट्यूब के जैसा स्ट्रक्चर है, ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर है, ठीक है। It's long tubular structure about, about 25 centimetre, 25 centimetre लगभग लंबी क्या होती है, एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती है। जो क्या कर रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा।
मैंने आपको इस चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था कि अगर हम अपने अपर बॉडी को डिवाइड करें तो अपर बॉडी को आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो था हमारा थोरेसिक पोर्शन, एक था एब्डोमिनल पोर्शन। ध्यान देना बच्चे, हमारा जो माउथ वाला पार्ट है, फैरिंक्स वाला पार्ट है, ये सब अपर अपर बॉडी हाफ के अपर पार्ट में था, थोरेसिक रीजन में था। यस और नो? ये जो लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ये long tubular structure thoracic chamber से निकल के ये हमारे एलिमेंट्री कैनाल को कनेक्ट करता है। जो हिस्सा कहाँ पे है, जो हिस्सा यहाँ पे नीचे के तरफ है, उस ऊपर वाले बॉडी पार्ट को ये थोरेसिक बॉडी पार्ट है। यहाँ पे ये इसके ऊपर की कहानी कहाँ चल रही थी? थोरेसिक चैम्बर में। समझने की कोशिश करना भैया। लेकिन ये ईसोफेगस के हेल्प से हमारा जो एलिमेंट्री कनाल है, उस कनाल का रास्ता जो है वो एंटर कर चुका है थोरेसिक चैम्बर के नीचे एब्डोमिनल चैम्बर। कहाँ एंटर कर चुका है बेटा? एब्डोमिनल चैम्बर के अंदर। यस और नो? ये क्या बोला जाता है? आप इसे ही बोलते हो डाय, ये डायाफ्राम की लाइन। तो डायाफ्राम को पार करते हुए ये नीचे तक आता है। तो ये लॉन्ग ट्यूब है 25 सेंटीमीटर की, ऐसी एक पतली सी ट्यूब है। इस ट्यूब के अंदर अगर आपको याद हो तो अभी भी क्या ट्रैवल क्या कर रहा है, यहाँ पे अभी भी ट्रेवल कर रहा है बोलस। क्या ट्रेवल कर रहा है बेटा? बोलस ट्रेवल कर रहा है। जो बोलस आप लोगों ने एलिमेंट्री कैनाल की स्टार्टिंग वाले पोर्शन माउथ के अंदर सलाइवा के साथ मिक्स किया था, जहां पे अनडाइजेस्टेड प्रोटीन है, अनडाइजेस्टेड फैट है एंड पार्शियली हाइड्रोलाइज्ड या पार्शियली डाइजेस्टेड, यस और नो, पार्शियली हाइड्रोलाइज या पार्शियली डाइजेस्टेड यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट है mix with saliva which is called as bolus. वो बोलस बकल कैविटी से गया था फेरिंग्स के पास। फेरिंग्स ने by the process of deglutition या स्वैलोइंग, स्वैलो करवाया था फूड को। फेरिंग्स क्या करता है? स्वैलो करने में मदद करता है। With the help of swallowing हम उसे ट्रांसफर कर चुके हैं इस, इस ईसोफेगस के अंदर। ये क्या चल रहा है हमारा? यस और नो? और ये ईसोफेगस क्या करता है? ये ईसोफेगस फूड को हमारे जो बोलस है या जो फूड है उसे थोरेसिक चैम्बर से एब्डोमिनल चैम्बर तक ट्रेवल करवा देता है। थोरेसिक चैम्बर से कहां लेके आ गया? एब्डोमिनल चैम्बर तक ट्रेवल करवा देता है। क्लियर है? तो हम जब बात करते हैं ईसोफेगस की तो हम यही बोलते हैं कि ईसोफेगस जो है वो लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, 25 सेंटीमीटर लंबा एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है।
एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। अब कुछ जानवरों की आपने देखा होगा गर्दन बहुत लंबी है, कुछ की गर्दन बहुत छोटी है। अब गर्दन मतलब हेड और इस नेक वाले रीजन के बीच, यहाँ पे तो यहाँ पे इस हिस्से में आपका हो गया माउथ, यहाँ हो गया फेरिंग्स, इसके बाद तो ये पाइप ही है, यस और नो। तो फेरिंग्स तो डिग्लुटेट करवा देगा, स्वेलोड करवा देगा फूड को, फूड का स्वेलोइंग हो जाएगा। उसके बाद फूड को स्टमक तक लेके जाना पड़ता है, किसको, किसको लेके जाना पड़ता है, इसोफेगस को। ऐसे तो जो हम देखते हैं कि जिसकी गर्दन लंबी होगी उसकी इसोफेगस भी लंबी होगी एक तरीके से। हमने तो ह्यूमन का लिख लिया कि लगभग 25 सेंटीमीटर है, पूछा जाता था, वैसे आप आपसे पूछा नहीं जाएगा, ये पहले पूछा जाता था कि सबसे लंबा इसोफेगस किसका है, तो इसका आंसर होता था जिराफ का। और जिराफ का आपको याद होगा गर्दन की लंबाई ऐसे बड़ी सी। क्लियर है बच्चे? तो ये लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जो लेके आता है, इंपॉर्टेंट क्या जरा वो सुनिए, इंपॉर्टेंट क्या है, जब आपका फूड आप बोलस को इंटेक करते हो, स्वेलो करते हो, स्वेलो करने के बाद आपका फूड अभी किस हिस्से तक है, अभी वो आपके फेरिंग्स तक है। आपको लगा यार खाने में कुछ गड़बड़ है, क्या है, आप उसे वापस लेके आ पाते हो, आप उसे क्या कर लेते हो, वापस लेके आ पाते हो। लाइकवाइज यहाँ पे भी जब हम इसोफेगस की बात करते हैं ना, यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, it is, it has, it has two types of muscle. यहाँ पे दो टाइप्स की मसल होती है। It has two types of muscle, one is skeletal muscle. बहुत ध्यान से सुनना, मजा आएगा बेटा। वन इज स्केलेटल मसल, कहाँ पे, one third upper part. One third upper part में क्या है, स्केलेटल मसल पाया जाता है। लेकिन इसके नीचे गए तो इस two by three lower part, यहाँ पे क्या आ जाता है, स्मूथ मसल आ जाता है। यस और नो, क्या आ जाता है, स्मूथ मसल। इससे होता क्या है सुनिएगा, अगर ये पूरी जो लंबाई आपको दिख रही है, मैंने बोला इसका वन बाई थर्ड पोर्शन।
ये वाला जो पोर्शन है, ये वन बाई थर्ड पोर्शन आपका बना है स्केलेटल मसल का। किसका? स्केलेटल मसल का। इस तो इसका फायदा क्या होता है सुनिए, यहाँ जो इनिशियल पार्ट है इसोफेगस के, यहाँ तक हम स्केलेटल मसल यूज कर रहे हैं। आपको मैंने सिखाया है एनिमल टिश्यू के अंदर कि मसल्स तीन टाइप के हैं, एक स्केलेटल मसल है, एक विसरल या स्मूथ मसल है, एक कार्डियक मसल है। कार्डियक मसल की बात हम नहीं करते बिकॉज वो डायरेक्टली रिलेटेड है हार्ट से। हमारे बाकी ऑर्गन के अंदर जो भी मसल्स हैं वो दो वैरायटी के हैं, एक है स्केलेटल, एक है हमारा स्मूथ या visceral muscle. Skeletal muscle nature में क्या होते हैं? स्केलेटल मसल नेचर में क्या होते हैं? हम उनकी फंक्शनिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। यस और नो? स्केलेटल मसल की जैसे हमें हाथ उठाना है, हमें पैर हिलाना है, हाथ पैर हिलाना, जो भी मूवमेंट हो रहे हैं वो स्केलेटल मसल की ओर, ये हमारे, हमारे कंट्रोल में है। लेकिन विसरल मसल्स उनकी फंक्शनिंग को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो होता क्या है, एक बाई ती-, वन बाई थर्ड पार्ट इसका क्या है, वन बाई थर्ड पार्ट तो आपने बोल दिया इसका कि ये है अपर हाफ स्केलेटल मसल, कि भैया खाना अगर यहां तक भी आपको लग रहा है कि गड़बड़ है तो आप वापस निकाल सकते हो। अरे समझ में यार खाना नहीं, नहीं, नहीं सही लग रहा है, यहां से आप वापस निकाल सकते हो। लेकिन एक बार अगर वो खाना, एक बार वो खाना अगर आगे बढ़ गया, इस हिस्से में आ गया, तो ये आपके कंट्रोल में नहीं है, ये आपके कंट्रोल में नहीं है। खाना आगे चलता चला जाता है। खाना क्या होता है? आगे चलता चला जाता है। कैसे? बता चुका हूं, the by the process of peristalsis. कैसे बेटा? पेरिस्टालसिस मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है। तो वन बाई थर्ड पार्ट तो आपने देख लिया कि वो कैसा है, वॉलेंट्री है, लेकिन लास्ट का टू बाई थर्ड पार्ट क्या है, इनवॉलेंट्री है। इसलिए हम एक बार फूड अगर हमारा यहां पहुंच गया तो हम उसको फिर रोक नहीं पाते। यस और नो? तो यहां पे दो चीजें हो रही हैं, एक तो ये हमारे फूड को थोरेसिक चैम्बर से कहां लेके आ रहा है, एब्डोमिनल चैम्बर में। दूसरा यहाँ पे देखिए, ये पूरे पार्ट में अगर आप देखेंगे, इसके पूरे पार्ट में इसोफेगस में there is no digestive gland. यहाँ पे कोई भी डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं है। जैसे माउथ के अंदर एसोसिएटेड सैलिवरी ग्लैंड्स थी, जो सैलिवरी ग्लैंड्स आ रही थी तो वो फूड का माउथ के अंदर डाइजेशन भी करवा रही थी। फेरिंग्स में कुछ नहीं था, pharynx was the common pathway for the air and food both. Yes और नो? जो हेल्प कर रहा है फूड के डीग्लटेशन में। खत्म फेरिंग्स की बात। लेकिन ईसोफेगस में आए, ईसोफेगस के अंदर no digestive juice, no digestive here in oesophagus, in oesophagus.
No digestive juice, तो नो डाइजेशन टेक्स प्लेस। यहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी digestion, no digestion takes place ना। अगर ये लिखूं कि किसी प्रकार का कोई भी तो गलत हो जाए, क्योंकि मैंने खुद ही सिखाया कि डाइजेशन दो टाइप का है, एक है मैकेनिकल, एक है बायोकेमिकल। यस और no? No digestive juice, so no, इसको ऐसा लिखना ज्यादा बेहतर है, no chemical digestion takes place, no chemical या biochemical digestion takes place. Remember in oesophagus no digestive juice, जब यहां पे कोई डाइजेस्टिव जूस ही नहीं है तो no chemical digestion takes place. ये यहाँ पे कोई भी केमिकल डाइजेशन भी नहीं होता है, क्लियर सी बात है। फिर ईसोफेगस में होता क्या है सुनेंगे, सिखा चुका हूं। ओनली इन ईसोफेगस, लाइन हटा देते हम इसको इनबॉक्स कर देंगे। In oesophagus only, in oesophagus only क्या होता है? Only mechanical digestion, only mechanical digestion, that is peristalsis takes place. यहाँ पे क्या हो रहा है? सिर्फ पेरिस्टालसिस। यहाँ पे फूड को किसी भी तरीके से सिंप्लीफाइड नहीं किया जा रहा, कोई केमिकल डाइजेशन नहीं हो रहा। यहाँ पे क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल डाइजेशन होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? जिसे हम लोग बोलते हैं पेरिस्टालसिस। क्या बोलते हैं बच्चे जिसे हम लोग? पेरिस्टालसिस। यहाँ पे सिर्फ पेरिस्टालसिस। टेक दिस, क्लियर है? तो याद रखना है कि फूड हमने जब खाया, क्योंकि मैंने आपको क्या सिखाया है कि मैं हमेशा जब भी चलूंगा मैं हर पार्ट के साथ जहां पे जो डाइजेस्ट होगा वो सिखाते चल रहा हूं। आपकी एनसीईआरटी में चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड करके दिया गया है। फर्स्ट हाफ में एनाटॉमी दी है, सेकेंड हाफ में फिजियोलॉजी दी है। तो होता क्या है, बच्चे जब एनाटॉमी समझ रहे होते हैं तो सिर्फ एनाटॉमी समझ रहे होते हैं, जब फिजियोलॉजी में जाके मैं बोलता हूं वहां पे वो था तो वो भूल जाते हैं।
तो वो रिलेट नहीं कर पाते, वो कनेक्ट नहीं कर पाते। मैं आपको हर पार्ट के साथ डाइजेशन सिखाता चलूँगा, आपको प्रॉपरली समझ में आएगा, अच्छा यहाँ पे ये ये स्ट्रक्चर था, इसकी वजह से खाने का डाइजेशन ऐसे हुआ है, इस समय ये बना है, अब ये आगे जाएगा, यहाँ पे ये ये स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ऐसे डाइजेशन होगा, अब फूड इस फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा चैप्टर वन थ्रू एक साथ एनाटॉमी और फिजियोलॉजी दोनों पढ़ाते हुए चल रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने सीखा, सीख ली ईसोफेगस की बात। अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक सवाल आना चाहिए था, एक सवाल आपके दिमाग में आना चाहिए था कि सर आपने बोला माउथ के अंदर आपने दोनों किया था, मैकेनिकल भी किया था, माउथ के अंदर बकल कैविटी के अंदर आपने मैकेनिकल डाइजेशन भी किया था और आपने बायोकेमिकल डाइजेशन भी किया था। कैसे? मैकेनिकल था chewing of food, mastication of food, आपने खाने को अच्छे से चबा के उसे छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ दिया था। फायदा क्या हुआ था? फूड पार्टिकल का सरफेस एरिया एंजाइमेटिक एक्टिविटी के लिए कई गुना इंक्रीज हो गया था। वो इंक्रीज सरफेस एरिया के साथ जब वहाँ पे सलाइवा आके मिक्स हुआ तो सलाइवा जो है वो फूड पार्टिकल को एक साथ जोड़ लेता है और एंजाइमेटिक एक्टिविटी के लिए सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से वहाँ पे डाइजेशन भी स्टार्ट हो जाता है। लेकिन नहीं सर, याद है हमें कि जब हम माउथ की बात करते थे तो माउथ में सिर्फ और सिर्फ रॉ जो सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट, वो भी कितना? थर्टी परसेंट, वो भी कैसा? रॉ नहीं, कुक्ड, कुक्ड कार्बोहाइड्रेट का थर्टी परसेंट हाइड्रोलिसिस होता था और वो partially hydrolyse carbohydrate plus undigested या अनहाइड्रोलाइज्ड वहाँ पे जो प्रोटीन्स थे, फैट्स थे, वो सब सलाइवा के साथ मिक्स होके एक पार्टिकल टाइप स्ट्रक्चर, एक बड़ा सा हिस्सा बना लिए हैं जिसे हम बोलस बोलते हैं। वो बोलस हमने आगे फेंक दिया था जीभ के हेल्प से कि हाँ अब तुझे चबा लिया है, मिक्सिंग हो गई है, टंग उसको फेंक देती है पीछे की तरफ। टंग ने जैसे पीछे फेंका वो आया हमारे ओरोफेरिंग्स में, यानी अगले हिस्से में जो था फेरिंग्स, वहाँ पे आया कहाँ पे? ओरोफेरिंग्स में। याद आया ओरोफेरिंग्स में नेजोफेरिंग्स भी था और नीचे लैरिंगोफेरिंग्स भी था। फेरिंग्स के तीन हिस्से थे। हमने बोला ये कॉमन पाथवे है फूड और एयर दोनों के लिए। यस और नो? ये कॉमन पाथवे है फूड और एयर दोनों के लिए। यहाँ पे आने के बाद फेरिंग्स ने डीग्लटेशन या स्वेलोइंग प्रोसेस करवा के इस फूड को अपने फेरिंग्स से डाल दिया था ईसोफेगस पाइप में, जहाँ से ये खाना जो हमारे थोरेसिक चैम्बर में था अभी तक वो आ गया है एब्डोमिनल चैम्बर में। हाँ, इसके अंदर कोई डाइजेस्टिव ग्लैंड, कोई डाइजेस्टिव जूस नहीं एसोसिएटेड था, इसलिए यहाँ पे किसी प्रकार का कोई डाइजेशन भी नहीं हुआ और ये फूड नीचे स्वैलो करके चला आया। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? सवाल ये है कि आपने ये भी तो बोला सर कि इसका कुछ हिस्सा, इसका कुछ हिस्सा इनवॉलेंट्री है। इनवॉलेंट्री मतलब हमारे कंट्रोल में नहीं है। वहाँ पे आने के बाद फूड अपने आप आगे चला जाता है। कैसे चला जाता है आपको पता है? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट सिखाया है मैंने।
आपको पता है बच्चे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट मैंने सिखाया है और इसके पहले भी इसका कहीं पे छोटा सा फोटो बना के आपको दिखाया है। लेकिन सवाल ये है, ऐसा पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, सवाल ये है कि ईसोफेगस के को कैसे पता चला? अगर वहां पे स्मूथ मसल है भी जो हमारे कंट्रोल में नहीं है तो उसको कैसे पता चला? उसको कैसे पता चला कि अब मुझे पेरिस्टाल्सिस स्टार्ट करनी है? और ये चीज इस सवाल का जवाब समझने के लिए और साथ ही साथ आगे के पोर्शंस की प्रॉपरली एनाटॉमी और फिजियोलॉजी को समझने के लिए आपको जाना पड़ता है एक नए सेक्शन में जो इन दोनों को जोड़ता है, जहां पे हम बात करते हैं हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कनाल। जहां पे आपको क्या बात होती है? हिस्टोलॉजी। और एक चीज दिमाग में सेट कर लो, डाइजेशन से अगर एक सवाल आया तो वो हिस्टोलॉजी से ही आएगा। मतलब समझ रहे हो, हिस्टोलॉजी वाला पोर्शन इसका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हिस्टोलॉजी वाला पार्ट। तो आओ जरा इसकी हिस्टोलॉजी को अच्छे से समझते हैं। और एक बार हिस्टोलॉजी समझ ली बच्चे तो ट्रस्ट मी आपका काम बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा आगे के पार्ट्स को डिस्कस करने में, समझने में। तो आइए स्टार्ट करते हैं हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल। और इसके साथ हमें दो सवालों के आंसर मिलेंगे कि भाई पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कैसे होगा और क्यों, कब, कहां पे केमिकल रिलीज होना चाहिए, ये कैसे पता चलेगा। जब आप ये समझ जाएंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। क्लियर है? चलिए, जब हम अपने एलिमेंट्री कैनाल को देखते हैं, ध्यान से देखें, जब अपने एलिमेंट्री कैनाल को देखते हैं तो human alimentary canal human alimentary canal made up of four layers. कितने लेयर्स की बनी है? Made up of four layers. मैं यहां पे जो नॉमेनक्लेचर कर रहा हूं वो मैं लिख रहा हूं आउटसाइड टू इनसाइड।
मैं कैसे लिख रहा हूं? आउटसाइड टू इनसाइड, बाहर से अंदर की तरफ। ये जो चार लेयर की बात कर रहे हैं, चार लेयर में ये चारों लेयर कौन कौन से हैं? सबसे बाहर होती है बेटा सिरोसा। नाम देखते रहेंगे, बहुत मजा आएगा इसको पढ़ने में। और जिस बच्चे को ये चीज समझ में आ गई उसकी एनिमल फिजियोलॉजी के डाइजेशन का चैप्टर यहीं पे खत्म हो जाता है, बस ये मान लेना। क्या ही लिख रहा हूं, मुझसे स्पेलिंग मिस्टेक क्यों नहीं इतनी है? सिरोसा, सिरोसा के बाद मैस्कुलेरिस, मैस्कुलेरिस के बाद सब म्यूकोसा, एंड सबसे अंदर के तरफ है, सबसे अंदर की तरफ क्या है? म्यूकोसा। ये चारों लेयर्स मिलके मेनली आपके एलिमेंट्री कनाल का फॉर्मेशन करते हैं। मैंने बोला ये चारों लेयर्स मिलके, ऐसा नहीं कि ये चारों लेयर जैसे दिख रहे हैं एट इज आपको दिखती हैं, बहुत से डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे, बहुत से डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे इनके अंदर मॉडिफिकेशन भी पाया गया है। मैं मॉडिफिकेशन भी बताऊंगा क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है मॉडिफिकेशन वाले पार्ट से। इनके अंदर क्या पाया जाता है? कुछ मॉडिफिकेशन भी पाया जाता है। और आप बेसिकली याद कर लें कि ये चार मेन लेयर्स हैं, इनके अंदर कहीं कहीं पे कुछ मॉडिफिकेशन पॉसिबल हैं, पाए जा सकते हैं। क्लियर है बच्चे? तो हम पहले ये चार बेसिक लेयर देखते हैं, फिर हम सबके अंदर इन लेयर्स की स्टडी करने की कोशिश करेंगे और ये देखेंगे कि कहां पे क्या मॉडिफिकेशन पाया जाता है। जिन बच्चों को इसकी पूरी कहानी समझ में आ गई, जो अगला चल रहा है हिस्टोलॉजी वाला हिस्सा, ट्रस्ट मी बेटा, अभी तक मैंने आपको इस फिजियोलॉजी में बोलूं तो एक इंट्रोडक्शन दिया है प्रॉपरली, फूड क्या है और डाइजेशन का कुछ इनिशियल प्रोसेस सिखाया है। बाद का सारा प्रोसेस इस हिस्टोलॉजी पे डिपेंड करता है। इसीलिए मैं पहले बीच में क्या लेके आ रहा हूं, हिस्टोलॉजी, फिर हिस्टोलॉजी के साथ ही एनाटॉमी भी पढ़ेंगे और हिस्टोलॉजी के साथ ही फिजियोलॉजी भी पढ़ेंगे। आओ जरा हम लोग देखते हैं एक बार कि यहाँ पे क्या है और वो डायग्राम मैं आपको बना के दिखाता हूं।
हाँ बच्चे आ जाओ, आप देखते हैं हिस्टोलॉजी में लेयरिंग की बात जब हम कर रहे थे तो ये जो लेयर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पे आपको लेयर्स दिख रही हैं, इन लेयर्स में से ये जो सबसे बाहर की लेयर है, दिस लेयर जिसे मैं फिल कर रहा हूं आप लोगों के सामने, ये layer, this layer is called as serosa layer. इस लेयर को क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग? सेरोसा बोलते हैं। देखो बच्चों, जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है उसे हम लोग बोलते हैं सेरोसा। क्या बोल देते हैं? सेरोसा बोल देते हैं। एक बार देख लो, समझाने की गारंटी मेरी, सब चीज समझ में आ जाएगी। This is outer most layer called as serosa. Serosa के बाद जो दूसरी लेयर होती है ये है मैस्कुलरिस लेयर, ये वाली लेयर मैस्कुलरिस। बट मैस्कुलरिस में ना हमें दो चीज ध्यान देनी पड़ती है, जरा देखिएगा आप लोग। मैं चाहता था कि ये आप लोग देखें क्योंकि बहुत से बच्चे डायग्राम को देख के ना कंफ्यूज हो जाते हैं और उनका कंफ्यूजन बिल्कुल वाजिब है। वो अगर कंफ्यूज होते हैं तो वो गलत कंफ्यूज नहीं होते। आप अपनी एनसीईआरटी को डायग्राम को देखते हैं तो जो कंफ्यूजन आपका आता है वो आना बनता भी है, क्योंकि डायग्राम इसी तरीके से आपके एनसीईआरटी में। जब हम इसको देखते हैं तो बेटा हमें दो चीज याद रखनी पड़ती है। बाहर के तरफ जो लेयर दिख रही है, बाहर के तरफ ये मस्कुलरिस लेयर है, नाम बता रहा है कि यहाँ पे क्या पाई जाएंगी? मसल्स पाई जाएंगी। क्या पाई जाएंगी? मसल्स। ध्यान से देखना, यहाँ पे जो बाहर की लेयर होती है ना, ये वाली, यहाँ पे पाई जाती है ऐसी लॉन्गिट्यूड या सर्क्यूलर। क्या दिख रहा है आपको? आपको क्या दिख रहा है? ये आउटर वाला, आउटर में लॉन्गिट्यूडिनल मसल की लेयर पाई जाती है। ये एक्चुअली में लॉन्गिट्यूड। अब कितने लोगों को ये सर्कुलर दिख रही है? कितने बच्चों को ये लेयर सर्कुलर दिख रही है? ये सर्कुलर मसल्स की लेयर है। कितने बच्चों को दिख रही है? मैं और कंफ्यूजन आपका बढ़ाता हूँ, क्यों मैं ऐसा कर रहा हूँ? कितने लोगों को ये सर्कुलर मसल दिख रही है? ये सर्कुलर नहीं है बच्चे, अगर आप ध्यान दें तो एलिमेंट्री कैनाल को जब हम देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा जो हमें डायग्राम में दिखाया गया है, ये उसका सेक्शन दिखाया गया है।
क्या दिखाया गया है? का सेक्शन दिखाया गया है। तो ये जो हिस्सा आप देख रहे हो ना, यहाँ पे देखो, समझो इस बात को कि क्या है। अगर ये एलिमेंट्री कनाल ऐसी, तो हमने एलिमेंट्री कनाल को यहाँ से काटा है, यहाँ से काटा है, तो सबसे बाहर तो हो गया सिरोसा की लेयर। इसके ठीक अंदर की जो लेयर आपको दिख रही है, ये एक्चुअली में ऐसे ही मसल्स हैं, ऐसे ही मसल। अब जब ये मसल यहाँ से कटी है तो आपको ये गोल सा इस दिखाई दे रहा है, आ रहा है समझ में कि है ऐसे लंबी, जब यहाँ से काटोगे तो ये आपको ऐसे ही दिखेगी, इस वजह से ऐसी है। अगर आप सोच रहे हो तो ये क्या है ऐसी लंबी, वो कंफ्यूजन मैं दूर कर दूंगा, मेरी गारंटी है, टेंशन। तो ये हो गया आउटर लॉन्गिट्यूडनल मसल लेयर, और अंदर वाली जो होती है एक्चुअली में ये होती है सर्कुलर मसल लेयर। अंदर वाली क्या होती है बेटा? सर्कुलर मसल लेयर होती है। अब देखेंगे अंदर वाली क्या है? सर्कुलर। अब तो कंफर्म हो जाएगा सर्कुलर का और लॉन्गिट्यूड का जो डिफरेंस था, मैंने पूरा पूरा बना दिया। हाँ, आपकी एनसीईआरटी में उसको कट कट करके दिखाया गया है, बात समझ जाओ आप लोग एक बार, फिर वो आपको पूरी कहानी अपने आप ही समझ। मसल्स जो है ना वो इस तरीके की है, वहां पे जो मसल्स है बच्चे वो इस तरीके की, गोल गोल। ये मसल्स हैं। अब समझ में आया क्या डिफरेंस समझ में आया? तो बाहर के तरफ अपने आप अब तो दिख जाएगा, बाहर के तरफ सर्कुलर मसल्स है, अंदर के तरफ है, बाहर के तरफ लॉन्गिट्यूडनल मसल है, अंदर के तरफ है सर्कुलर मसल लेयर। क्लियर हुआ? ये हो गया आपका, ये पूरा लेयर हो गया मस्कुलरिस लेयर। जो कंप्लीट लेयर दिख रहा है आपको बेटा यहां से, ये कंप्लीट लेयर होती है मस्कुलरिस। यहां से लेके।
जो पूरी ग्रीन बाउंड्री दिख रही है दिस इज मस्कुलरिस लेयर, और इसके ऊपर की ये जो लेयर दिख रही है दिस इज सेरोसा। तो सेरोसा और मस्कुलरिस हो गए। सब म्यूकोसा कहाँ है दिखा रहा हूं, ध्यान से देखिए। भारत के नक्शा बन गया यार, ये इतना अच्छा बना देता हूँ, बाकी सब ये अंदर वाला नहीं बनता मुझसे। एक बार देखने दो एनसीईआरटी, थोड़ा बड़ा ही बना दो, थोड़ा बड़ा ही बना दो। हाँ ठीक। ये जो अंदर का दिख रहा है हिस्सा आपको, कौन सा, ये अब दिख रहा है। ये वाइटिश पोर्शन का जो मैंने बैकग्राउंड बनाया है, ये है इसके अंदर की लेयर जिसे हम बोलते हैं सब mucosa. Generally loose connective tissue बनी लेयर है, इसके अंदर blood vessels, lymph vessels, nerve vessels, nerve fibres सभी चीजें पाई जाती हैं। और ये जो हिस्सा दिख रहा है अंदर वाला इर्रेगुलर सा हिस्सा, ये हिस्सा वो जगह है लास्ट वाला, दिखा क्या? मस्कुलरिस, सब मस्कुलरिस कहाँ है सर इसमें? सब मस्कुलरिस बेटा ये रहा, ध्यान से देख लें, सब मस्कुलरिस ये वाला लेयर वाइट वाला। मस्कुलरिस कहाँ था? ये पूरा जो ग्रीन बेल्ट के अंदर है वो मस्कुलरिस है। सिरोसा इज द आउटर, और सब म्यूकोसा जो लेयर है वो है जो सबसे अंदर है। ये चार लेयर होती है इसके अंदर। हमें इस पूरे लेयर की ना कहानी पढ़नी है। मैंने आपको बताया भी था कि जो बच्चा इसकी कहानी समझ गया उसका ये डाइजेशन का प्रोसेस समझना बहुत आसान हो जाता है। और इसकी कहानी में दो बातें आपको सीखनी है यहाँ पे। तो पहली कहानी बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे हमें चारों लेयर दिख गई, अगर हमने कट किया तो चारों लेयर हमें दिख गई। और इन चारों लेयर में या जो सबसे बाहर है ये है स्क्वेमोस एपिथेलियम की सेल्स बनी हुई। This is nothing, this is just a squamous epithelium, flat cells की कवरिंग से आपने बोल दिया है सेरोसा। फ्लैट सेल क्या कर रही है? कवर कर रही है। This is your the outermost serosa layer. Clear है? इसके बाद ग्रीन बेल्ट के अंदर क्या आ गई हमारी पूरी की पूरी ग्रीन बेल्ट में आउटर सर्कुलर, आउटर लॉन्गिट्यूडनल, लिखा नहीं मैंने ना, लिख दूं ना, अब तो आपको समझ में आ जाएगा। अरे बाप, अब तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या है। This is outer longitudinal muscle and this one is circular. कहां पे है? क्या है? Circular. Outer longitudinal and inner circular muscle हो गया। सबसे बाहर की सिरोसा स्क्वैमोस एपिथेलियम, अंदर outer longitudinal inner circular muscle, उसके अंदर दिस इज सबम्यूकोसा, जहां पे आपको क्या दिखेगी? आपको यहाँ पे ब्लड वेसल्स दिखेगी।
आपको क्या दिखने वाली है इनके अंदर? ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स दिख गई। आपको यहाँ पे दिखने वाले हैं नर्व फाइबर्स, नर्वस कनेक्शन। आपको यहाँ पे लिम्फेटिक डक्ट भी दिखने वाली है, लिम्फेटिक डक्ट भी। तो blood vessels, nerve fibre, lymphatic vessel दिखा दिया। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ना, सबकी नॉमेनक्लेचर भी कर देता हूँ, नेमिंग कर देता हूँ, nomenclature. This red one is blood vessel, pink one is lymph lymphatic vessel पे है, और this yellow one is nerve fibre connection. इसके अंदर सब म्यूकोसा क्लियर है। और इसके अंदर है म्यूकोसा, जहाँ पे म्यूकोसा आप देख रहे हो इरेगुलर सरफेस वाली है, और बीच में ये वो जगह है जहाँ पे खाना रहता है। अब आपको समझ में आएगा भैया, जो खाना आपने खाया है ना, वो फूड पार्टिकल जिसे आप बोलस बोल रहे हैं या कुछ भी बोल रहे हैं अभी पार्ट में, वो खाना रहता है यहाँ पर। वो खाना कहाँ रहता है? यहाँ पर। अब एक बात बताइए, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाइए, हमें इस खाने को डाइजेस्ट कैसे करना है? With the help of digestive enzymes, yes और नो? कहाँ से, कहाँ से, कहाँ से? डाइजेस्टिव एंजाइम्स के हेल्प से। तो सीधी सी बात है, जब खाना यहाँ है तो डाइजेस्टिव एंजाइम जो डाइजेस्टिव जूसेस का सिक्रीशन करने वाली जगह होगी वो भी कहाँ होगी? एक तरीके से अगर हम बोलें तो इसी लेयर के अंदर पाई जाएंगी, ताकि यहाँ से क्या हो, डाइजेस्टिव जूसेस निकले म्यूकोसा के अंदर, यस और नो? तो म्यूकोसा के अंदर पाई जाती हैं ग्लैंडुलर चीजें, जो ग्लैंड से सिक्रीट करके इस खाने को इस कैविटी के अंदर डाइजेस्ट करती हैं, इसीलिए बोलते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। क्लियर हुई ये बात? क्लियर हुई बात बच्चा? अब आइए मैं आपको दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट बताता हूं, क्योंकि सवाल हमारा, हम यहाँ पे कूदे क्यों थे, बोलना मत यार, हम यहाँ पे कूदे क्यों थे कि हमने कहा कि सर इसका टू बाई थ्री पोर्शन जो था स्मूथ मसल था, और यहाँ पे खाना एक बार आया तो खाना हमारे कंट्रोल में नहीं होता। क्यों? खाना पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट करते हुए आगे भागने लगता है। लिखा है पेरिस्टाल्सिस टेक्स प्लेस, यहाँ पे पेरिस्टाल्सिस होती है। कैसे पता चला कि पेरिस्टाल्सिस होनी चाहिए?
कैसे पता चल गया भाई कि पेरिस्टालसिस होनी चाहिए? या माउथ के अंदर खाना आया तो ये कैसे पता चला कि अब सलिवरी ग्लैंड आना चाहिए? जैसे माउथ के अंदर खाना आया था, आपको याद है टेस्ट बड्स प्रेजेंट थी टंग पे, और उन पैपिलास के ऊपर जो इरेगुलर अनफोल्डिंग फोल्डेड स्ट्रक्चर थे पैपिलास, उनके ऊपर बहुत सारे टेस्ट बड्स थे जो टेस्ट बड्स सिक्रीट कर रहे थे, वो ब्रेन को बोल रहे थे भैया खाना आ गया मुंह के अंदर, यस और नो, और लार सलाइवा का सिक्रीशन स्टार्ट हो जाता था, यस और नो। वैसा ही कुछ यहाँ पे भी है, यहाँ पे, यहाँ पे भी इसको कंट्रोल करना पड़ेगा आपको नर्वस सिस्टम के साथ, और इसकी कंट्रोलिंग के लिए यहाँ पे दो नर्व प्लेक्सस पाए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है बच्चे ध्यान से सुनना, एक है इन दोनों मस्कुलर लेयर के बीच में, कहां पे है? दोनों मस्कुलर लेयर के बीच में, और एक है इस मस्कुलर और सब म्यूकोसा के बीच। ध्यान से देखें, मैं डायग्राम बना रहा हूं उनका, दोनों का। एक कहां बताया मैंने? दोनों मस्कुलर लेयर के बीच में। ये नर्व फाइबर्स का कनेक्शंस है, मतलब यहाँ पे बहुत ज्यादा नर्व फाइबर्स एक साथ कॉन्ट्रैक्टेड फेज, कंडेंस्ड फेज में पाए जाते हैं। This is a nerve plexus, this is a nerve plexus. एक तो यहां पाया जाता है, दूसरा कहां पाया जाता है? दूसरा नर्व प्लेक्सस पाया जाता है आपके इस मस्कुलर लेयर और म्यूकोसा के बीच। सब म्यूकोसा, इस सब म्यूकोसा और ये दो नर्व प्लेक्सस पाए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बाहर वाला जो नर्व प्लेक्सस है, जो ये देख रहे हो आप, इसे आप बोलते ऑरबैक्स प्लेक्सस। ये हटा देता हूं मैं, कर लूंगा ऑरबैक्स प्लेक्सस, ऑरबैक्स प्लेक्सस बोल देते हैं। और ये वाला जो है इसे हम बोल, दिख ही नहीं रहा होगा ना ये, Meissner's plexus. ठीक है, एक को बोल दिया ऑर्बैक्स प्लेक्सस, ऑर्बैक्स प्लेक्सस, और one is Meissner, Meissner double S, one is Meissner. ये दो प्लेक्सस होते हैं। अब आप समझिए, खाना जैसे यहाँ पे आता है, इसके अंदर हमारे एलिमेंट्री कैनाल का जो हॉलो स्पेस है उसके कैनाल में आया खाना। खाना आते ही वो दबाव डालता है, वो प्रेशर डालता है कहाँ पे? इनके ऊपर। इनके मतलब जो सबसे अंदर वाली लेयर है म्यूकोसा के ऊपर। म्यूकोसा के ऊपर जो प्रेशर आता है, आप देख रहे हैं सब म्यूकोसा में नर्व फाइबर्स हैं, वो प्रेशर ये नर्व फाइबर्स लेती है। कौन लेता है? वो नर्व फाइबर्स लेती हैं। और नर्व फाइबर्स अपने चारों तरफ की इस लेयर को बोलती हैं, जहाँ पे आप देख रहे हैं ये नर्व फाइबर्स के, ये, ये जो नर्व फाइबर्स ने लिया, ये अपने चारों तरफ के प्लेक्सस को ये ट्रांसमिट कर देती है कि खाना आ चुका है। जैसे इसके पास आता है, ये पूरे यहाँ पे म्यूकोसा और सब म्यूकोसा के रेंज में ये प्लेक्सस इतना बढ़िया काम करना शुरू कर देता है अपना कि ये क्या कहता है, कहता है भैया खाना आ गया, पचाना शुरू करो। और इसी वजह से इसके अंदर आप जो चीजें देख रहे हैं यहाँ पे सब म्यूकोसा और म्यूकोसा में, यहाँ से डाइजेस्टिव जूस जाना शुरू हो जाता है, बायोकेमिकल डाइजेशन शुरुआत करवा देता है बिजनेस प्लेक्सस। क्लियर? यही प्रेशर, यही प्रेशर ट्रांसमिट किया जाता है इनके पास। दूसरा कौन है? ऑर्बेक्स प्लेक्सस। ऑर्बेक्स प्लेक्सस क्या करता है? ये बोलता है अच्छा खाना आ गया क्या, खाना आ गया तो तुम डाइजेस्ट करो, तुमने निकाल दिया होगा अब तक तो है, अरे पहले इनके पास ही तो पहुंचेगा, तुमने तो अब तक निकाल दिया होगा, चलो निकल गया, थोड़ा सा डाइजेस्ट कर लो, फिर मैं उसको आगे बढ़ाता हूं। और फिर इस मस्कुलर लेयर में, इस सर्कुलर मस्कुलर लेयर के अंदर इस तरीके का मूवमेंट शुरू हो जाता है। गोल है ना ऐसा, ये इसको दबाती है और दबाती है तो खाना आगे, फिर यहाँ पे थोड़ा आगे, फिर यही कार्यक्रम, फिर थोड़ा आगे, फिर थोड़ा आगे, इसी को बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। समझाता हूं, यहां से समझना, इससे बेहतर तरीका मेरे पास नहीं है जो मैं अब दिखा रहा हूं।
ध्यान से मेरे साथ देख लो एक बार, और यही बस समझना है, बाकी मैं आपको कहीं समझने दूंगा नहीं। ऐसे मजे से चीजें चलेंगी कि आप बोलोगे कि यार इससे आसान Digestion कभी पढ़ा ही नहीं। बस एक बार इसकी हिस्टोलॉजी को समझ लो, पूरा काम बहुत आराम से आप कर लोगे। ये हो गया आपका ये हॉलो स्पेस, ये वाला हॉलो स्पेस क्लियर है। इस हॉलो स्पेस को ऐसा दिखाने के लिए क्या किया, इर्रेगुलर स्किन फोल्ड बना। क्लियर है बच्चे? इस इर्रेगुलर स्किन फोल्ड को प्रॉपरली दिखा पाऊं इसके लिए ये वाला हिस्सा थोड़ा सा फिल कर ले। बस बेटा यही एक जगह जोर लगा दो मेरे साथ, बाकी आपका चैप्टर इतने आसानी से खत्म होगा। हिस्टोलॉजी में बस समझ लो। मैंने बोला है हर चीज का एक कॉन्सेप्ट होता है। बायोलॉजी जिन बच्चों को लगता है रटने वाली चीज है, एक बार कॉन्सेप्ट से पढ़ के तो देखो, रटना कुछ है ही नहीं यार। हर चीज का कॉन्सेप्ट बेटा, साइंस है ये, हिस्ट्री थोड़ी है कि रटोगे। साइंस पढ़ रहे हैं हम, नॉट हिस्ट्री। यस और नो? क्या दिखा आपको? अगर आप समझ पाए इस डायग्राम को प्रॉपरली तो ये है आपकी म्यूकोसा। अरे यस और नो, क्या हो गई ये? सबसे अंदर की म्यूकोसा की लेयर। यस और नो? इस म्यूकोसा के ऊपर इस म्यूकोसा के ऊपर की लेयर ये है, क्या बोल रहे हैं हम इसे? सब म्यूकोसा। ने बोला है याद कराने की, समझाने की पूरी जिम्मेदारी मेरी। आपको बस एक काम करते जाना है, बैठ के चुपचाप सुनते जाना है, देखते जाना है फोकस के साथ। ये ले ये जो पूरा है।
मैंने क्या किया है, कट के यहाँ से निकाल दिया है। अब ये हो गई आपकी सब म्यूकोसा। हाँ, आपको सब म्यूकोसा प्रॉपर विजिट कराने के लिए एक तरीके से प्रॉपर ठीक से दिखे, हमें पता है कि म्यूकोसा है, ये वाली लेयर है म्यूकोसा वाली, ये ऊपर वाली क्या है लेयर, सब म्यूकोसा। सब म्यूकोसा के साथ क्या एसोसिएटेड था, सब म्यूकोसा के साथ क्या एसोसिएटेड था, इसके साथ एसोसिएटेड थे प्लेक्सस। क्या एसोसिएटेड थे बेटा? प्लेक्सस एसोसिएटेड थे। और इसी के साथ आपने बनाया है क्या, ब्लड वेसल, नर्व फाइबर्स और लिम्फ वेसल्स, इसी के साथ बनाया था। याद करो कि इसमें आपको क्या-क्या चीजें दिखने वाली हैं। इसमें आपको दिखने वाली है blood vessel, what is this, blood vessel. इसमें ही आपको क्या दिखने वाली है, इसी में आपको दिखने वाली है, और इसी के अंदर आपको दिख रही थी नर्व फाइबर। समझो जो स्ट्रक्चर यहाँ है वो स्ट्रक्चर यहाँ पे भी तो होगा। These are nerve fibre. एक बार बस बच्चे, एक बार देखो, जो स्ट्रक्चर यहाँ पर है वो स्ट्रक्चर यहाँ पे भी होगा। वो तो मैंने अलग बाइफर्केट करने के लिए बना रखा है ऐसा। सामने से तो ये ऐसा दिख रहा है जो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, सामने से ऐसा दिख रहा है। मैंने क्या किया है, आप समझ पाओ इसके लिए मैं इस एक एक पाइप को, जैसे आपके अंदर मसल्स का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं ना, मैंने इसको आगे खींच लिया थोड़ा सा ताकि आप देख पाओ, पूरी पाइप में से इस मस्कुलर लेयर को आगे खींच लिया। आ रहा है समझ में? इस तरीके का डायग्राम बनाया है। तो ये जो दिख गया यहाँ पे आपको दिख गया नर्व फाइबर्स, ब्लड वेसल्स, यहाँ पे भी बना देता हूँ नर्वस फाइबर। अब जब पता है बच्चे क्या होता है, ध्यान से सुनना। जैसे ही खाना इसके अंदर आता है, खाना बोलस की एंट्री होती है जैसे ही यहाँ पे बच्चे, तो खाना आते ही क्या होगा, प्रेशर पड़ेगा। खाना ही आते आते ही इसके दीवारों के ऊपर क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है। जैसे खाना यहाँ पे आया, दीवारों पे प्रेशर पड़ा, ये प्रेशर यहाँ पे ये नर्व फाइबर्स लेते हैं और लेने के बाद ये तुरंत ही नर्व फाइबर्स यहाँ से, अगर आपको बहुत अच्छे से समझना है तो बस आप ये समझ लो कि ये नर्व फाइबर्स यहाँ से स्टिमुलस को, जो नर्व स्टिमुलस है उसको देते हैं इन प्लेक्सस को।
किनको देते हैं? इन प्लेक्सस को। यहाँ पे जो नर्व फाइबर्स हैं, यहाँ से जो स्टिमुलस आएगा वो इन प्लेक्सस। जब इन प्लेक्सस को प्लेक्सस के पास जाता है तो ये जो दिख रहे हैं, जिसे आप क्या बोल रहे हैं, जो आपके बाहर के तरफ है या अंदर के तरफ, हमने नाम पहले बाहर से अंदर बताया था, यहाँ पे अंदर से बाहर चल रहे हैं, दिस इज मिजनर्स प्लेक्सस। ध्यान से देखो, सारी बातें समझ में आएंगी। What is this? This is Meissner's plexus. अरे ये मत बोलना कि एनसीईआरटी में प्लेक्सस का नाम नहीं दिया, सवाल नहीं आता बेटा, आ जाता है। मिजनर्स प्लेक्सस ये क्या कराएगी? ये इस म्यूकोसा के साथ, ध्यान से सुनना, फूड को डाइजेस्ट करने के लिए जो भी डाइजेस्टिव जूस निकलने वाले हैं, वो मैक्सिमम जो ग्लैंड्स हैं, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, वो म्यूकोसा के अंदर हैं। मैंने दोबारा बोला, ध्यान से सुनना, मैंने दोबारा बोला, क्या बोला, सॉरी दोबारा से बोल रहा हूं, जो बोला उसको ध्यान से सुनो। इस फूड को डाइजेस्ट करने वाली जो ग्लैंड है, जो वहां पे डाइजेस्टिव जूस निकालेंगी, वो जुड़ी होती हैं इसी म्यूकोसा के साथ, म्यूकोसल ग्लैंड्स होती हैं। यस और नो? मैं यहां पे लिख रहा हूं ध्यान से, ऑल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, ऑल लिखते ही गलत हो जाएगा, mostly digestive gland, mostly digestive glands are associated with, are associated with, mostly digestive glands are associated with mucosa layer only. याद रखना इंपॉर्टेंट है। मोस्टली लिखा है मतलब मैक्सिमम जो ग्लैंड्स हैं वो कहां पे हैं? इस म्यूकोसा लेयर में। सिर्फ एक है जो सब म्यूकोसा में है, नाम बताऊंगा। एक एक ग्लैंड है जो सब म्यूकोसा में है, जिसे हम बोलते हैं ब्रूनस ग्लैंड। नाम बताऊंगा, टेंशन मत लो। आप तो ये याद कर लो कि जो डाइजेस्टिव ग्लैंड है वो कहाँ पाई जाती हैं, वो पाई जाती है म्यूकोसा लेयर के साथ एसोसिएटेड। और यहां से ये डाइजेस्टिव ग्लैंड्स क्या करेंगी, अपना डाइजेस्टिव सिक्रीशन इस खाली कैविटी में डालना शुरू कर देंगी। यस और नो? अरे हाँ या ना बोल यार। और खाने का डाइजेशन यहाँ पे शुरू हो जाएगा। एक ग्लैंड और है जो सब म्यूकोसा के अंदर है, नाम बताया, चलो कहां पाया जाएगा वो बाद में बताएंगे, बट यहां पे लिख देता हूं, इसका भी सिक्रीशन यहां पे जाता है, ब्रूनस ग्लैंड। एक ग्लैंड है जो यहां पे है, चलो रहने दो अभी नहीं, बाद में। ये दो लेयर हो गई। अब आपको समझ में आया खाना कैसे डाइजेस्ट हो रहा है। खाना यहां आ रहा है, प्रेशर पड़ रही है, मैक्सिमम ग्लैंड म्यूकोसा में है, एक ग्लैंड सब म्यूकोसा में है, इस सब म्यूकोसा वाले ग्लैंड का भी सिक्रीशन इसके अंदर आना शुरू हो।
नाम बाद में बताऊंगा कौन सब म्यूकोसा में है। यस और नो? या यहीं लिख दूं यार, रहा नहीं जा रहा ना, दोनों तरफ से नहीं रहा जा रहा है। मन करा लिख दूं, मन करा यहां नहीं लिखूं, कोई बात नहीं। मिजनर्स प्लेक्सस क्या करवाता है, पहले ये इंपॉर्टेंट, स्टिमुलेट्स ग्लैंडुलर सिक्रीशन। वो यहाँ पे जो ग्लैंड्स हैं उन ग्लैंड से क्या करवाता है, सिक्रीशन स्टार्ट करवा देता है। क्लियर है बच्चे? यहाँ पे म्यूकोसा के अंदर बना ही देता हूं, बना ही देता हूं। यहाँ पे क्या है ये ब्रूनर्स ग्लैंड। बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ग्लैंड क्या है, ये है सब म्यूकोसल। क्या निकलता है, कहां निकलता है, वो बाद में देखेंगे। चलो ओवरऑल अगर अब आप अगर आप समझ गए कि जो यहाँ पे इसके अंदर जो डाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट हार्मोन्स या डाइजेस्टिव जूस जो आने वाले, हार्मोन्स नहीं सॉरी, डाइजेस्टिव जूस आने वाले हैं जो इन लेयर से आते हैं, मेनली उसमें कहां पे है, म्यूकोसा में एक ग्लैंड है ब्रूनर ग्लैंड जो सब म्यूकोसा में, कहां पे है वो बात की बात है, कहां पर है वो बात की बात है। जरा और ऊपर आते हैं, जरा और ऊपर आते हैं। इसके ऊपर हम गए तो हमें पता है कि अब हमारे पास कौन सी लेयर आने वाली है। इन दोनों के बाद हमारे पास अब कौन सी लेयर आने वाली है, अब हमारे पास लेयर आने वाली है लेयर नंबर तीन, जो थी मैस्कुलरिस। बच्चे इसके ठीक ऊपर जो मैस्कुलरिस लेयर आएगी वो कैसी होगी, outer longitudinal inner circular. Yes और नो? जरा मैं कोशिश कर रहा हूं, देखो मैं कितनी अच्छी कलाकारी कर पाता हूं। मैं कोशिश कर पा रहा हूं, कर रहा हूं आपको सर्कुलर मसल दिखाने की। अगर आप थ्री डी सोच पाए तो देखेंगे कि यहाँ पे क्या है, सर्कुलर मसल्स की लेयर। ध्यान से सुने, इस पूरी जगह पे इस पूरी जगह पे कैसी मसल है, सर्कुलर। यस और नो? अरे हाँ ना दे दे।
दिखाता हूँ सर्कुलर। पढ़ रहा है कुछ पल्ले? ये वो मसल है जो यह पूरा यहाँ पे क्या है, लूप बना के, और यही मसल क्या करती है, ऐसे ऐसे जब दबेंगी तो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होगा, सर्कुलर मसल। और इन मसल्स के ऊपर, इन मसल्स के आगे जब आप बढ़ेंगे तब आपको मिलती है लॉन्गिट्यूडनल। अब इससे ज्यादा बेहतर तरीके से यार मेरे पास तरीका नहीं है बेटा समझाने, क्योंकि मैं एक कॉन्सेप्ट बिल्ड कर रहा हूं ताकि आपको बहुत अच्छे से ये पूरी कहानी समझ में आ जाए, इसलिए मैंने ये स्ट्रक्चर्स ऐसे बना के आपको प्रॉपरली दिखा दिया है। यस और नो? ये ले लो। यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से समझने की जो जरूरत है, ध्यान से देखते रहना कि यहाँ पे सर्कुलर मसल तो आपको दिखाई दे ही रही है नीचे के बाहर के तरफ यहाँ पे क्या पाई जाती है, लॉन्गिट्यूडनल। यस और नो? ये सर्कुलर मसल की लेयर है जो क्या करेगी, ये वाली। और अब देखना यहीं पे इसी से क्या बन जाएंगी, लॉन्गिट्यूडनल मसल। वो कहाँ है, वो कैसी है, ऐसी।
अब समझ में आया? इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल। अब तो डायग्राम देख के कंफ्यूज नहीं हो गए एनसीईआरटी वाला? नहीं बेटा, तुम्हारी गलती नहीं है, जब मैं स्टूडेंट हुआ करता था मैं भी कंफ्यूज होता था, बट अब समझ में आया कि अंदर की लेयर पूरी सर्कुलर है ऐसी और बाहर वाली मसल ऐसी है लॉन्गिट्यूडनल लेयर, यस और नो। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना, इनके बीच में भी एक प्लेक्सस था, इनके बीच में भी क्या है, एक प्लेक्सस है। क्या बना दे ये प्लेक्सस क्या करवाएगा अभी अपने आप आपको ये भी समझ। कलर चेंज कर दे दोनों के, क्योंकि दोनों कलर मैंने दोनों में प्लेक्सस एक ही कलर का बना दिया शायद, चेंज कर देते हैं। इन दोनों लॉन्गिट्यूड सर्कुलर के बीच एक प्लेक्सस, ये दो प्लेक्सस हो गए भाई। और अब आता है सबसे बाहर का लेयर, दैट इज सिरोसा। अब क्या आता है बेटा, सबसे बाहर का layer that is serosa layer. ये ले लो। और जो सबसे बाहर की लेयर है वो कैसे सेल्स का बना हुआ है, वो बना हुआ है, वो बना हुआ है स्क्वैमो फैट से। समझ में आया क्या? समझ में आया क्या चारों लेयर? सबसे बाहर, फिर उसके अंदर की मस्कुलर लेयर, जो अगर मैं मस्कुलर लेयर बनाऊं कि कहां से कहां तक है, तो अब आपको मस्कुलर लेयर दिखाई देगी यहां से लेके यहां तक।
मस्कुलर लेयर। इस मस्कुलर लेयर के अंदर सब म्यूकोसा कहाँ से कहाँ तक है, तो आपको साफ-साफ दिखेगा इसके अंदर ये तीसरी लेयर है सब म्यूकोसा की यहाँ, और इसके अंदर चौथी लेयर ये जो दिख रही है ये है म्यूकोसा। तो बाहर से अंदर तक की लेयरिंग क्लियर हुई, सबसे बाहर सिरोसा की लेयर। अब यहाँ से मैं आपको कुछ सिखा रहा हूं जो मेरे साथ साथ देखते रहना। This is outer most serosa layer, yes और नो बच्चे? इस सिरोसा लेयर को जब भी हम देखते हैं तो हमें दिखाई देता है कि इस लेयर के चारों तरफ पहले तो कुछ थोड़ा सा एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू होता है, नॉट दैट इंपॉर्टेंट, इस पे आपको जोर नहीं देना। इसके चारों तरफ कुछ एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू सराउंडिंग में, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है भी नहीं, बट आपको क्या याद रखना है, सिरोसा के चारों तरफ थोड़ा सा ये टिश्यू लेयर होते हैं एरियोलर, नहीं याद रखना। सिरोसा लेयर की जब हम बात करते हैं तो हम बोलते हैं दो चीजों की बनी है, एक तो बाहर का एरियोलर छोड़ दो, अंदर के तरफ स्क्वैमोस एपिथेलियम की, ये याद रखो कैसी है, स्क्वैमोस एपिथेलियम। और जब भी बेटा आपको याद है मैंने एनिमल टिश्यू पढ़ाया है, जब भी एपिथेलियम है स्क्वैमोस एपिथेलियम, वो बॉडी की किसी भी इंटरनल लाइनिंग की कवरिंग बनाता है, तो हम ऐसे स्क्वैमोस एपिथेलियम को बोलते हैं मेसोथेलियम। क्या बोलते हैं? तो हम इसे बोल सकते हैं सिरोसा का लेयर है वो एक्चुअली में क्या है, एक मीजोथेलियम है, हम ऐसा बोल सकते हैं। यस और नो? या आप इसे एक और नाम दे सकते हैं, बॉडी के ऑर्गन की जो विसरल ऑर्गन की कवरिंग, विसरल पेरिटोनियम, दोनों को एक साथ लिख दें ज्यादा अच्छा रहेगा ना। इसे आप दो नाम दे सकते हो स्क्वैमोस एपिथेलियम के बनी इस लेयर को, आप एक तो इसे बोल सकते हो विसरल पेरिटोनियम, आप एक तो इसे बोल सकते हो विसरल पेरिटोनियम, पेरिटोनियम, और दूसरा आप इसे बोल सकते हो विसरल पेरिटोनियम के अलावा आप इसे दूसरा नाम दे सकते हो, क्या अभी बताया मैंने, क्लियर है बच्चे? ये दो नाम आप इसे, क्लियर है? सिरोसा लेयर की कहानी खत्म। सिरोसा के बाद जो दूसरी लेयर है, जो ये वाली है, ये वाली लेयर, दिस इज मैस्कुलर।
This is muscularis layer. और आपको साफ साफ दिख रहा है कि इस मैस्कुलरिस लेयर के अंदर भी दो मसल है, बाहर है लॉन्गिट्यूडनल मसल, अंदर है सर्कुलर मसल। यहाँ पे ये लो, आउटर मसल दो लेयर में है, आउटर वाले को लॉन्गिट्यूडिनल, डायग्राम देख के ये मत समझ जाना कि एनसीईआरटी में गलत लिखा है, एनसीईआरटी ने यहाँ पे तो गलती नहीं, कुछ जगह पे है गलतियां, ठीक है, हमारे लिए वही सही है। आउटर लॉन्गिट्यूडनल, इनर सर्कुलर, ये बात बिल्कुल क्लियर। अरे यस नो दे दो यार। उसके बाद इसके अंदर आ जाता है सब म्यूकोसा का लेयर, ये वाला, जहाँ पे मैंने पहले ही बता दिया यहाँ पे क्या-क्या चीजें हैं। यहाँ पे ब्लड वेसल्स हैं, यहाँ पे लिम्फ वेसल्स हैं, और यही इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो मैंने यहाँ पे लिखा है ना, यही इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बेटा, यही याद रख लेना आप कि ब्लड वेसल्स, नर्व फाइबर्स और लिम्फ वेसल्स पाई जाती सब म्यूकोसा के अंदर। और ये जनरली है लूज कनेक्टिव टिश्यू। ये क्या है? एक लूज कनेक्टिव टिश्यू। डन बच्चे। <coughs> मीजनर प्लेक्सस का काम, मीजनर प्लेक्सस का काम क्या था? This was responsible for the glandular secretion. का काम क्या है? ग्लैंडुलर सिक्रीशन। जो ग्लैंड्स हैं, ग्लैंड्स कहाँ पाई जाएंगी? Most of the glands are mucosal. एक ग्लैंड है जो सब म्यूकोसल है, ब्रूनस, एक ही एक्सेप्शन है ब्रूनस ग्लैंड। तो इन ग्लैंड से ये क्या करवाएगा? सिक्रीशन करवाना शुरू कर देता है डाइजेस्टिव एंजाइम्स का। मिजनर प्लेक्सस क्या करवाएगा? Glandular secretion. यहाँ पे एक और प्लेक्सस बनाया हमने जो बाहर के तरफ है, ऑरबैक्स प्लेक्सस। देखो मैं, मुझे जैसा लगता है, जो मैं सोचता हूं, बच्चों को नाम तो याद रह जाते हैं ऑरबैक्स प्लेक्सस और मिजनर्स प्लेक्सस, कौन कहाँ है ये याद नहीं रहता। तो हम क्या करते हैं ना, मैं, मैं कैसे इसको याद करता था, मैं ये बोलता था कि भाई हमारे एनसीईआरटी में ये वाला डायग्राम दिया गया है और यहाँ पे जो नाम भी दिए गए हैं ना एनसीईआरटी में, वो बाहर से अंदर की तरफ दिए गए हैं। तो मैं ये मान लेता था कि मैं बाहर से अंदर याद कर रहा हूं और मुझे ऑरबैक्स और मिजनर्स नाम याद है, मुझे ये नहीं याद आ रहा है कि कौन सा कहां पर है, कौन सा लेयर कहां पर है, मुझे ये याद नहीं आ रहा। तो मैंने इस पे खेल दिया। पता है क्या खेला मैंने? मैंने बोला यार एबीसीडी की अगर सीक्वेंस में जाऊं, बाहर से अंदर जाऊं, तो पहले क्या आता है? ए, बाद में क्या आता है? एम। तो ऑरबैक्स प्लेक्सस हमेशा बाहर होगा, मिजनर्स प्लेक्सस हमेशा अंदर होगा, खत्म बात।
समझ में आया क्या? दो प्लेक्सस हैं, हाँ दिमाग में है, दो प्लेक्सस हैं दिमाग में, नाम याद है, ये भूल जाते कौन बाहर कौन अंदर कौन कहां पे। तो एक तो हमें पता चल गया कि एक प्लेक्सस है मस्कुलर लेयर के अंदर, एक प्लेक्सस है आपके जो ग्लैंड का सिक्रीशन करवा रहा है। मैं इसलिए बोला कि पहले समझ लो, ग्लैंड का सिक्रीशन करवा रहा है। दोनों के नाम हमें याद है, एक ऑर्बेक्स है एक मिजनस, कौन कहां ये नहीं याद है। तो भाई एनसीईआरटी में ये वाला डायग्राम दिया है, एनसीईआरटी में आपके ये वाला डायग्राम दिया है, और एनसीईआरटी में जो लेयरिंग दे रखी है वो भी बाहर से अंदर दे रखा है। तो मैंने बोला भाई बाहर से, यानी स्टार्टिंग से अगर मैं देखूं तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ए पहले आता है, तो बाहर से ए पहले आता है ऑर्बेक्स प्लेक्सस, अंदर एम बाद में आता है तो मिजनस अंदर। वही मैंने यहां दिखाया है, मिजनस प्लेक्सस आपको दिखाया है अंदर के तरफ, ऑर्बेक्स प्लेक्सस कहां दिखा रहा हूं, बाहर के तरफ। इसका काम समझ में आ गया। इसका काम क्या होगा सर, सुन लो भैया, जब यहां पे प्रेशर पड़ा, जब यहां पे प्रेशर पड़ा, उस प्रेशर को यहां पे जो प्रेजेंट थी नर्व फाइबर्स उसने लिया, उसने किसको दिया, मिजनर प्लेक्सस ने। मिजनर प्लेक्सस ने क्या करवाया, वहां पे जो भी डाइजेस्टिव एंजाइम निकलने थे, जो भी डाइजेस्टिव ग्लैंड से उनसे सिक्रीट कराना शुरू कर दिया कि भाई खाना आ चुका है, डाइजेस्टिव जूस दो, खाने का सिक्रीशन, सॉरी खाने का डाइजेशन करवाना है, यस और नो। और डाइजेशन के लिए जो सिक्रीशन चाहिए था वो यहां पे करवा दिया मिजनस प्लेक्सस ने। अब खाने पे जब डाइजेस्टिव एंजाइम जा रहा है तो डाइजेशन चालू हो जाएगा, यस और नो। डाइजेशन क्या हो जाएगा, चालू हो जाएगा। अब डाइजेशन हो रहा है, थोड़ी देर तक डाइजेशन चला, उस जो भी फूड पार्ट है उसके साथ डाइजेस्टिव जूस जुड़ गए। अब उसको हमें बढ़ाना है आगे, क्योंकि हम तो खाते जा रहे हैं, खाना लाइन से आते जा रहा है, बोलस एक एक बोलस एक एक बोलस एक एक बोलस। तो इस वाले बोलस को अब क्या करना है, आगे बढ़ाना है। हाँ, इसको डाइजेस्टिव जूस के साथ आपने चिपका दिया, लिपट गया, डाइजेशन होगा, आगे बढ़ाओ। आगे बढ़ाने के लिए अब यहां से जो प्रेशर आया था वही प्रेशर पहुंचता है यहां पे। ध्यान दें, जो प्रेशर यहां आया था इन नर्व फाइबर्स का मिजनस प्लेक्सस में, यही सिग्नल पहुंच जाता है यहां ऑर्बेक्स प्लेक्सस। जो इंपल्स यहां पे नर्व ने इसको दी थी वही इंपल्स यहां से पहुंच जाता है कहां पे बच्चे, ऑर्बेक्स प्लेक्सस में। और ऑर्बेक्स प्लेक्सस क्या करता है, ऑर्बेक्स प्लेक्सस यहां पे स्टार्ट करवा देता है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, पेरिस्टालसिस। ये क्या करवाता है, पेरिस्टालसिस करवाता है। मतलब खाने के साथ डाइजेस्टिव एंजाइम जुड़ा, आगे बढ़ा, जुड़ा, आगे बढ़ा, जुड़ा, आगे बढ़ा, और कॉन्स्टेंटली पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट से फूड पार्टिकल आगे बढ़ते रहते हैं और वो डाइजेस्टिव जूस के साथ चिपट चुके हैं, मतलब उनके साथ कांटेक्ट में आ चुके हैं डाइजेस्टिव जूस, इसके वजह से ये डाइजेस्ट भी होते रहते हैं। सीखेंगे एक बार, और इसके बाद देखो ये चैप्टर कितना तेज भागता है। अब इस चैप्टर की रफ्तार देखो बेटा कैसे भागता है ये चैप्टर।
इतनी रंगाई पुताई इसीलिए कर रहा हूँ कि आपको प्रॉपर समझा पाऊँ। पर्पज क्या है? समझा पाना, दिखा पाऊँ। समझाने से ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरा फोकस होता है बच्चे को सब चीज क्या हो जाए, दिख जाए। कोई एनिमेशन लगा के कोई अरे नहीं, मन की आँखों से देखो सब दिखेगा, क्योंकि हो तो आपके अंदर ही रहा है ना ये। बनाना।
ये जो बीच की जगह दिख रही है ना, ये जो कैविटी, ये है कैनाल एक्चुअली, और ये है आपके मैस्कुलरिस लेयर की लाइन, सॉरी मैस्कुलरिस म्यूकोसा लेयर की। क्लियर? म्यूकोसा, इसके ठीक पीछे क्या है? सब म्यूकोसा, और ऊपर क्या है? मैस्कुलरिस। ठीक है, मैस्कुलरिस की लाइन अलग से मैं दिखा देता हूं आपको। ये मैस्कुलरिस की लाइन। ठीक है बच्चे, ध्यान से देख। जैसे ही कोई भी फूड पार्टिकल, फूड यहाँ पे एंटर करता है, फूड की एंट्री खाली पार्ट में, इस खाली पार्ट में फूड की एंट्री होते ही क्या होता है? प्रेशर आएगा। क्या आएगा बच्चे? प्रेशर आएगा। ये लो, आ गया फूड। फूड यहाँ पे आते ही ये फूड इस म्यूकोसा लेयर की दीवालों पर प्रेशर लगाता है। ये फूड क्या करता है? कोसा की दीवालों पर प्रेशर लगाता है, और इस प्रेशर के वजह से यहाँ पे, अब बीच में ये पूरी खाली जगह है, कैविटी है, अंडरस्टैंड करना इस बात को। फूड आगे आया, मान लो यहाँ, ये फूड कहाँ है? यहाँ। तो जब ये एंट्री हुई तो ये दीवारों पे क्या कर रहा है? प्रेशर डाल रहा है। इस प्रेशर की वजह से क्या हो रहा है? इस प्रेशर की वजह से क्या हो रहा है?
इस प्रेशर के वजह से जो म्यूकोसल ग्लैंड्स हैं, और मैंने बोला ना जनरली जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती हैं वो कैसी होती हैं? म्यूकोसल। जो म्यूकोसल ग्लैंड्स हैं उन म्यूकोसल ग्लैंड से निकलना शुरू हो गया डाइजेस्टिव। क्या निकलना शुरू? डाइजेस्टिव। यस और नो? यहां से डाइजेस्टिव सिक्रीशन आया, ये लो, आ रहा है समझ में? हमने बोला था सब म्यूकोसा से भी निकलता है, भाई वहां से भी निकाल दो, किसको बुरा लग रहा है? सब म्यूकोसा से निकलता है, निकाल दो कुछ निकालना चाहते हो तो। तो सब म्यूकोसा के अंदर ब्लू ग्लैंड है, वहां से भी <coughs> तो इस प्रेशर की वजह से म्यूकोसा और सब म्यूकोसा से जो भी यहाँ पे प्रेशर को ले रहा है, उस प्रेशर को लेने वाले ने मीजनर्स प्लेक्सस को एक्टिवेट किया और इस मीजनर्स प्लेक्सस फूड को अंदर के तरफ, फूड के लिए जो डाइजेस्टिव जूस है वो डाइजेशन को अंदर की तरफ करवाना शुरू। ध्यान से सुनो, ये फूड पार्टिकल आया है यहाँ पे, अभी यहाँ पे आने के लिए यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे हुई होगी पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। मैंने इसको ऐसा बनाया इसीलिए ताकि आपको मैं पेरिस्टालसिस दिखा सकूं प्रॉपर। अब समझिए, अब खाना यहाँ पे है, यहाँ पे इस खाने के साथ जो भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स आ रहे थे, डाइजेस्टिव जूस आ रहे थे, वो जूस सारे आके चिपक गए। और अभी यही फूड पार्टिकल जिसके अंदर डाइजेस्टिव जूस चिपके हुए हैं वो इस सिचुएशन में है। आप देखिए, ये हुआ हमारा फूड, इस फूड के चारों तरफ डाइजेस्टिव जूस दिख रहा है आपको। अब जैसे ही इसके साथ ये जुड़ जाता है, मैसेज आ चुका था और ये मैसेज पास किया जाता है कहाँ पे, ऑर्बेक्स प्लेक्सस के पास। कहाँ नाम लिखा मैंने, ऑर्बेक्स प्लेक्सस के पास। ऑर्बेक्स प्लेक्सस क्या करता है, वो यहाँ पे, अब देखिएगा, मैंने इसीलिए इसको थोड़ा दूर बनाया था कि मैं दिखा पाऊं। इस जगह पे जहां पे ये होता है, उस जगह के थोड़े से पहले ये यहाँ पे एक अलग तरीके ऐसा एक ऐसा मूवमेंट कॉज कर, ऐसा मूवमेंट कॉज कर। इससे क्या होता है, इससे ये दीवारों पे प्रेशर पड़ता है और ये फूड पार्टिकल अपने पोजीशन से आगे की तरफ शिफ्ट, इसके वजह से। और अब ये शिफ्ट होके ये सेम फूड पार्टिकल जो यहाँ पे है ये शिफ्ट होके आ गया यहाँ। क्लियर है बच्चे? ये क्या हो गया? यहाँ पे आ गया। जैसे आगे आया, अब खाना यहाँ आ गया, अब यहाँ पे फिर से वो जो मूवमेंट है वो मूवमेंट यहाँ पर, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट वो यहाँ पर, जहाँ पे फूड पार्टिकल है उसके ही सराउंडिंग की मसल में ऐसा मूवमेंट। अब फिर से क्या होगा, ये आगे बढ़ा, आगे बढ़ा, अब ये मूव करके कहाँ आ गया, अब ये मूव करके आ गया यहाँ पर। पर। जब ये यहाँ आया, अब ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट यहाँ पे। अब समझ रहे हैं आप, जितनी जगहों पे ये आगे आगे जाता रहेगा, पूरे एलिमेंट्री कैनाल की बात कर रहा हूं बच्चे, ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल की बेसिक स्ट्रक्चर तो यही है, बेसिक हिस्टोलॉजी तो यही है ना। तो जितने जगहों पे ये जाता रहेगा, वहां जाने के बाद उन डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस से उसके सराउंडिंग में डाइजेस्टिव जूसेस आते रहेंगे। क्या आते रहेंगे? डाइजेस्टिव जूसेस आते रहेंगे, और वो डाइजेस्टिव जूस उसके चारों तरफ कलेक्ट होते रहेंगे। जैसे ये बोलस आगे गया, आप खाना खा ही रहे हो तो आपने पीछे से खाया, तो ये आ गया है तो इसकी जगह पे पीछे वाला आ गया, फिर ये आगे गया, तो कॉन्स्टेंटली ऐसे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट से आपका पूरा फूड एलिमेंट्री कैनाल में इस तरीके से आगे बढ़ता रहता है। और जैसे आगे बढ़ता है, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के अंदर प्रेजेंट डिफरेंट डिफरेंट एंजाइमेटिक इसके ऊपर एक्शन करते रहते हैं और खाना आगे बढ़ते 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 डाइजेस्ट होता रहता है। यहाँ पे ये जो मैंने कर्व्स दिखाए हैं, ये कर्व्स दिखा रहे हैं आपका क्या, पेरिस्टाल्टिक। क्या दिखा रहे हैं बेटा? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। और ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कौन करा रहा है? ऑर्बैक्स प्लेक्सस करवा रहा है, जो क्या है, एक मैकेनिकल डाइजेशन। यानी हर पार्ट में आपको एक ना एक डाइजेशन देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे क्या हुआ, मैकेनिकल डाइजेशन हुआ, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जहाँ पे हो रही है। और जो केमिकल इसके ऊपर काम कर रहे हैं, ये जो केमिकल इसके ऊपर काम कर रहे हैं, इन केमिकल के द्वारा जो डाइजेशन हो रहा है, इसके द्वारा, इसे हम बोलते हैं क्या, केमिकल डाइजेशन।
यस और नो? तो दोनों टाइप का डाइजेशन एलिमेंट्री कैनाल के अंदर चल रहा है और कहाँ चल रहा है? खाली कैविटी में चल रहा है, खाली कैविटी में चल रहा है, इसलिए इसे आप बोलते हैं extra extra cellular digestion. Clear है? तो ये था बेटा पूरे आपके एलिमेंट्री कैनाल का फॉर्मेशन कैसे हुआ है और कैसे वहां पे फूड के डाइजेशन का प्रोसेस चलता है। अब मैंने बोला था कि आपको थोड़े मॉडिफिकेशंस के बारे में बताऊंगा। हिस्टोलॉजी में क्या याद रखना है? मॉडिफिकेशंस याद रखने कि कहाँ पे क्या मॉडिफाई होके बनता है। थोड़ा थोड़ा सा चेंज करेंगे। जैसे क्या, मैं पहले ही हेडिंग ही बना देता हूं, modifications different parts, modification histology of element, alimentary canal की कहाँ पे क्या मॉडिफिकेशन पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है बच्चे, क्योंकि आपको एक बेसिक स्ट्रक्चर दे दिया एनसीईआरटी में, और जब सवाल पूछते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे मैं जो लिख रहा हूँ ना, ये चीज़ें थोड़ी थोड़ी अगर आप याद कर लोगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी। जैसे पहला पॉइंट पढ़ा रहा हूँ मैं यहाँ पे, फर्स्ट पॉइंट इन इसोफेगस, बहुत इंपॉर्टेंट, आप पढ़ेंगे मिलेगा आपको कि in oesophagus outer layer is not serosa. पहला क्या लिख रहा हूं? In oesophagus outer layer is not serosa, but instead of serosa it is made up of fibrous connective. It is fibrous connective. Clear है? और एक बात और सुन लेना, जहां पे भी फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है वो मजबूती के लिए होता है। मतलब सिरोसा एक मजबूत पार्ट है, ऐसा मोटा पाइप, मजबूत पाइप है। क्यों? क्योंकि आप जो खाना खा रहे हो, मैंने बोला था कि आप ठोस चीजें भी खा रहे हो, सॉफ्ट चीजें भी खा रहे हो, आप खाना खा रहे हो, बस आप ये नहीं देख रहे हो आप कितना टाइट और क्या, ऐसा ना हो कि ये आपकी इतनी ठोस चीजों से ये क्या हो जाए, बर्स्ट कर जाए, फट जाए। इसलिए इसको बाहर से बहुत मजबूत कवरिंग रखनी पड़ती है, made up of fibrous connective tissue, जिसे हम क्या बोलते हैं, इस फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं का एडवेंस।
आप लोग प्रीवियस ईयर लगाओगे डायरेक्ट पूछा जाएगा व्हाट इज ट्यूनिका एडवेंटेशिया, मिल जाएगा बेटा आपको, इंपॉर्टेंट बात है। तो आपको क्या याद रखना है, tunica adventitia is the outermost layer in oesophagus. Clear है? तो इसोफेगस का ये पहला पॉइंट हुआ। दूसरा यहीं पे मैं लिख रहा हूं, दूसरा पॉइंट बता रहा हूं इसोफेगस, ध्यान से सुनो। In oesophagus, in oesophagus thickest submucosa is present. Modification जो हम लोग पढ़ रहे हैं, हम पहला कहाँ पढ़ रहे हैं? इसोफेगस। यस और नो बच्चे? पहला हमने इसोफेगस का पढ़ लिया। दो चीजें यहाँ पे याद रखनी, नहीं होगी गलत बेटा, ये प्रीवियस ईयर में दोनों चीजें पूछी जा चुकी है, बट मैं आपका गलत तो नहीं होने दूंगा। फेगस डायरेक्ट पूछा गया ये दोनों पॉइंट कर लोगे। यहाँ पे जो दूसरा इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन दिखता है, ये तो पहला इसोफेगस का मैंने बोला याद कर लेना। दूसरा जो इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशन दिखता है वो दिखता है बेटा स्टमक, और सबसे ज्यादा यही पूछा गया है अब तक, सबसे ज्यादा पूछा गया, इसलिए ध्यान से देखें। जब हम बात करते हैं स्टमक की, अभी हमने किया ही नहीं है, बट फिर भी आप सुनिए। जब हिस्टोलॉजी की बात करते हैं तो सबसे मोटी जो मस्कुलर लेयर होती है वो पाई जाती है। लिखता हूं सबसे पहले इस पॉइंट को, फिर एक्सप्लेन कर पाऊंगा अच्छे से। क्या लिख रहा हूं मैं? Thickest muscular, thickest muscular present in, इसके स्टमक में क्या पाई जा रही है? सबसे मोटी मस्कुलरिस लेयर पाई जाती है। इसका फायदा क्या है, नुकसान क्या है, वो भी समझ। आप जब खाना खाते हो, आप जब खाना खाते हो, आपने खाना खाया, निगला, जीभ ने पीछे, पहले आपने जिसको चबाया, मैस्टिकेट किया, जीभ ने पीछे फेंका, डिग्लूटेशन, स्वेलोइंग, स्वेलोइंग होने के बाद ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद खाना है पेट, स्टमक में। और अब आप जब खाना खा रहे हैं तो स्टमक के अंदर जो भी आप फूड लेते हैं वो फूड स्टोर होता है एक लंबे टाइम तक। खाने वाले लोग दो प्रकार के हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी तीन प्रकार बोल दो। एक लोग वो हैं जो अपने भूख के बराबर खाते हैं, लगता है कि हाँ अब सफिशियंट हो गया, छोड़ देते हैं। एक लोग वो हैं जो डाइटिंग पे हैं, उनको लगता है ना ना तीन रोटी की भूख है बट दो ही खाऊंगा, कैलोरी डिफिसिट में रहना है। और तीसरे वो है तीन रोटी की भूख है, हाँ ठीक है, खाना मनपसंद का है, तेरह भी खा लाएंगे, ठूसते गए ठूसते गए ठूसते गए। कभी का आपने सुना है कभी किसी का ऐसा हुआ कि उस इंसान का पेट फट गया खाना खाते खाते खाते? पेट नहीं फटता। हाँ ये बोलते हैं अरे यहाँ तक खाना खा लिए, क्योंकि पेट फिल हो गया, भर गया, अब अंदर जाने की जगह नहीं है, ईसोफेगस में भी भर गया, और हमने तो आज गले तक खा रखा है, बोलते हैं ना आप लोग ऐसा। आपको जो फीलिंग ऑफ फुलनेस आती है क्योंकि आप ओवर ईटिंग। कभी ऐसा सुना क्या कि उसने इतना ज्यादा खाना खा लिया उसका पेट ही फट गया? क्योंकि पेट को एक बलून समझो, बलून के अंदर आप भरते जा रहे हो, हवा फूलता जा रहा है, फूलता जा रहा है, फूलता जा रहा है, एक लिमिट के बाद फट जाना चाहिए। लेकिन आप कितना भी खा लो आपका पेट कभी नहीं फटता। क्यों पता है? क्योंकि वहां पे जो मसल्स की लेयर है वो सबसे मोटी है आपके एलिमेंट्री कैनाल में। और उस पर भी खास बात क्या है, आप लोगों ने अभी तक क्या पढ़ा था? Outer longitudinal, inner circular, yes और नो? यही तो पढ़ा था। मस्कुलरिस लेयर में जब हिस्टोलॉजी पढ़ रहे थे तो आप लोगों ने पहले क्या पढ़ा था? आउटर लॉन्गिट्यूडनल, इनर सर्कुलर। यहां पे देखना, आउटर मिडिल, आप समझ में आ गया होगा। यहाँ पे तीन लेयर बन जाती है, यहाँ पे तीन लेयर बन जाती है। कैसे? जो बाहर के तरफ है ना, आउटर लॉन्गिट्यूडनल, वो जैसा था वैसा, इसके अंदर जो मिडिल पोर्शन में आ जाता है वो आ जाता है सर्क्यूलर, और जो सबसे अंदर आ जाता है वो आ जाता है ऑब्लिक। बहुत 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 इंपॉर्टेंट। मतलब यहाँ पे थिकेस्ट मसल क्यों होती है? एक एक्स्ट्रा मसल पाई जाती है, एक क्या पाई जाती है? एक्स्ट्रा मसल। और आपको यहां से देख के समझ जाना है ऑर्डर क्या है, बाहर लॉन्गिट्यूडनल ही है, सर्कुलर के अंदर एक और बन गई है, तो इसलिए सर्कुलर मिडिल में आ गई, ये आ गई बाहर की तरफ। यहाँ पे देखो देखो देखो, स्टमक है वो बोला जाता है जे शेप।
अगर स्टमक की कट करके आपको हिस्टोलॉजी दिखाई जाए, है ना, ये पूरा स्टमक है मान, और यहाँ पे कट करके दिखाई जाएगा, कट करो और इसकी मसल्स को निकालूं, पहली मसल, तो जो सबसे अंदर की मसल है जो ये दिख रही है, जो इनर मसल है ना, वो आपको ऐसे दिखती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख। हमने क्या बोला था? ऑब्लिक मसल लेयर, क्लियर है? जो सबसे बाहर की मसल लेयर है वो हम जब यहाँ पे देखते हैं ये वाली, तो ये पाइप ऐसी है, तो ये लॉन्गिट्यूडनल आपको ऐसी दिखाई देगी। और सर्कुलर कैसी होगी? सर्कुलर जैसी होती पाइप के सर्कुलेटिंग पाइप। आपको दिख रहा है? यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, जो पहले चल रहा था वही सेम आउटर लॉन्गिट्यूड। ये बनाया क्यों? क्योंकि आपसे सवाल पूछा जाएगा। ये स्ट्रक्चर बनाने का पर्पज क्या है? आपसे सवाल पूछा जाएगा कि ऑब्लिक मसल है कहाँ पे, बाहर वाले पोजीशन पे है क्या? Outer longitudinal, middle, middle circular and inner oblique. अब पता है बच्चे ये ऑब्लिक मसल कैसी होती है? सुनना, जब भी आप देखते हो ऑब्लिक मसल तो लोग ना अपने घरों पे देखते हो एक चारपाई होती थी पहले गांव में, एक चारपाई, एक खाट बनती थी जिसमें ऐसे वो रस्से, रस्सी जो होती थी ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके डालते थे ऐसे तिरछे। या कुछ लोगों के घर पे ना प्लास्टिक वाली चपटी सी पट्टी की कुर्सियां भी बनी रहती थी वाइट वाइट, जिसमें ऐसे ऐसे, या मम्मी जो स्वेटर बुनती हैं, मम्मी जो घर पे स्वेटर बुनती है, जो हैंड वीवन स्वेटर होता है, उसके अंदर भी ऑब्लिकली धागे ऐसे। यहाँ पे क्या होता है, ये इन दोनों का काम तो आप जानते हो। <coughs> पेट के अंदर खाना भरने से जैसे जैसे पेट फूलता है, ये मसल्स यहाँ पे जोर पड़ने से ये मसल्स और लॉक हो जाती हैं और वो पेट की मसल्स जो है इलास्टिक मसल्स है, लंबाई बढ़ा रही हैं, लेकिन बाकी उसके प्रेशर को भी ये झेल पाती हैं, इस वजह से पेट फटता नहीं है। स्टमक के अंदर क्या पाया जाता है? एक्स्ट्रा ऑब्लिक मसल पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। Thickest muscle layer in stomach क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे अंदर के तरफ, ये भी ये सवाल है कि कहाँ पाया जाता है, कहाँ पे इनर मतलब मिडिल लेयर के भी अंदर इनर साइड में क्या पाया जाता है? ऑब्लिक मसल पाई जाती है, एक्स्ट्रा ऑब्लिक मसल। ये आपके एनसीईआरटी में लिखा है, लिखा है इन सम पार्ट, स्टमक का नाम नहीं लिया, NEET में पूछा जा चुका है। That some part is, what is that some part जहां पे एक्स्ट्रा ऑब्लिक मसल पाई जाती है, वो है आपका स्टमक। क्लियर? तो ये दो मॉडिफिकेशन हो गए। तीसरा सुनो, the third part is, next जब हम जाते हैं मॉडिफिकेशन में तो हम जाते हैं थर्ड पार्ट इज डिओडेनम में क्या हो रहा है? आपको मैंने सिखाया है कि in alimentary canal <coughs> in alimentary canal all digestive glands are all नहीं, बार बार ऑल लिख के, मोस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड्स आर दिखाया है, but in duodenum, small intestine के डिओडेनम में, but in duodenum, but in duodenum, duodenum में क्या पाया जा रहा है हम लोग बात कर चुके हैं। डिओडेनम में क्या पाया जा रहा है? क्या रहा? ब्रूनस ग्लैंड मिल गया बेटा। डिओडेनम में क्या पाया जा रहा है? ब्रूनस ग्लैंड। देखो अब मैं जो लिखूंगा उसको बहुत ध्यान से देख। But in duodenum multicellular Brunner's gland is present in submucosa. ये है दिक्कत कि ये जो ग्लैंड है ये कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है सब म्यूकोसा के लेयर में। कहाँ पे पाई जाती है बच्चे? ये सब म्यूकोसा के लेयर में दिखा चुका हूं पहले से। यहाँ पे आपको ना एक बात और बता देता हूं जो बड़ी जरूरी है, बड़ी मजेदार है। अगर आप ब्रूनस ग्लैंड को देख ही रहे हैं तो यहाँ पे एक चीज मैं अपनी तरफ से बता देता हूं जो काम ही आएगा। ब्रूनस ग्लैंड कैसी है? मल्टीसेलुलर। ये सब सवाल पूछा जा चुका है। यहां से जो सिक्रीशन निकलता है ना, अल्कलाइन सिक्रीशन, क्या निकालता है ये? अल्कलाइन सिक्रीशन विदाउट डाइजेस्टिव। ये याद रखना, यहाँ पे कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होता। इसके अंदर डिओडेनम के अंदर से जो निकल रहा है ब्रूनस ग्लैंड से, यहाँ पे कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होता। ये क्या सिक्रीट करता है? सिर्फ और सिर्फ अल्कलाइन जूस करता है। क्यों करता है, क्या करता है, वो डेफिनेट पार्ट में पढ़ेंगे, वो डेफिनेट पार्ट में पढ़ेंगे। बट अभी यहाँ पे दो सवाल, ब्रूनस ग्लैंड कहाँ पे पाया जाता है? सब म्यूकोसा लेयर में, इंपॉर्टेंट सवाल, कई बार पूछा जा चुका है। ब्रूनस ग्लैंड कैसा ग्लैंड है, मल्टी सेलुलर या यूनिसेलुलर? अगर आप मल्टी सेलुलर को मार्क कर रहे हैं, इसका मतलब कि यूनिसेलुलर भी होगा कुछ ना कुछ, वो आपको समझ में आ जाएगा समय के साथ कहाँ पे क्या बात करनी है। यहाँ पे ये दो सवाल, और क्या सिक्रीट होता है? यहाँ से सिर्फ और सिर्फ सिक्रीट होता है अल्कलाइन जूस, जहाँ पे कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं पाया। चौथा और बड़ा इंपॉर्टेंट सा जो मॉडिफिकेशन है, ये, ये भी स्मॉल इंटेस्टाइन में, ये कहाँ पे है? डिओडेनम में। और अब डिओडेनम के ही अंदर जो दूसरा हिस्सा है, डिओडेनम बोल रहा हूँ सॉरी, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ही जो दूसरा हिस्सा है, जेजुनम प्लस इलियम। जेजुनम और इलियम के अंदर भी मॉडिफिकेशन पाया जाता है। यहाँ पे क्या मॉडिफिकेशन है जरा समझिए। डिओडेनम के अंदर बच्चों, जब हम डिओडेनम को देखते हैं तो डिओडेनम में क्या होता है, यहाँ पे भी मॉडिफिकेशन पाई जाती है। जब हम डिओडेनम या इलियम को देख रहे हैं जो मेनली स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है, स्मॉल इंटेस्टाइन का जब आप स्ट्रक्चर देखते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन को अगर स्मॉल इंटेस्टाइन की जो वॉल है वो आपको ऐसी कुछ दिखाई देती है। अंदर वाली जो लेयर है ना, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिखाती है। क्या करती है यहाँ पे? Finger like projection. These finger like projections are called as villi. क्या बोला जाता है इन्हें? विलाई बोल। ये विलाई क्या करते हैं? ये जनरली सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं। ये आपको बताऊंगा। यहाँ पे ये तो लॉन्ग फोल्ड्स हैं जो विलाई जैसे दिख रहे हैं। यहाँ पे इंटेस्टाइन के अंदर अगर आप अपने इंटेस्टाइन का कट देखें, है ना, सपोज करें यहाँ पे कट किया है, यहाँ पे आपको ऐसा गोल गोल से छोटे इनफोल्ड्स भी दिखाई देते हैं। दीज इनफोल्ड विलाई हैं, तो आप बोलते हो प्लाइका सर्क्युलेरिस। गोल गोल सी ऐसी गोल सी सर्कुलर छोटे छोटे इनफोल्ड, मतलब एक तो बड़े बड़े निकले हुए हैं यहाँ से ट्रांसवर्स रीजन निकले हुए हैं, यहाँ पे एक छोटे छोटे फोल्ड्स भी हैं। तो जब हम जेजुनम और इलियम को देखते हैं तो जेजुनम और इलियम के अंदर क्या दिखाई देते हैं आपको? दिखाई देते हैं यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड। देखें, inner most layer of inner most layer of jejunum, innermost layer of jejunum and ileum has transverse finger like project, finger like project called as villi, called as villi, which possess, इसी में बढ़ा देता हूँ, which possess microvilli on. Clear बच्चे? और यहीं पे इसीलिए जेजुनम और इलियम में आपको क्या मिलता है? आपको जेजुनम और इलियम में यहाँ पे मिलता है ब्रश बॉर्डर एपी। क्या मिलता है आपको यहाँ? ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम।
यहाँ पे सीखना और यहाँ पे एक लार्ज फोल्ड को तो दिखा दिया हमने, जिसे विलाई बोल दिया। यहाँ पे एक स्मॉल फोल्ड भी पाई जाती है, स्मॉल ट्रांसवर्स फोल्ड पाई जाती है। यहाँ पे स्मॉल ट्रांसवर्स फोल्ड पाए जाते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं प्लाइका सर्कुलर। क्लियर है बच्चे? अब इस स्ट्रक्चर को हम थोड़ा अच्छे से समझेंगे। जब हम इंटेस्टाइन के अंदर जाते हैं ना, तो इस स्ट्रक्चर को हम थोड़े से अच्छे से समझने की, यहाँ पे देखना और नीचे ये बाकी सारे स्ट्रक्चर्स, मतलब आपका लेयर हो गया, अंदर वाली लेयर में ये बना रही है, तो जो इनर लेयर है ना, ये लो, इस इनर लेयर ने ऊपर बनाई लाइक प्रोजेक्ट। क्लियर है? फिर ये थोड़ी दूर तक आई, फिर इसने ऊपर बनाया, क्या किया, फिर से बनाया, फिर आगे चले। जब ये आगे आई, अब यहाँ पे देखना, कभी-कभी ऐसा होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि जब ये आगे जाती है यहाँ पे, तो ये आगे एक glandular structure at the base, it form some glandular layer. ध्यान से सीख लो, आपको इस यही सीखते ही मैंने बोला ना आपका चैप्टर बहुत तेज भागेगा। दिस इज इनर लेयर, तो क्या किया, ऊपर लेयर बना दी। अब ध्यान से देखोगे ना, हमने बोला इसी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को आपने क्या बोला, विलाई बोला। इस विलाई के ऊपर, पूरे विलाई के ऊपर हम बना सकते हैं। मैं एक के ऊपर बनाऊं, इस तरीके से। इस विलाइल सेल के ऊपर, इस विलाई के ऊपर ऐसी छोटी छोटी सेल्स पाई जाती है, cuboidal cell. This is villi. ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दिख रहा है, this finger like projection is called as villi. इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन को क्या बोलते हैं बेटा, इसे बोलते हैं विलाई।
और इस विलाई के ऊपर, विलाई के यहाँ पे जो तो आपने क्या बोल दिया, माइक्रो। तो ये विलाई और माइक्रोविलाई के प्रेजेंस की वजह से इसका सरफेस एरिया कई गुना बढ़ जाता है। प्लस यहाँ पे अगर बनाऊं स्मॉल फोल्ड, ऐसा स्मॉल फोल्ड, यहाँ पे छोटे लॉन्ग फोल्ड है, This is something which called as plica circularis. क्योंकि आप अगर इसको देखते हैं ना, अगर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर बनाते हैं तो ऐसा लगता है कि पूरा एक गड्ढा है इसके अंदर, पाइप के अंदर पूरे ऐसे उंगली के जैसे क्या है, एक पूरी गड्ढा बना हुआ है, प्लाइका सर्कुलर। मेरे बच्चे, यहाँ पे दो विलाई के बीच में कभी-कभी विलाई एक डिप्रेशन बनाती है, एक गहराई में चली जाती है। क्या बना देती है? एक डिप्रेशन, एक गहराई में चली जाती है, जिसे हम बोलते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये। इसे हम क्या बोलते हैं? क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन बोलते हैं। क्लियर? और इस क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन से ही, इस क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन से ही इंटेस्टाइनल जूस का सिक्रेशन होता है। इससे क्या निकलेगा? इंटेस्टाइन के अंदर intestinal, which is called as succus entericus. कहां से निकलेगा ये? क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन। यहीं पे एक चीज और सीखना, इसके बेस पे इसके बेसल हिस्से पे एक सेल पाई जा रही है जिसे हम बोलते हैं पैनिथ सेल।
इसे क्या बोलते हैं? पैनिथ सेल। ये क्या करता है? ये लाइसोजाइम लाइक सब्सटेंस यानी एंटी बैक्टीरियल सब्सटेंस यहाँ पे क्या करता है? क्लियर है बच्चे? तो ये तो हो गया सेल कहाँ पे कौन कौन सी है, किससे क्या सिक्रीट हो रहा है। <coughs> आप जब इस पूरे स्ट्रक्चर को देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे ब्लड वेसल्स का भी प्रॉपर नेटवर्क है। आपके एनसीईआरटी में डायग्राम दे गया है, पेज नंबर 260 पे इसका डायग्राम बना हुआ है कि यहाँ पे आपको ब्लड कैपिलरीज, लिम्फ वेसल सबका नेटवर्क प्रॉपरली दिखाई देगा। यस और नो? आपको यहाँ पे क्या है, सबका आपको इसके अंदर ब्लड वेसल्स, आपको इसके अंदर वेसल्स भी दिख, लिम्फ वेसल बड़ा सा स्ट्रक्चर कॉलेज लैक्टी, यस और नो, लिम्फ वेसल्स दोनों स्ट्रक्चर दिखेगा, लिम्फ वेसल्स, यस और नो, नर्व फाइबर्स भी दिखेगा। और आपको ये भी दिखेगा कि यहाँ पे जो ब्लड वेसल्स आ रही हैं, ये ब्लड वेसल्स चारों तरफ पूरा ब्लड वेसल का एक जाल दिखेगा। यस और नो, है ना। यहाँ पे पूरा ब्लड वेसल्स का क्या दिखेगा, आसपास पूरा दिखेगा। इसके अंदर ब्लड वेसल्स, लिम्फ वेसल्स सब फैले हुए हैं। करेंगे क्या, आप जब सीखेंगे प्रोसेस, जब आप पढ़ते पढ़ते जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि जहाँ पे आप बात कर रहे हैं जिस स्ट्रक्चर की, आप समझोगे वहां पे कि डुओडेनम, सॉरी जेजुनम और इलियम, आप पढ़ोगे कि स्मॉल इंटेस्टाइन के जेजुनम और इलियम पार्ट तक आते आते डाइजेशन कंप्लीट। समझ लीजिए एक बार, अभी हम लोग पढ़ेंगे, आप सीखेंगे, यहाँ तक आते आते क्या हो चुका है, डाइजेशन कंप्लीट।
मोस्ट ऑफ द चीजें जो डाइजेस्ट होनी थी वो हो चुकी। यहाँ पे जेजुलम और इलियम के अंदर अब जो डाइजेस्टेड चीजें हैं ना, उनका होना है अब्जॉर्प्शन। क्या होना होता है बेटा? अब्जॉर्प्शन। क्लियर है बच्चे? और वो है आपके इन जगहों पे, वो जो डाइजेस्टेड फूड पार्टिकल्स हैं वो है आपके इस जगहों पे, और इनको यहाँ से आपको अब्जॉर्ब करना है। यहाँ से क्या करना है? आपको अब्जॉर्ब करना है। तो अब्जॉर्प्शन के लिए यहाँ पे हो क्या रहा है, इसलिए यहाँ पे ये सारी कहानी इसीलिए हो रही है, ध्यान से सीखो। इसलिए यहाँ पे villi, microvilli, villi, microvilli and plica circularis increase surface area many times. वो क्या करे, सरफेस एरिया को कई गुना बढ़ा देते, जिससे फायदा क्या होता है? हेल्प इन प्रॉपर अब्जॉर्प्शन। जिससे हमें क्या फायदा मिलता है? Which help in proper absorption. जिससे हमें फूड के प्रॉपर अब्जॉर्प्शन में क्या होती है, मदद मिलती। ये रहा बेटा कंप्लीट जो मॉडिफिकेशन का पार्ट था, कहाँ पे क्या मॉडिफिकेशन। अब मैं चलूंगा तो आपको बोलूंगा कि वहां पे ऐसा स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ऐसा स्ट्रक्चर है, और आगे बढ़ जाएंगे। यस और नो? ये था कंप्लीट मॉडिफिकेशन, ये था हिस्टोलॉजी वाला पार्ट। आप एनसीईआरटी से पढ़ेंगे आपको मिल जाएगा। कुछ कुछ बातें खास थी जो मैंने आपको पहले ही सिखा रखा है। चलते हैं अब इसके आगे कि भाई खाना हमारे, खाना हमारे कहाँ तक आ गया था, हमें ये पढ़ना पड़ा हिस्टोलॉजी बीच, बट खाना कहाँ आ चुका है? खाना आ चुका है हमारे ईसोफेगस तक। ईसोफेगस के बाद हमने क्या कर ली, हिस्टोलॉजी। अब हम खाने को लेके चलेंगे ईसोफेगस के आगे। कैसे जाएगा हम समझ गए, मूवमेंट होगा वहां पे, पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट, और खाना बढ़ेगा आगे और आया पेट में, जहां पे अब शुरू होगा डाइजेशन वाला हिस्सा। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं आगे की।